मैं अपने सभी प्यारे बच्चों के लिए लेकर के आई हूं नया अध्याय फिजिक्स क्लास ट्वेल्थ का सेकंड पार्ट, जिसमें आज हम बात करने वाले हैं किरण प्रकाशिकी के ऊपर। तो भाई सभी बच्चे जल्दी से आ जाओ, फटाफट से इस वीडियो की लिंक अपने सारे दोस्तों को शेयर कर डालो, इंस्टा, WhatsApp, टेलीग्राम, जहां जहां शेयर कर सकते हो कर दो। नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं हम, फिजिक्स का पार्ट टू शुरू कर रहे हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर, मजेदार और सबसे बड़ा चैप्टर, लंबा चैप्टर। तो बिल्कुल हम शुरुआत कर रहे हैं इस सबसे बड़े भयानक चैप्टर की, क्योंकि किरण प्रकाशिकी से सबको डर लगता है। तो भाई डरने की बात नहीं है, मैं आप लोगों के दिमाग पर ऐसा प्रकाश डालूंगी कि किरण प्रकाशिकी पूरा क्लियर हो जाएगा। जल्दी से बस शुरुआत करनी है आप लोगों को, इस क्लास में प्रॉपर आ जाना है। सभी बच्चों को कॉपी पेन निकाल लो और बिल्कुल नोट्स हर चीज का बनाना है। छोटे छोटे बेसिक कॉन्सेप्ट्स भी मैं आप लोगों के क्लियर करने वाली हूं और जीरो से लेकर के एकदम आप लोगों को प्रो बना दूंगी। बिल्कुल क्या बना दूंगी? प्रो बना दूंगी, ठीक है। तो बेटा सभी बच्चों का स्वागत करती हूं मैं आज के हमारे इस क्लास में। अंशिका, सचिन, सुनील, क्यूट बॉय, ओहो क्या बात, क्या बात, जल्दी से आ जाओ सारे बच्चे, आ जाओ। Lakshmi, Yash, good evening everyone, good evening Bhumika, good evening Shailendra, good evening Kanchan, good evening बेटा एवरीवन, गुड इवनिंग कृष्णा, सुनील, सभी बच्चों को गुड, गुड इवनिंग है। फटाफट से बस हमको क्लास की शुरुआत करनी है। शुरू किया जाए, बताए शुरू किया जाए, करें शुरुआत। आ गए सारे बच्चे। Good evening, good evening, good evening भाई। अनु, शालिनी, अभी, मोहम्मद, ऋतु, राणा जी, ओहो शुरू करें। शानू भाई, संदीप, शुरू करें बेटा। Sunil Kumar, okay very good, good evening, good evening भाई, गुड इवनिंग। शुरुआत करते हैं हम किरण प्रकाशिकी चैप्टर की, जिसमें आज हम लोग लेक्चर वन पढ़ने वाले हैं। और आप लोगों को लेक्चर वन स्टार्ट करने से पहले मैं याद दिलाना चाहूंगी कक्षा दसवीं की। तो सबसे पहले तो मेरे को यह बताओ कि कक्षा दसवीं में किसने किसने प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन चैप्टर पढ़ा है और किसने किसने नहीं पढ़ा है, जल्दी से मेरे को बताएं। देखो होता क्या है, जब बच्चे एट्थ नाइन्थ में रहते हैं तो जाहिर सी बात है कि पढ़ाई में इतना ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं, बहुत लापरवाही करते हैं। कितना भी टीचर्स बोल ले, कितना भी बड़े बोल ले कि मोबाइल कम खेलो, थोड़ा पढ़ाई पे ध्यान दे लो, तो बात समझ में आती नहीं है कि नहीं। किसने किसने ये मिस्टेक करी है? अरे गलती से मिस्टेक नहीं कर रहे हो तुम, जानबूझ के मिस्टेक करके आए हो, बट अभी भी समय है, अगर फोकस करके पढ़ोगे तो हर एक कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों का क्लियर कर दूंगी। बताओ मेरे को दसवीं में किसने किसने, वाह वेरी गुड, शैलेंद्र ने पढ़ा है, वेरी गुड, बहुत सारे बच्चे पढ़े हैं। क्वीन ने पढ़ा है, क्यूट बॉय ने भी पढ़ा है, पुरुषोत्तम ने भी पढ़ा है, सूजल ने भी पढ़ा है। तो बहुत सारे बच्चों के यस आ रहे हैं। तो बिल्कुल आप लोगों को जो है इसका दो पार्ट है, प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन पार्ट है। फिर आप लोगों ने जो मानव नेत्र और रंग बिरंगा संसार आप लोगों ने पढ़ा था, जहां पे वर्ण विक्षेपण, प्रकाश का मतलब प्रकाश का वहां पर जो भी आप लोगों ने पढ़ा है, सारी चीजें जो है आप लोगों को इस चैप्टर में पढ़नी है। तो पूरा टेंथ का सिलेबस को ही हम लोग डिटेल्स में पढ़ने वाले हैं। जैसे कि वहां पर आप लोगों ने दर्पण सूत्र, लेंस सूत्र, आवर्धन, इस सब का डायरेक्ट सूत्र पढ़ लिया था और छोटे छोटे न्यूमेरिकल्स आते थे। आप लोगों को यहाँ पर इस चैप्टर से जो है बिल्कुल उन सूत्र का पूरा डेरिवेशन आप लोगों को पढ़ना होगा, पूर्ण आंतरिक परावर्तन आप लोगों को पढ़ना होगा, अपवर्तन आप लोगों को पढ़ना होगा और तगड़े न्यूमेरिकल्स आते हैं। कैसे न्यूमेरिकल्स आते हैं? तगड़े न्यूमेरिकल्स आते हैं और ये तगड़े न्यूमेरिकल्स ही आप लोगों को काफी ज्यादा रुलाते हैं। तो बिल्कुल मैं आप लोगों को शुरुआत से बताऊंगी, बट जो टेंथ का हिस्सा है उसको हम थोड़ा क्विकली कवर करेंगे, क्योंकि हम लोगों को जो है फोकस करना है बड़े बड़े डेरिवेशन पे, न्यूमेरिकल क्वेश्चंस पे, और जो है आप लोगों को इससे न्यूमेरिकल क्वेश्चन जो आएंगे उसको आपको बहुत ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करना है। तो इसलिए आप लोगों को प्रॉपर हर एक चीज का नोट्स आप लोगों को बनाना पड़ेगा, डायग्राम आप लोगों को स्पीडली मेंटेन करना होगा बनाना, क्योंकि मैं बहुत फ्लो में चलने वाली हूं और बिल्कुल आप सभी बच्चों को मेरे फ्लो के साथ गो विद द फ्लो, बिल्कुल मेरे फ्लो के साथ आप लोगों को मेरी स्पीड में आगे बढ़ना होगा। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, कान खुले रखने पड़ेंगे। क्या? कान खुले रखने पड़ेंगे, हाथ एकदम एक्टिव होना चाहिए, दिमाग एकदम एक्टिव होना चाहिए, क्योंकि कान से जो है सिग्नल दिमाग में जाएगा, आंखों से सिग्नल दिमाग पे जाएगा, तभी तो तुम हाथ की स्पीड बढ़ा पाओगे। शुरू करते हैं हमारा ये चैप्टर। गुड इवनिंग बेटा वर्तिका, अदिति गुड इवनिंग बेटा निखिल। चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आज हम लोग प्रकाश का परावर्तन पूरा पढ़ लेंगे, समतल दर्पण से परावर्तन और चिन्ह परिपाटी, ठीक है। समतल दर्पण से परावर्तन से रिलेटेड भी काफी सारा न्यूमेरिकल आता है, तो दसवीं में पढ़े हो वो मैं पूरा रिवाइज करवा दूंगी, पर रिलेटेड न्यूमेरिकल कैसे आते हैं तो इस बात पर हम लोगों को आज के इस वीडियो लेक्चर में बहुत ज्यादा फोकस करना है। और शुरू करते हैं हम प्रकाश का परावर्तन। तो भाई प्रकाश का परावर्तन, परावर्तन मतलब क्या होता है आप सभी अवगत हो इस शब्द से, पर फिर भी हम यहां पर देख लेते हैं कि अगर कोई चमकीली सतह है, कैसी सतह है, अगर कोई चमकीली सतह है जिसके पीछे पे हम लोगों ने क्या कर रखा है, अगर पॉलिश कर रखा है, क्या कर रखा है, पॉलिश कर रखा है, तो उसकी वजह से इसका जो दूसरा हिस्सा है वो कैसा सतह हो जाता है, चिकना चमकीला सतह हो जाता है। कैसा हो जाता है, चिकना और चमकीला, ठीक है। तो होता क्या है, इस चिकने और चमकीले सतह पर अगर कोई प्रकाश की किरण आती है, ठीक है, तो प्रकाश की किरण, तो सबसे पहली बात प्रकाश की किरण आएगी कहां से, तो एक मुख्य स्रोत होता है हमारा सूर्य। क्या होता है, एक मुख्य स्रोत होता है प्रकाश का सूर्य। तो दिन के समय में तो बिल्कुल प्रकाश जो है आप लोगों को सूर्य से प्राप्त होता है, पर रात के समय में आप लोगों को बिजली से, इलेक्ट्रिसिटी से, आप लोगों ने विद्युत चैप्टर भी पढ़ा होगा कक्षा दसवीं में, और वैसे भी आप लोग इलेक्ट्रिसिटी के बारे में जो है कक्षा बारहवीं में शुरू से पढ़ते आ रहे हो, है कि नहीं? तो वहां से आप लोगों को क्या मिलता है, प्रकाश का स्रोत है, वो सारी चीजें प्रकाश, तो वहां से आप लोगों को क्या मिलती है, प्रकाश की किरणें मिलती हैं, जिसको हम कहते हैं रे या फिर किरण, ठीक है। तो अब इससे ही हम लोगों के इस चैप्टर का नाम बना, क्या बना, किरण प्रकाशिकी एवं प्रकाशिक यंत्र। मतलब कि किरण प्रकाशिकी, प्रकाश से जो किरण आ रहा है उसका पूरा हम लोगों को यहाँ पर स्टडी करना है। और प्रकाशिक यंत्र मतलब कि जो हम पढ़े थे, मतलब आंखों के रिलेटेड दसवीं कक्षा में कि हम लोग कैसा लेंस लगाते हैं, क्या करते हैं, उन लेंस से क्या बनता है, कैमरा बनता है, और उसके कैमरे के अलावा भी बहुत सारी चीजें बनती है, तो वो सारी चीजें जो है प्रकाशिक यंत्र में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो किरण प्रकाश की मैं, मैं बात कर रही हूं प्रकाश के किरण की, जिसको हम लोग यहाँ पर रे बोलते हैं। और जैसे कि अगर मान लो कि किरणें इस तरह से जो है एक दूसरे के समानांतर आ रही है, तो इनको बिल्कुल समानांतर किरण बोलते हैं। ये किरण कैसी है, आपतित किरण है जो आ रही है। तो जब यहाँ पर दर्पण में क्या होगा, जब यहाँ पर दर्पण में मान लो कि कोई प्रकाश की किरण आएगी यहाँ पर, तो इसको क्या बोलेंगे, आपतित किरण बोलेंगे। क्या बोलेंगे इसको, आपतित किरण। और इसके बाद जब जाएगी उसको क्या बोलेंगे, जो जाएगी उसको बोलेंगे हम परावर्तित किरण, ठीक है, परावर्तित किरण। अब जो यहाँ पर प्रकाश की किरण आ रही है वो जब यहाँ पर दर्पण के जिस बिंदु पर आ रही है, इस बिंदु को हम क्या बोलते हैं, इस बिंदु को हम बोलते हैं आपतन बिंदु। क्या बोलते हैं इसको हम, आपतन बिंदु, ठीक है। अब हमको करना क्या होता है कि इस आपतन बिंदु के अभिलंबवत, इस आपतन बिंदु के अभिलंबवत हम लोगों को एक लकीर खींचनी होती है, और इस लाइन को हम लोग क्या बोलते हैं, अभिलंब। अभिलंब क्यों बोलते हैं, क्योंकि हम लोग इसको इस आपतन बिंदु के लंबवत खींचते हैं, इसलिए ये अभिलंब कहलाता है। बचपन की पढ़ी हुई बातें आपको याद दिला रही हूं, और बिल्कुल ये हो गया आप लोगों का बिल्कुल प्रकाश का परावर्तन। तो इसी तरीके से कोई भी चमकीला, जैसे कि आप लोगों ने अपने घर के बर्तन में भी देखा होगा, अगर कोई स्टील का बर्तन है, बिल्कुल चिकना सतह है, मोटी परत होती है, तो आप उसमें अपना मतलब बिल्कुल दर, मतलब चेहरा देख सकते हो। पर, परंतु जो हम दर्पण इस्तेमाल करते हैं मेकअप करने के लिए, बिल्कुल आजकल लड़के भी कम नहीं है, लड़कियां भी कम नहीं है, तो बिल्कुल आप सभी जो है बिल्कुल बाल सेट कर रहे होगे, ये कर रहे होगे, तो दर्पण में आप अपने आप को क्लियर देख पाते हो, है कि नहीं। तो परावर्तन बहुत सारी जगह से होता है, पर वो सतह पर निर्भर करता है कि वो किस तरह का सतह है, ठीक है। तो बिल्कुल जो भी मैंने आप लोगों को बताया, छोटी सी परिभाषा, आपतन की, आपतित किरण, परावर्तित किरण, और जो आपतित किरण से यहां पर आपतन बिंदु पर जब आता है तो इस बिंदु पर क्या बनाता है, इस बिंदु के अभि-, अभिलंबवत लंब, अभिलंब बनाता है। इसको अंग्रेजी में हम नॉर्मल भी बोलते हैं, ठीक है। अब ये नॉर्मल के साथ आपतित किरण जो कोण बना रही है वो क्या कहलाता है, आपतन कोण बना, आपतन कोण। और जो परावर्तित किरण जो कोण बना रही है वो क्या कहलाता है, परावर्तन कोण, ठीक है। तो ये तो बचपन की बात है, सभी को क्लियर है, सभी को क्लियर है। प्रकाश का परावर्तन हम पढ़ रहे हैं। अगर इसकी परिभाषा लिखना है तो कैसे लिख सकते हैं कि जब कोई प्रकाश की किरण किसी एक माध्यम से संचरित होती है, मतलब कि यहाँ पर जब हम प्रकाश का परावर्तन पढ़ रहे हैं तो उसके लिए हम लोगों को एक माध्यम चाहिए होता है, ठीक है। जब कोई प्रकाश की किरण किसी एक माध्यम से संचरित होती है, मतलब कि बहती है, तो अपारदर्शी तल से टकराकर। अब इसको अपारदर्शी तल क्यों बोलते हैं, क्योंकि दर्पण के लिए सबसे पहले उसकी एक सतह जो है पॉलिश्ड होनी चाहिए, ये जरूरी है। एक सतह कैसी होनी चाहिए, नीचे में यहां पर पॉलिश लगा होना चाहिए। क्या लगा होना चाहिए, पॉलिश लगा होना चाहिए, तभी तो क्या करेगा, ये दर्पण का काम करेगा, नहीं तो क्या हो जाएगा, प्रकाश जो है आर पार चली जाएगी। जैसे कि गाड़ी का कांच होता है, जैसे कार में साइड में कांच लगा होता है तो क्या होता है, प्रकाश की किरण आर पार चली जाती है, है कि नहीं अंशिका बेटा, साक्षी, आलोक, चंदन, सभी को मेरी बात समझ में आ रही है? कुशाल बेटा गुड इवनिंग, अदिति, फैजन मलिक, कृष्ण, ब्रजेश, रोजाना क्लास। बिल्कुल बेटा, क्लास आपकी जो है मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे को लग रही है। आप सभी बच्चों को जो है ज्यादा से ज्यादा सेल्फ स्टडी पर भी फोकस करना बहुत जरूरी है। आप चिंता मत करो, क्लास में जो तीन दिन क्लास लगती है उसमें मैं आप लोगों को जो है दो दिन के बराबर, वैसे भी मेरी क्लास लंबी होती है और आप लोगों को मैं पूरा पूरा पढ़ाती हूँ, कहीं पर भी कुछ भी मिस नहीं होगा। पर अब समय है खुद के पढ़ाई के लिए भी समय देने का, तो बिल्कुल आप लोगों को बने रहना है। और अदिति बोल रही है कि मैम आप जब तक पढ़ाती हो, बस आपको क्या बोल रहे हो बेटा, जब तक आप पढ़ाती हो आपको देखते रहने का मन करता है, इतना गजब पढ़ाती हो मैम। हो भाई, thank you so much, thank you. मतलब दिल गार्डन गार्डन कर दिया अदिति के इस कमेंट ने, है कि नहीं अनामिका, दिल गार्डन गार्डन हो गया मेरा बिल्कुल अदिति का कमेंट सुन करके। थैंक यू सो मच मेरा बच्चा, थैंक यू। और बिल्कुल हम प्रकाश का परावर्तन जो है पढ़ रहे हैं, है ना। तो अपारदर्शी तल की बात कर रहे थे, कहां से कहां पहुंच जाते हैं हम। ये बच्चे ना, बिल्कुल बता रही हूं कि भाई मैं यहाँ पर अपारदर्शी तल पे थी और अदिति के कमेंट ने मुझे कहां से कहां पहुंचा दिया। वापस आ जाओ सब, वापस वापस अपारदर्शी तल पे वापस आ जाओ। अपारदर्शी तल कैसे बनता है, एक प्लेट जो है वो एक साइड, प्लेट का एक कांच का एक साइड अगर पॉलिश कर दिया जाए तो दूसरा साइड चमकीला सतह बन जाता है, जिससे क्या होता है कि वो पार नहीं कर पाता है प्रकाश, तो वो अपारदर्शी तल बन जाता है। और अपारदर्शी तल से क्या होता है, जिस माध्यम से आया था उसी माध्यम में क्या हो रहा है, वापस लौट रहा है। तो इस घटना को हम लोग क्या कहते हैं, यह घटना, यह घटना क्या कहलाती है, प्रकाश का परावर्तन कहलाती है। सभी को क्लियर है?
आगे बढ़े, वेरी गुड। तो भाई अभी हम लोगों को आगे जो है प्रकाश के परावर्तन के नियम पढ़ने हैं। दो नियम होते हैं प्रकाश के परावर्तन के, किसको किसको याद है? क्या याद है किसी को? अनीश, सुमन, अभिषेक, सुनील कुमार, अनामिका बेटा, सचिन, कंचन बेटा, याद है किसी को? ब्रजेश, जल्दी से बताओ मेरे को, वर्तिका, किसी को याद है? देखो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है बेटा, बात समझ में आ रही है? बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो इस चैप्टर में आप लोगों को बहुत ज्यादा जो है फोकस बना करके रखना है और सबको जो है ध्यान से पढ़ाई करना है, ठीक है, एकदम ध्यान से। चलो गुड। तो भाई इसके बाद हम प्रकाश के परावर्तन के दो नियम पढ़ेंगे। तो देखो पहला की पहला नियम जो है आपके आपतन कोण और परावर्तन कोण से संबंधित है। किससे संबंधित है? आपतन कोण और परावर्तन कोण जो है बराबर होना चाहिए, यही पहला नियम कहता है। ये परावर्तन का नियम है। तो कैसी भी सतह हो, खुरदुरी सतह हो, चिकनी सतह हो, समतल दर्पण हो, गोलीय दर्पण हो, किसी भी प्रकार का दर्पण हो, जहां पर भी जो है परावर्तन हो रहा है, हर उस जगह में क्या होगा, ये प्रकाश के परावर्तन का जो नियम है वो लागू होगा। जो क्या कहता है कि आपतन कोण है वो परावर्तन कोण के बराबर होता है। आपतन कोण को हम लोग आई क्यों लिखते हैं? तो देखो बेटा इंग्लिश में इसको बोलते हैं इंसिडेंट रे, ठीक है, क्या बोलते हैं इसको? इंसिडेंट रे। तो इसी वजह से हम लोग इसको क्या प्रदर्शित करते हैं, थीटा आई या फिर आई सब थीटा आई या फिर क्या करते हैं, आई से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। क्यों? I for incident, I for Ila Kranti ma'am और I for incident ray, I for Ila Kranti ma'am और आई फॉर इंसिडेंट रे। बात समझ में आ रही है? बिल्कुल। अब यहां पर ये इंसिडेंट रे और ये परावर्तित किरण, ये अंग्रेजी में कहलाता है रिफ्लेक्शन, ठीक है, ये क्या कहलाता है? रिफ्लेक्शन। तो यहां पर ये जो परावर्तन कोण है तो ये ये क्या हो जाता है, आर फॉर रिफ्लेक्शन, परावर्तन कोण, इसको थीटा आर या फिर जो है कोण आर से हम प्रदर्शित करते हैं, जो इसको इस तरह से हम पहले नियम को लिखते हैं। और जैसे कि हम लोगों ने पहला नियम पढ़ा तो हम लोगों ने यहाँ पर देखा कि आपतित किरण जो है उसी माध्यम, जिस माध्यम से आ रही है उसी माध्यम में क्या हो रहा है, परावर्तित किरण यहां पर लौट के जा रहा है। और हम लोग क्या कर रहे हैं, यहां पर आपतन बिंदु के अभिलंबवत क्या कर रहे हैं, एक लाइन खींच रहे हैं जिसको हम क्या कह रहे हैं, अभिलंब। तो क्या होगा, सेकेंड नियम क्या कहता है, कौन बताएगा, कोई बता सकता है? लक्ष्मी, लक्ष्मी, कुशल, क्यूट बॉय, शिवराज, अलका, कोई बता सकता है? मलिक, सुनील कुमार, साक्षी, बता सकते हो? बता सकते हो कि यहां पर क्या होगा, सेकंड लॉ क्या कहता है, किसी को याद है? सब पढ़ के आए हो ना, सबका यस आया था। कौन बताएगा, कौन बताएगा, किसी को याद है क्या? ब्रजेश जल्दी से बताओ, हाँ वेरी गुड, ब्रजेश का आंसर आ गया, वेरी गुड बेटा, very good. Akash good evening बेटा, बिल्कुल वर्तिका का भी आंसर आ गया है, वेरी गुड बेटा। आपतन, आपतित किरण, परावर्तित किरण और आपतन बिंदु कैसे होते हैं? आपतन बिंदु और खींचा गया अभिलंब, ये सारी चीजें क्या होती है? एक ही तल में होती है। कहां पर होती है? एक ही तल में होती है। ये जो होता है आप लोगों का प्रकाश के परावर्तन का दूसरा नियम है। यहां पर ये जो आप लोगों के लिए बना करके दिखाया गया है ये क्या है? एक तल है। ये क्या है? एक समतल, एक तल है, ठीक है। तीनों ही क्या होंगी? एक तल पर होंगी। जैसे कि अगर मैं आप लोगों को बताना चाहूं, यहां पर मैं आप लोगों को बताती हूं, जैसे कि ये, ये मान लो कि यहां पर ये मिरर है, मान लो ये मेरा फोन का स्क्रीन को मैंने मिरर बना लिया और यहां पर जो है ये क्या हो गया? तल हो गया। ये जो है ये क्या हो गया? बिल्कुल देख पा रहे हो आप लोग, ये जो हो गया मान लो कि एक तल हो गया। तो जैसे कि मान लो कि आपतित किरण जिस तल में प्रवेश करेंगी आपतन बिंदु पर और उसी तल से क्या होगी? वापस जाएगी, तो ये क्या कहलाता है? एक तल कहलाता है। तीनों एक ही तल पे होंगे। ये जो है परावर्तन का दूसरा नियम है। बिल्कुल बहुत सारे बच्चों के आंसर आ रहे हैं, बहुत सारे बच्चों के। बेटा मेरा नाम इला क्रांति गुप्ता है और बिल्कुल आप इला क्रांति मैम से जो है पूरी फिजिक्स की पढ़ाई करने वाले हो। ऑलरेडी हमारा चार अध्याय हो चुका है, पांचवा अध्याय हमने शुरू किया है किरण प्रकाश की पार्ट टू फिजिक्स का, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही टफ चैप्टर माना जाता है, पर इसको मैं आप सभी बच्चों के लिए बहुत ही ज्यादा आसान बनाने वाली हूं। ठीक है प्रिया बेटा, क्या लगता है आपको होगा आसान? साक्षी पाठक, प्रिया, आ, आ, साक्षी, राजा, क्वीन, खुशल, मंजू पाठक, चंदन, क्या आपको लगता है कि ये चैप्टर आप लोगों के लिए आसान हो पाएगा? बिल्कुल ब्रजेश बताओ भाई, वर्तिका, आकाश, हो जाएगा भाई, हो जाएगा, बिल्कुल हो पाएगा। और इसके आगे हम जो है बात करते हैं, यहाँ पर ये मिरर आप, ये इमेज आप लोग देख पा रहे हो, ठीक है। सभी बच्चों को शुरू से लेकर के आखिरी तक क्लास में बने रहना है, कोई बच्चा नहीं जाएगा। आप लोगों को बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से ये चैप्टर मैं पढ़ा रही हूं। रहेंगे सब बच्चे, प्रॉमिस करेंगे? आकांक्षा, सबीहा बेटा गुड इवनिंग। बिल्कुल सभी बच्चों को शुरू से लेकर आखिरी तक के बने रहना है। और यहाँ पर आप जो ये इमेज देख रहे हो, इसमें आप लोग देख रहे हो कि ये बच्चा जो है अपने आप को यहाँ पे दर्पण में देख रहा है और इसको यहाँ पर इसकी क्लियर इमेज दिखाई दे रही है, क्लियर पिक्चर दिखाई दे रही है। तो ये अपने आप को क्या कर रहा है, अपने आप को कहाँ पर देख रहा है, दर्पण में देख रहा है। तो दर्पण में इसका क्या बन रहा है, बिल्कुल इसका प्रतिबिंब बन रहा है। क्या बोलते हैं हम इसको, इसको हम बोलते हैं प्रतिबिंब। तो यहाँ पर ये जो प्रतिबिंब बन रहा है वो बिल्कुल ही क्लियर है, ठीक है। तो ये जो क्या हो गया, ये जो है बिल्कुल नियमित परावर्तन, मतलब यहां पर प्रकाश का परावर्तन की वजह से ये बच्चा अपने आप को दर्पण में देख पा रहा है, आप भी अपने आप को दर्पण में देख पाते हो, जो क्योंकि वहां पर क्या होता है, प्रकाश का परावर्तन और चिकनी चमकीली सतह होती है, चिकनी सतह है, इसी वजह से यहाँ पर जो है एकदम क्लियर पिक्चर, धुंधली नहीं दिखाई देती है। देखो देख, आप लोग कभी दर्पण खरीदने जाओगे ना तो दर्पण की भी क्वालिटी होती है। कई बार आप सोचते होगे कि यार कुछ दर्पण जो है महंगे क्यों आते हैं, तो महंगे दर्पण वही आएंगे जहां पर क्वालिटी ज्यादा अधिक होगी, ठीक है। तो कई बार आप लोग मॉल वगैरह पे जाओगे ना तो वहां पर आप देखोगे कि अरे यार यहाँ पे तो हम बहुत गोरे दिखाई दे रहे हैं, क्यों लक्ष्मी, कभी देखा आपने आपको? तो वहां पर जो है अच्छे अच्छे क्वालिटी के जब मिरर्स लगे होते हैं तो हम अपने आप को बहुत सुंदर देख पाते हैं वहां पर, क्योंकि वहां पर क्लियर पिक्चर दिखाई देती हो। एक्चुअली में भगवान ने हमको बहुत ही खूबसूरत बनाया हुआ है, पर होता क्या है, बस दर्पण की क्वालिटी पर डिपेंड करता है। बट आप अपने दोस्त से पूछो क्या मैं सुंदर हूं, तो बिल्कुल भाई आप सुंदर हो, ठीक है। तो यहाँ पर जब हम इस ये वाला जो पिक्चर देख रहे हैं, ये इमेज जो दिख रहा है, बिल्कुल यहाँ पर पहाड़ और पर्वत की जो पिक्चर है, सामने यहाँ पर मतलब कि आ, पानी में दिखाई दे रही है। कहाँ पे दिखाई दे रही है? पानी में दिखाई दे रहे हैं। और आप सभी को पता है कि जो पानी है उसमें क्या होती है, बिल्कुल इस तरह से लहर होती है, ठीक है। पानी क्या होती है, बिल्कुल लहर होती है। यहाँ से प्रकाश का परावर्तन इस पानी से भी हो रहा है, जिसकी वजह से हम लोगों को यहाँ पर प्रतिबिंब दिखाई दे रहा है। परंतु ये जो पानी की सतह है ना, इसमें क्या होती है, लहरें होती है, और लहरों की वजह से बिल्कुल इस तरह से मान लो कि जो पानी का सतह होता है बिल्कुल इस तरह से होता है। और जब यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर जो आ, मतलब यहाँ पर प्रकाश की किरण यहाँ पर आती है और टकरा कर जब वापस जाती है तो क्या होता है कि जैसे आएंगी तो समानांतर, आएंगी तो समानांतर, पर प्रकाश के परावर्तन के नियम का पालन करते हुए क्या करती है, जैसे कि यहां पर आई तो ये आपतन बिंदु पर एक अभिलंब बनाती है, और जहां जैसे कि यहां पर आपतन बिंदु पर अभिलंब बनाई तो क्या होगा, यहां पर जो प्रकाश का परावर्तन होगा जैसे ये, तो ये इस लाइन में होगा। तो आप लोग देख पा रहे हो एक दूसरे के समानांतर तो आई, ठीक है, पर जब गई वापस गई तो एक दूसरे के समानांतर ना जाकर के तिरछा मिर्छा चली गई। कैसे चली गई? तिरछी मिर्ची होकर के चली गई। क्यों चली गई? क्योंकि ये परावर्तन के पहले नियम का पालन कर रही है। जिस बिंदु पर आती है, ठीक है, जिस बिंदु पर आती है तो वहां से आपतन कोण और परावर्तन कोण का मान जो है बराबर होता है, और पहले नियम का पालन करते हुए वो एक ही तल पर वापस लौट गई, परंतु समानांतर ना लौट करके ये कैसी लौटी, तिरछी होकर के लौटी, ठीक है, जिसकी वजह से यहां पर जो प्रतिबिंब हम लोगों को दिखाई देता है वो कैसा दिखाई देता है, धुंधला दिखाई देता है। कैसा दिखाई देता है? धुंधला दिखाई देता है। तो बिल्कुल यहां पर वो गाना सूट करता है जो आजकल निकला है, सब कुछ धुंधला है धुंधला है, सब कुछ धुंधला है धुंधला है। किसी ने ये गाना सुना है क्या भाई? अंकित जल्दी से बताओ, सबीहा, अदिति, किसी ने ये गाना सुना है? ब्रजेश तुम बताओ, क्या तुमने ये गाना सुना है? तो बिल्कुल उस गाने का लिरिक्स यहाँ पर सेट होता है कि यहाँ पर सारी चीजें कैसी दिखाई देती है, धुंधली दिखाई देती है, ठीक है। अंशिका बेटा कैसी दिखाई देती है? धुंधली। ये इस क्या कहलाता है? अनियमित परावर्तन। क्या कहलाता है शिवानी? अनियमित परावर्तन, ठीक है।
ब्रजेश, शिवानी, सभी को समझ में आ रहा है? तो बिल्कुल आप लोग देख सकते हो नियमित और अनियमित परावर्तन जो हम लोगों ने पढ़ा, नियमित और अनियमित परावर्तन हम लोगों ने जो पढ़ा, इसको आप लोगों को परीक्षा में जब लिखना है तो इस तरह से चित्र बनाना है। और यहाँ पे समानांतर किरणें आ रही हैं और बिल्कुल समानांतर किरणें जा रही हैं, नियमित प्रतिबिंब यहाँ पे बन रहा है, बिल्कुल क्लियर पिक्चर दिखाई दे रही थी। और वो खूबसूरत सा बच्चा और भी खूबसूरत दिखाई दे रहा था जब दर्पण में खुद को देख रहा था। और यहाँ पर आप लोग देख रहे हो कि यहाँ पर समानांतर आ तो रही है, काले रंग की लाइन जो है समानांतर आ रही है किरण, ये जो ब्लू कलर की लाइन है ये वापस जा रही है, पर एक दूसरे के समानांतर ना जाकर के बिखरी हुई जा रही है। अनियमित प्रतिबिंब यहाँ पर बन रहा है और इस अनियमित प्रतिबिंब के बाद हम प्रतिबिंब के बारे में पढ़ेंगे कि जो प्रतिबिंब बन रहा है, ठीक है, वो दो प्रकार से प्रतिबिंब बनता है, ठीक है, वो दो प्रकार क्या होते हैं प्रतिबिंब के, ये मैं आप लोगों को बताने वाली हूं। आलोक, श्रद्धा, राणा, कृष्ण, राजा, दीपांजलि बेटा, दीपांजलि, आंचल, सभी बच्चे ध्यान से सुनेंगे। बिल्कुल सुना है, गाना सुना है, ब्रजेश को गाना अब याद आ रहा है तो बिल्कुल बहुत अच्छी बात है। यहाँ पर आप लोगों ने अभी जब प्रतिबिंब के बारे में पढ़ा, प्रकाश का परावर्तन हो रहा था, तो परावर्तन के वजह से यहाँ पर क्या बन रहा था, नियमित या फिर अनियमित प्रतिबिंब बन रहा था, ठीक है। तो ये प्रतिबिंब जो है दो प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के कैसे होते हैं ये निर्भर करता है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि वैसे दर्पण के प्रकार हम लोग पढ़ेंगे, पर कोई बात नहीं, अभी मैं बता देती हूँ। दर्पण जो है दो प्रकार के होते हैं, एक होता है समतल दर्पण, दूसरा होता है गोलीय दर्पण। समतल दर्पण और गोलीय दर्पण के बारे में हम लोगों को डिटेल में पढ़ना है कि वहां पर कैसे प्रतिबिंब बनता है, क्या बनता है। पर वो सब पढ़ने से पहले, किरण आरेख पढ़ने से पहले आप सभी बच्चों को मैं बताना चाहूंगी, यहां पर जो है दर्पण के प्रकार बता दिया मैंने, प्रतिबिंब के प्रकार बताना चाहूंगी। तो जब आप लोग ये, ये वाला जो ऐसा एक दर्पण है जहां पर ये इस तरह से पीछे की तरफ पॉलिश हुआ है और यहां पर जो है क्या हो रहा है, इस मान लो कि ये मान लो कि फ्लावर ये जो है आप लोगों का कोई वस्तु यहाँ पर रखा हुआ है और इस वस्तु से क्या हो रहा है, इस वस्तु से जो है प्रकाश की किरणें इस कांच पर आ रही है, ठीक है। ये मतलब कि ये वस्तु यहाँ पर रखी हुई है, तो जाहिर सी बात है कि इस वस्तु का प्रतिबिंब कहां पर बनेगा, दर्पण में इस वस्तु का प्रतिबिंब बनेगा। तो वो प्रतिबिंब दो प्रकार का बनेगा, कैसे दो प्रकार का बनेगा तो इस बात को हम समझ रहे हैं, ठीक है। अनीश, प्रिया, कुशल, क्या समझ रहे हैं, दर्पण पर इस वस्तु का प्रतिबिंब बनेगा तो दो प्रकार का बनेगा, कैसे बनेगा इस बात को हम यहां पर समझ रहे हैं। तो जब इस तरीके से एक जो है रोज, ये जो है क्या रखा हुआ है, रोज रखा हुआ है, बिल्कुल यहां पर ये जो रोज रखा हुआ है, तो जब हम लोग इस तरह से किसी गोलीय दर्पण को लेते हैं, किसको लेते हैं, जब हम लोग गोलीय दर्पण को लेते हैं और यहाँ पर जो है कौन खड़े होकर के देख रहा है, मान लो यहाँ पर जो है संकल्प खड़े होकर के देख रहा है। यहाँ पे कौन खड़ा हुआ है, संकल्प खड़ा हुआ है। संकल्प यहाँ से देख रहा है, नजरें गड़ी हुई है इसकी कि कैसे यहाँ पर प्रतिबिंब बनेगा। तो प्रकाश की किरणें यहाँ पर से क्या हो रही है, आपतित हो रही है इस दर्पण पर। तो इस एक वस्तु से निकल करके यहाँ पर आएंगी, ठीक है। अब आएंगी तो प्रकाश के परावर्तन के दोनों नियम का पालन करते हुए जिस माध्यम से आएगी उसी माध्यम में वापस लौट जाएगी। आपतन कोण और परावर्तन कोण का मान यहाँ पर बराबर होगा और जब ये वापस लौटेगी टकराकर तो इस तरह से क्या होगी, किसी एक बिंदु पर यहाँ पर मिलेगी। कहां पर मिलेगी, किसी एक बिंदु पर यहां पर मिलेगी। और जब यहां पर किसी एक बिंदु पर वास्तव में मिल रही है, यहां पर किसी एक बिंदु पर वास्तव में मिल रही है, तो ये क्या कहलाता है, वास्तव में मिल रही है। इसी वजह से ये कहलाता है वास्तविक प्रतिबिंब। क्या कहलाता है ये, वास्तविक प्रतिबिंब। क्योंकि यहां पर आप देख पा रहे हो कि परावर्तन के पश्चात किरणें जो है वास्तव में मिल रही है, क्योंकि परावर्तन के नियम का पालन कर रही है। परावर्तन के पश्चात वास्तव में यहाँ पर किरणें मिल रही हैं, ठीक है। तो ये वास्तविक प्रतिबिंब कहलाया। दूसरा वाला जो है यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो सीधा दर्पण है, मतलब कि ये कैसा दर्पण है, समतल दर्पण है। और इस समतल दर्पण में इसका पीछे का हिस्सा पॉलिश किया हुआ है और यहाँ पर जो है एक वस्तु रखा गया है, मान लो कि गुलाब का फूल रखा हुआ है। और इस समतल दर्पण में गुलाब के फूल से प्रकाश की किरणें निकल करके आ रही हैं और आने के पश्चात आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पर आने के पश्चात परावर्तन के नियम का पालन करते हुए ये वापस लौट रही है, पर यहाँ पर दर्पण का शेप अलग है, ठीक है, दर्पण का शेप अलग है। इसी वजह से आपतन बिंदु, परावर्तन बिंदु, परावर्तित किरण जो है इस प्रकार से जा रही है कि एक दूसरे से वास्तव में दूर जा रही है। क्या हो रही है, एक दूसरे से वास्तव में दूर जा रही है, ठीक है, दूर जा रही है। जबकि इसको दर्पण के पीछे, अब देखो दूर जा रही है तो ये अनंत तक भी चली जाए पर कभी नहीं मिलेगी। अब एक दूसरे से दूर जा रही है तो मिलना तो असंभव है। क्यों भाई सुनील, काजल, बात ठीक समझ में आ रही है? इंडियन आर्मी लवर जी, बिल्कुल न्यू स्टूडेंट हो तो न्यू स्टूडेंट का स्वागत है। बिल्कुल हम जो है किरण प्रकाश का चैप्टर आज शुरू किए हैं, बने रहो क्लास में, आपको बहुत सारी बातें मैं बताती रहूंगी, लगातार आप लोगों को बने रहना है। देखो यहाँ पे क्या हो रहा है कि वास्तविकता में तो फैल रही है, दूर जा रही है, पर अगर हम लोग क्या करें, इसको पीछे की तरफ इसको किरणों को मिलाए तो यहां पर क्या हो रही है, मिलती हुई प्रतीत हो रही है। क्या हो रही है, मिलती हुई प्रतीत हो रही है। तो जब मिलती हुई प्रतीत हो रही होती है तो क्या होता है, जो प्रतिबिंब है, ये प्रतिबिंब कैसे यहां पर जो है मिलती हुई प्रतीत हो रही है किसी एक बिंदु पर, तो यहां पर प्रतिबिंब बनता है, ये प्रतिबिंब कहलाता है आभासी, क्योंकि हमको यहां पर क्या हो रहा है, मिलता हुआ प्रतीत हो रहा है, आभास हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि जैसे कि जो है मिल रहा है, पर वास्तव में ना मिल करके कैसा होता है, वो दर्पण के पीछे मिलता हुआ प्रतीत होता है। और ये आभासी प्रतिबिंब जो है, ये आभासी प्रतिबिंब जो है बिल्कुल दर्पण के पीछे बन रहा है। कहां पर बन रहा है? दर्पण के पीछे। अब इन दोनों को ना हम कंपैरिजन करके देखते हैं, क्योंकि हम लोगों ने प्रतिबिंब के दो प्रकार देखे, उसमें से पहला प्रकार जो है वास्तविक प्रतिबिंब है, दूसरा प्रकार क्या है, आभासी प्रतिबिंब है। और जब यहां पर वास्तविक प्रतिबिंब बन रहा है तो आप लोगों ने देखा है कि दर्पण का शेप अलग है, आभासी प्रतिबिंब बन रहा है तो वहां पर दर्पण का शेप अलग है। वस्तु का जो पोजीशन है कि कहां पर वस्तु रखा है, ये भी बहुत मायने रखता है कि किरणें कहां से आ रही है और किधर को जा रही है, है ना, किधर को आ, किधर इधर चला मैं उधर चला, तो बिल्कुल यहां से प्रकाश की किरणें भी इधर उधर जा रही है, उस पर निर्भर कर रहा है। ठीक है बेटा, रितु कुमारी, वर्षा, अंशिका, मन के राजा जी, बिल्कुल मिरर के पीछे बन रहा है, वेरी गुड बेटा। यहाँ पर जब ये मिरर के पीछे बन रहा है तो उसको हम आभासी प्रतिबिंब कह रहे हैं, जब मिरर के सामने बन रहा है तो उसको हम क्या कह रहे हैं, वास्तविक प्रतिबिंब कह रहे हैं। और जब यहाँ पर वास्तविक प्रतिबिंब बन रहा है तो ये कैसा बन रहा है, उल्टा बन रहा है, जबकि यहाँ पर आभासी प्रतिबिंब बन रहा है तो ये कैसा बन रहा है, सीधा बन रहा है। ठीक है, तो बिल्कुल इसी आधार पर आप जो है यहाँ पर प्रतिबिंब, वास्तविक प्रतिबिंब और आभासी प्रतिबिंब की परिभाषाएं नोट कर सकते हो। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि जो भी मैंने पढ़ाया वही सब कुछ यहाँ पर लिखा हुआ है और बिल्कुल यहाँ पर जो है आप लोग नोट कर सकते हो, इसमें कुछ भी जो है बहुत ज्यादा कठिन नहीं है, बिल्कुल आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। पढ़ते पढ़ते गाना, बिल्कुल भाई पढ़ते पढ़ते गाना, मतलब ये चीजें बहुत ज्यादा जरूरी है। पढ़ाते पढ़ाते और पढ़ते पढ़ते मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहूंगी कि आप लोगों को ना ब्रेन एक्सरसाइज भी लगातार करते रहना चाहिए। ठीक है, ब्रेन एक्सरसाइज बहुत ज्यादा जरूरी है। क्यों जरूरी है? क्योंकि होता क्या है कि हम लोग ना पढ़ते पढ़ते एग्जॉस्ट हो जाते हैं, बिल्कुल हमारा दिमाग जो है ना भ्रष्ट हो जाता है और कभी-कभी प्रेशर में इतना ज्यादा आ जाते हैं कि दिमाग बहुत ज्यादा प्रेशराइज्ड हो जाता है और कभी-कभी हमारा दिमाग फोकस नहीं हो पाता। पढ़ते समय भी इधर-उधर की बातें हमारे दिमाग में घूमती रहती है। शिवानी, क्यों बेटा सही बोल रही हूं कि नहीं? शिवराज, अ, शिवराज एटीट्यूड बॉय, क्या लगता है प्रिया बेटा, सही बोल रही हूँ कि नहीं? तो बिल्कुल ऐसा ही होता है, हमारा दिमाग बहुत ज्यादा प्रेशराइज्ड हो जाता है। तो हम लोगों को जो है, अ, अदर एक्टिविटी में भी इन्वॉल्व होना बहुत सारी, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि, अ, कभी कभी आप लोगों को गेम्स खेलना चाहिए, आउटडोर गेम्स की बात कर रही हूँ, मोबाइल गेम्स की बात बिल्कुल भी नहीं कर रही हूँ। और कभी कभी आप लोगों को जो है गाने भी सुनने चाहिए, डांसिंग भी करना चाहिए और बिल्कुल आप लोगों को जो है अदर एक्टिविटी में भी बिल्कुल ध्यान देना चाहिए ताकि आप लोगों का दिमाग रिफ्रेश हो, फोकस्ड हो, दुनिया भर की बातों को दिमाग में नहीं लाना है। और जैसे कि प्रतिबिंब बन रहा है तो सारी चीजें क्या हो रही है, एक जगह मिल रही है तभी क्या बन रहा है, प्रतिबिंब बन रहा है। फोकस हो रही है एक जगह पर, क्या हो रही है, फोकस हो रही है। और पूरा फोकस के बारे में ही आप लोगों को किरण प्रकाशिकी में पढ़ना है। और जो फोकस के बारे में यहाँ पर एक जगह मिलती हुई प्रतीत हो रही है, वास्तव में मिल रही है, इसी चीज को आप लोगों को अपने दिमाग के थॉट्स को भी एक जगह इकट्ठा करना है, तभी क्या बन पाएगा, क्लियर पिक्चर बन पाएगी, फिजिक्स आप लोगों को समझ में आएगी, बहुत ज्यादा आप लोगों को मजा आएगा फिजिक्स को पढ़ने के लिए। और फिजिक्स क्या हो जाएगा, आसान हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आसान हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। और इसी वजह से डिप्रेशन की वजह से बताओ शिवानी का दवाई भी चल रहा है, तो बेटा प्लीज डिप्रेशन में बिल्कुल भी नहीं जाना है और बहुत चिल होके कुल होके पढ़ाई करना है, ठीक है। तो बिल्कुल कूल रहना है और बहुत ही अच्छे से पढ़ाई करना है। हाफ ईयरली एग्जाम में कितने चैप्टर्स आएंगे प्लीज बता दीजिए। तो बेटा हाफ ईयरली एग्जाम में कितने चैप्टर्स आएंगे ये तो आपके स्कूल के टीचर्स बताएंगे, है कि नहीं? कौन बताएगा? स्कूल के टीचर्स बताएंगे। तो मेरे ख्याल से तो चार पांच चैप्टर्स आने चाहिए आप लोगों की शुरुआत के, पर जितने भी चैप्टर्स आए चिंता की बात नहीं है, मैंने सारा आप लोगों को रिवीजन करवा दिया है, हाफ ईयरली एग्जाम की तैयारी करवा दी है। अगर किसी ने वो वीडियोस नहीं देखी है तो बिल्कुल क्लास खत्म होने के बाद आप लोग देख सकते हो वो वीडियोस क्या इंपॉर्टेंट है, कौन से टॉपिक से कितने नंबर का सवाल आएगा, सारा कुछ मैंने बता दिया है। एंड मैं गारंटी देती हूं कि जो मैंने आप लोगों को बताया है उसी में से बाहर सवाल आएंगे, उसके बाहर का सवाल बिल्कुल भी नहीं पूछेगा। तो स्मार्टली आपको तैयारी करना है, ठीक है। बिल्कुल आप लोगों को स्मार्टली, फिजिक्स को दादाजी ने बनाया था, वाह वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है भाई। तो आप भी कुछ करो अपनी जिंदगी में, यही हमारी कामना है। और बिल्कुल ये परिभाषाएं नोट करने के बाद हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर देखते हैं कि वास्तविक और आभासी प्रतिबिंब कहाँ कहाँ किस तरह से बनता है। तो ये समतल दर्पण आप लोग देख पा रहे हो, ठीक है। तो समतल दर्पण में अगर जो है प्रतिबिंब इधर बना, ठीक है, ये बिल्कुल मैंने आप लोगों को बताया कि वस्तु के पोजीशन पर डिपेंड करता है कि किस जगह पर वस्तु रखी हुई है, किरण कहां से आ रही है। तो अगर यहां पर लेफ्ट साइड में जो है प्रतिबिंब बनेगा तो कैसा बनेगा, वास्तविक प्रतिबिंब, और अगर दर्पण के पीछे बनेगा तो कैसा बनेगा, आभासी प्रतिबिंब। बिल्कुल मन के राजा ने भी कहा था और आकाश ने भी बताया था कि अगर दर्पण के पीछे बनेगा तो उसको हम आभासी प्रतिबिंब बोलते हैं। और यहाँ पर भी वही हो रहा है, गोलीय दर्पण है यहाँ पर, तो इस गोलीय दर्पण में, गोलीय दर्पण के इस प्रकार में क्या हो रहा है, जब दर्पण के सामने इधर वाला जो है क्या है, चमकीला सतह है जहां से परावर्तन हो रहा है, तो परावर्तित सतह में जो इस साइड लेफ्ट साइड में जब प्रतिबिंब बन रहा है, ठीक है, तो वो वास्तविक है और राइट साइड में आभासी। मतलब आप लोग यहां पर देख करके समझो कि जहां से प्रकाश का परावर्तन हो रहा है, मतलब जिस तरफ चमकीला सतह है, अगर उस तरफ जो है, उस तरफ जो है प्रतिबिंब बनेगा तो वो वास्तविक, और दर्पण के पीछे बनेगा तो आभासी। वैसे ही आप दर्पण के, गोलीय दर्पण के इस प्रकार में ये वाला सतह चमकीला है, कौन सा सतह चला सम चमकीला है, ये वाला सतह चमकीला है और ये जो है पॉलिश किया हुआ है। तो यहां पर क्या हो रहा है, चमती, चमकीले सतह की तरफ राइट साइड में यहां पर वास्तविक प्रतिबिंब बन रहा है, यहां पर भी किधर बन रहा था, चमकीले सतह की ओर बन रहा था। ठीक बात है आकाश, चमकीले सतह की ओर बन रहा था। साक्षी बेटा गुड इवनिंग, कैसी हो बेटा?
अरिजीत गुड इवनिंग बेटा। तो बिल्कुल यहाँ पर इस तरह से आप देख सकते हो कि जिधर चमकीला सतह है, जो परावर्तन का क्षेत्र है, उसी दिशा से क्या हो रहा है, प्रकाश का परावर्तन हो रहा है। इसके बाद इसके बाद जब वास्तव में मिलता है, जब वास्तव में मिलता है, ठीक है, तो वो वास्तविक प्रतिबिंब बनता है, और जहां पर जो है मिलता हुआ प्रतीत होता है वहां का बनता है आभासी प्रतिबिंब बनता है। क्या बनता है? आभासी। तो बिल्कुल यहां पर भी क्या हो रहा है, यहां पर भी देखो, यहां पर रखा हुआ है वस्तु, यहां पर प्रकाश की किरण जो है आपतित हो रही है। ये एरो का जो साइन हम बनाते हैं, ये एरो का साइन बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है बेटा। संकल्प, सबीहा, मन के राजा जी, बिल्कुल सचिन बेटा समझ आ रहा है, वर्षा, शालू, खुशाल, लक्ष्मी, बात समझ में आ रही है कि ये एरो जो हम बनाते हैं ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपतित किरण में एरो, परावर्तित किरण में एरो बनाना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। ओ फॉर यहां पर ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है, जहां पर वस्तु रखी हुई है। आई फॉर इला क्रांति मैम, और I for image, I for image, I for image यहां पर जो है बन रहा है, तो ये परावर्तित किरण है और दर्पण के सामने बन रहा है, इसका मतलब वास्तविक प्रतिबिंब है। दर्पण के पीछे बन रहा है, आई फॉर इमेज, अगर इला क्रांति मैम, आई फॉर इला क्रांति, आई फॉर इमेज, अगर दर्पण के पीछे बन रहा है तो वो क्या कहलाता है, आभासी प्रतिबिंब। चाहो तो फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो। अर्जीत बेटा, साक्षी, आकाश, मुकेश पाल, अंकित राव साहब, अभी भाई जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। मनीष बेटा, विक्की, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ते हैं। ये जो है आप लोगों के वैसा हिस्सा नहीं है, बट फिर भी मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगी कि यहां पर आप लोगों को दो तरह की पिक्चर दिखाई दे रही है। एक में कौन खड़ा है, सुनील कुमार खड़ा है, और एक में कौन खड़ा है, चंदन यादव खड़ा है। तो मान लो ये कौन है, ये है सुनील कुमार, और सुनील कुमार जब यहां पर क्या कर रहा है, खुद को समतल दर्पण में देख रहा है। कैसे दर्पण में देख रहा है, अपने आप को जो है समतल दर्पण में देख रहा है, तो उसको अपना प्रतिबिंब दिखाई दे रहा है। ये क्या बनेगा, ये बनेगा प्रतिबिंब। क्या बनेगा ये, प्रतिबिंब, ठीक है। क्या बनेगा ये, प्रतिबिंब। यहां पे कौन खड़ा है, चंदन खड़ा है। चंदन यहां पर खड़ा हुआ है, ये बिल्कुल इसके पीछे में क्या हो रहा है, प्रकाश की किरण सूर्य से आ रही है। प्रकाश की किरण सूर्य से आ तो रही है, परंतु ये क्योंकि चंदन यहां पर प्रकाश की किरण को रोक लिया है, क्या कर लिया है, प्रकाश की किरण को रोक लिया है, इस वजह से यहां पर क्या हो रहा है, इसके शरीर के आगे तरफ यहां पर क्या है, प्रकाश की किरण को आने का रास्ता नहीं मिल रहा है। रास्ता नहीं मिल रहा है तो यहां पर क्या बन रही है, इसकी छाया बन रही है। तो बेटा छाया कब बनता है, जब प्रकाश की किरण को आगे जाने के लिए रास्ता नहीं मिलता है, अवरोध उत्पन्न हो जाता है, तो वहां पे क्या दिखाई देता है, अंधकार दिखाई देता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, छाया। तो छाया और प्रतिबिंब में अंतर है। मैम आप ग्रुप पर पीडीएफ सेंड कर दीजिएगा प्लीज। बिल्कुल बेटा शिवानी, मैं आप सभी बच्चों को जो है क्लास की पीडीएफ जो है टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगी। एंड बहुत सारे बच्चों ने मुझे मैसेजेस किया है, सभी बच्चों को मैं टेलीग्राम चैनल की लिंक भी भेज दूंगी और बिल्कुल सबको क्लास की पीडीएफ मिल जाएगी, कोई चिंता की बात नहीं है।
आज हम लोगों ने नया अध्याय शुरू किया है तो बिल्कुल आज से रेगुलर मैं आप लोगों को भेज दिया करूंगी, ठीक है बेटा। दीपक कुमार, जे जे आई सी कौन राष्ट्रीय कॉनकेव मिरर क्या है बेटा? बेटा आप पूछना क्या चाहते हो? कॉनकेव मिरर जो होता है अवतल दर्पण को हम बोलते हैं। गोलीय दर्पण हम लोग पढ़ेंगे, आगे आने वाले टॉपिक्स हमारे वही हैं, उसी पर हम लोग बहुत ज्यादा फोकस करके पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे, तो चिंता की कोई बात नहीं है, पूरा क्लियर हो जाएगा। कल परसों की क्लास में हम लोग पूरा गोलीय दर्पण कवर करेंगे। आज हम लोग जो है पूरा बेसिक डिटेल पढ़ रहे हैं, ये सारा कुछ टेंथ का पढ़ा हुआ है आप लोगों का, उसी को मैं आप लोगों को डिटेल में बता रही हूँ। गोलीय दर्पण को डिटेल में हम चर्चा करेंगे, सारे डेरिवेशंस हम करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर जो वास्तविक और आभासी प्रतिबिंब है इसका आप लोग अंतर भी देख सकते हो, दो नंबर का पूछ सकता है। और बिल्कुल यही जो बात है कि पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है, ये मिस हो गया था, तो नोट कर सकते हो कि जो वास्तविक प्रतिबिंब बन रहा था वो बिल्कुल दर्पण के सामने बन रहा था। तो जैसे कि आप लोग प्रोजेक्टर लाइट वगैरह का भी देखते होगे, है ना, पर्दे पे पहले के जमाने में पिक्चर दिखाया जाता था, आप लोगों ने किसी पुरानी मूवीज वगैरह में देखा होगा, है ना, एक बॉम्बे टू गोवा या पता नहीं कौन सी तो पिक्चर है उसमें पर्दे पे दिखाया, मैंने भी कभी वास्तव में नहीं देखा है, रियल लाइफ में कभी नहीं देखा है, गुजरे जमाने की बात है। मम्मी पापा वगैरह लोग बताते हैं कि भाई हमारे जमाने में तो इस तरह से प्रोजेक्टर लाइट से जो है पर्दे पर हम लोगों को पिक्चर दिखाया जाता था, तो पता नहीं दिखाते होंगे, पता नहीं आप लोगों ने भी किसी पिक्चर में देखा होगा नहीं देखा होगा, तो कम से कम थोड़ा सा इमेजिन कर लो कि वहां पर पर्दे पर जो है इमेज प्राप्त किया जाता है। आभासी प्रतिबिंब में क्या होता है, ये जो है बिल्कुल वास्तव में तो मिलता है नहीं, तो वास्तव में नहीं मिलता, दर्पण के पीछे बनता है, आभासी बनता है, सीधा बनता है और इसको पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता। इसके आगे हम बात करेंगे दर्पण के प्रकार की, तो हम लोगों को दर्पण के प्रकार में समतल दर्पण और गोलीय दर्पण पढ़ना है। गोलीय दर्पण के बहुत दो प्रकार है, एक उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण। अभी अभी किसी बच्चे ने प्रश्न किया था कॉनकेव मिरर क्या होता है, तो बेटा अवतल दर्पण को ही हम अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, कॉनकेव मिरर बोलते हैं, और जो है उत्तल दर्पण को हम लोग क्या बोलते हैं, कॉन्वेक्स मिरर बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम लोग, कॉन्वेक्स मिरर। और कॉन्वेक्स और कॉनकेव में इतना कंफ्यूजन होता है बच्चों को, इतना कंफ्यूजन होता है कि मैं क्या बताऊं। और आप सभी बच्चों के लिए वो कंफ्यूजन मैं पूरा खत्म कर दूंगी, तो बिल्कुल आप लोगों को शुरू से लेकर आखिरी तक पूरा लेक्चर देखना है। देखो बेटा, अगर आप लोग पांच दस मिनट पंद्रह मिनट के लिए लेक्चर देखने आओगे ना तो कोई मतलब नहीं है। बात समझ में आ रही है शिवराज? शुरू से लेकर आखिरी तक अगर पूरा बने रहोगे ना बेटा, कंचन, लक्ष्मी, तभी आप लोगों को पूरा पूरा क्लियर हो पाएगा, ठीक है बेटा। शिवानी, अर्जीत, ब्रजेश, आकाश, सभी बच्चे, सब बच्चे मेरे लिए बराबर है, सब बच्चे मेरे लिए मायने रखते हैं। मैं चाहती हूं कि अगर कोई भी बच्चा मेरी क्लास में आ रहा है, नया पुराना सब बच्चा, वो अपनी जिंदगी में बहुत आगे बढ़े, फिजिक्स के कॉन्सेप्ट को बहुत ही आराम से सरल ढंग से क्लियर करके बहुत ही अच्छे नंबर लेकर के आए। तो बिल्कुल इस चीज के लिए मैं सब बच्चों को पर्सनली मेंटरशिप देती हूँ, गाइड करती हूँ। टीचर का सब्जेक्ट पढ़ाने के साथ साथ ये भी महत्वपूर्ण भूमिका होता है कि उसको सही दिशा दे, तो सही दिशा भी मैं आप लोगों को दूंगी, पर आपको शुरू से लेकर आखिरी तक सभी बच्चों को बने रहना है। अगर आप बीच में इधर उधर गायब हो जाओगे ना बेटा, मुकेश, अलका, द्वारिका वर्मा, तो बात नहीं बनेगी, है कि नहीं साक्षी? तो भाई बिल्कुल, इसीलिए सभी बच्चों को शुरू से लेकर आखिरी तक लगातार बने रहना है। बात करते हैं दर्पण के प्रकार की, तो समतल दर्पण ये बहुत ही आसान है, पर आप लोगों ने जैसे कि दसवीं में पढ़ा था ना, वही बात खत्म नहीं होती है। यहाँ पर समतल दर्पण के भी बहुत सारे न्यूमेरिकल बनते हैं। कैसे न्यूमेरिकल बनेंगे इनको हम देखेंगे, पर सबसे पहले हम समतल दर्पण के कॉन्सेप्ट को खत्म कर लेते हैं। समतल दर्पण और गोलीय दर्पण, दर्पण के प्रकार को पूरा कर लेते हैं। तो यहाँ पर कौन खड़ा है, मान लो कि यहाँ पर कौन खड़ा है, कौन किसको खड़े कराए भाई, यहाँ पर, यहाँ पर हम खड़े कराते हैं मन के राजा को, ठीक है। मराठा बोर्ड से हो, बहुत अच्छी बात है बेटा। मन के राजा, आपका एक्चुअल नाम क्या है आज बताओ, है ना, आज बताओ। देखो स्पैम करने वाले बच्चे भी क्लास में बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, मेरे को दिल से खुशी हो रही है। मन के राजा कल और पर, मतलब पहले की क्लासेस में देखना इनके कमेंट्स और अब की क्लासेस में देखना, तो यही बदलाव मुझे बहुत अच्छा लगा बेटा। क्या नाम है तुम्हारा, रियल नेम बताओ, क्या नाम है बेटा? राजा नहीं, अपने मन के राजा, बहुत अच्छी बात है, पर नेम क्या है तुम्हारा, असली नेम क्या है भाई, जल्दी से कमेंट करके बताओ। और बिल्कुल आप यहां पर देखो, यहां पर मैंने किसको खड़े कराया, मन के राजा का पहले नाम जान लेते हैं, जल्दी से बताओ भाई, लेट मत करो। टेलीग्राम ग्रुप है क्या? हाँ बिल्कुल टेलीग्राम ग्रुप है हमारा, बिल्कुल टेलीग्राम ग्रुप है। हमें मैम, हमें फिजिक्स नहीं आती। दीपांजलि बेटा कोई टेंशन की बात नहीं है, फिजिक्स तुमको आ जाएगी, आराम से आएगी, बस तुम आज से नया चैप्टर हमारा शुरू हो रहा है, लगातार देखो। मेरा रियल नेम विपिन राजा है, ओके। तो यहां पे मैंने किसको खड़े कराया, ये है हमारा विपिन। कौन है ये? ये है हमारा विपिन। अब यहां पर विपिन खड़ा है, है तो मन का राजा, क्यों भाई, अपने मन के राजा जी है तो अपने मन का राजा, अच्छी बात है, बिल्कुल मेकअप वेकअप मेकअप वगैरह करने के लिए रेडी है, फुल स्मार्ट यहाँ पर बन रहा है, दर्पण में खुद को यहाँ पर देख रहा है, तो क्या बन रहा है यहाँ पर, इसका प्रतिबिंब बन रहा है। अब ये प्रतिबिंब आभासी प्रतिबिंब है, बिल्कुल दर्पण के पीछे बन रहा है, समतल दर्पण के पीछे बन रहा है। अगर ध्यान से देखोगे तो जिस साइज का हमारा विपिन है उसी साइज का यहाँ पर क्या बन रहा है, प्रतिबिंब बन रहा है। तो यहाँ पर जो वास्तव में जो खड़ा है यहाँ पर विपिन, उसका साइज और जो प्रतिबिंब का साइज है वो एक जैसा बन रहा है, प्रकाश के परावर्तन के नियमों का पालन कर रहा है। तो ये क्या है, समतल दर्पण का केस है, ठीक है। अब यहां पर मान लो कि ये जो है, ये जो है आप लोगों को यहां पर दर्पण दो तरह से दिखाई दे रहा होगा। यहां पर जो है ये पेटू है, ये क्या है, ये दर्पण क्या है, पेटू है, और इस पेटू दर्पण को हम क्या कहते हैं, उत्तल दर्पण बोलते हैं। क्यों अदिति, ये क्या है, पेटू दर्पण। क्या अंशिका, पेटू दर्पण। पेटू दर्पण को हम बोलते हैं उत्तल दर्पण, जो अंग्रेजी में कहलाता है कॉन्वेक्स।
क्या कहलाता है? कॉन्वेक्स। अब ये जो पेटू दर्पण है जो बाहर की तरफ निकला हुआ है, अब यहाँ पर प्रकाश की किरण आपतित हो रही है, तो बिल्कुल ये आपतित किरण है, ये क्या है? परावर्तित किरण है, ठीक है। तो इसका जो बाहरी तल है ये क्या कहलाता है? परावर्तक तल, मतलब कि पेटू वाला हिस्सा जो है चमकीला सतह है, ठीक है, बिल्कुल। तो यहाँ पर विपिन राजा ध्यान से सुनोगे, यहाँ पर जो पेटू वाला हिस्सा है यहाँ से प्रकाश का परावर्तन हो रहा है, ये क्या कहला रहा है? उत्तल कॉन्वेक्स लेंस कहला रहा है। तो नाम याद रखना है हमेशा, उत्तल और अवतल दर्पण में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है बेटा। मोटू पतलू तो आप लोगों ने देखा ही होगा, इसको बोल लो मोटू या तो बोल लो पेटू, ठीक है। इस, एक काम करते हैं, इसको हम बोलते हैं क्या? मोटू, ठीक है बेटा। कौन है और कोई मोटू है क्या यहाँ पे? कौन मोटू है, कौन पतलू है? कौन मोटू है? हाँ बिल्कुल, बाहर का शेप जो है उभरा हुआ होता है बेटा, ठीक, साक्षी ठीक बोल रही हो। दर्पण जिसमें धसे हुए भाग पर पॉलिश्ड हो, हाँ बिल्कुल बेटा वर्तिका एकदम ठीक बोल रही हो, बट देखो एकदम आसानी से याद रखना है ना, तो सीधी सी बात है, कुछ हमको कॉमेडी वहां पर ले आना है। क्या कर लेना है? कुछ कॉमेडी वहां पर ले आना है। तो मोटू और पतलू की जोड़ी, मोटू और पतलू की जोड़ी, तो यहाँ पर ये क्या है? पतलू। अब इसका पेट क्या है? अंदर घुसा हुआ है, ये क्या कहलाता है? कॉनकेव मिरर, ठीक है। वैसे ही तो होता है केव का मतलब गुफा, ठीक है, केव का मतलब क्या होता है? गुफा। तो आप लोग अगर यहां पर ध्यान से देखोगे, केव मतलब होता है गुफा, है ना। तो यहां पर इस गुफे में क्या है? बिल्कुल इसका घुसा हुआ है, यहाँ पर इसका पेट अंदर की तरफ घुसा है, बेचारा खाता ही नहीं है, खाता ही नहीं है तो उसको नींद भी नहीं आती है, नींद नहीं आती है तो अच्छे से पढ़ाई करता है। क्या करता है? नींद नहीं आती है तो अच्छे से पढ़ाई करता है। किसको किसको यहाँ पर पढ़ाई करते समय नींद आती है, जल्दी से मेरे को बताओ, किसको किसको पढ़ाई करते समय नींद आती है यहाँ पर? तो बिल्कुल आपको क्या करना है, अपने अंदर के एक्साइटमेंट को जगाना है, खाने में कंट्रोल रखना है, समय से खाना खाना है, हेल्थ का ध्यान रखना है, तो आपको पढ़ते समय बिल्कुल भी नींद नहीं आएगी और बिल्कुल आप भी यहाँ पर पतलू की तरह फिट एंड फाइन रहोगे और क्या बन जाओगे? अवतल दर्पण बन जाओगे और बिल्कुल गुफा में घुस करके क्या करोगे? पढ़ाई करोगे। केव मतलब कि गुफा, गुफा के अंदर घुस करके पतलू बन करके हेल्थ का ध्यान रखोगे, बहुत कम भी नहीं खाना है, बहुत ज्यादा भी नहीं खाना है, संतुलित आहार लेना है, नींद नहीं आएगी, बढ़िया जो है फिट एंड फाइन रह के क्या करोगे? पढ़ाई करोगे और अवतल दर्पण की तरह यहाँ पर अंदर कमरे पे घुसे रहोगे, बिल्कुल सुबह से लेकर के शाम तक के, ठीक है। पूरा फोकस कहां पर हो जाएगा? पढ़ाई पर। ये अवतल दर्पण याद आ, याद रहेगा सभी को, एकदम अच्छे से आसानी से कहानी बना के हम लोगों ने पढ़ लिया है। मोटू और पतलू की जोड़ी, उत्तल और अवतल दर्पण, मोटू और पतलू की जोड़ी, उत्तल और अवतल दर्पण, ठीक है भाई। क्यों सुनील कं, सुनील कंचन कुमार, ठीक है, सृष्टि, धीरज, अनीश, प्रमोद, क्यों भाई Done, very good, very good. तो भाई दर्पण के प्रकार में ये जो गोलीय दर्पण बना वो कैसे बना, तो एक कांच का हम गोला लेते हैं। अगर हम क्या करते हैं, इस कांच के गोले को मान लो कि मेरे पास कोई बॉल है, ठीक है, आपके पास मान लो कि कोई बॉल है, उसके साइड साइड के हिस्से को अगर आप कट करोगे तो इस तरीके से कटोरी जैसा हिस्सा बन जाता है, ठीक है। तो क्या करोगे, अगर मान लो कि कोई कटोरी है तो कटोरी के अंदर वाले हिस्से को, कटोरी के अंदर वाले हिस्से को अगर पॉलिश कर दोगे तो क्या बन जाएगा, पेटू बन जाएगा। क्या बन जाएगा, मोटू बन जाएगा। मोटू बनेगा, मोटू बनेगा तो पॉलिश का सतह अंदर हो जाएगा, चमकीला सतह बाहर हो जाएगा। अगर आप लोग यहाँ पर कटोरी के बाहर के हिस्से को पॉलिश कर दोगे तो क्या हो जाएगा, कटोरी के, कांच के कटोरी के अंदर का हिस्सा, कांच की कटोरी के अंदर का हिस्सा चमकीला और बाहर का हिस्सा पॉलिश किया हुआ, ठीक है। तो इस तरह से अवतल और उत्तल दर्पण का निर्माण होता है। और जब हम लोग किरण आरेख बनाते हैं, क्या करते हैं, किरण प्रकाशिकी में जब हम लोग किरण आरेख बनाएंगे तो हम लोगों को अवतल और उत्तल दर्पण को इस तरह से ड्रॉ करना होगा। डायग्राम भी आप लोगों को बनाने हैं पढ़ाई के साथ साथ, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो, नहीं तो फटाफट से हाथ चलाओ और डायग्राम बनाओ। मैं तो कहूंगी कि अभी के अभी क्लास में साथ के साथ बना डालो, साथ के साथ आप लोगों को बनाना है सारे डायग्राम्स। क्या बात है बेटा प्रिया, सॉरी क्यों बोल रही हो, क्या हुआ? मैम आप बहुत अच्छा पढ़ाती हो, थैंक यू सो मच बेटा। अकेडमिक क्लासेस, आपका नाम जानना चाहूंगी मैं। आज मेरे को फाइनली मन के राजा का नाम पता चला। इस बच्चे के ना पीछे पड़ी थी मैं, इसके कमेंट्स देख रही थी ना तो मुझे बहुत दुख हो रहा था कि हम बच्चों के लिए इतनी मेहनत करते हैं और बिल्कुल हम बच्चों के लिए इतनी मेहनत करते हैं, कितना टारगेट है, तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट का ही टारगेट होना चाहिए और अपने मन के राजा होना बहुत ही अच्छी बात है, पर अच्छी दिशा में, ठीक है। और मुझे आज इतनी खुशी हो रही है जब ये बच्चा पिछले दो तीन क्लासेस से बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहा है। तो बेटा अर्जीत, ऐप पर स्क्रीनशॉट नहीं होता है, चाहो तो आप यूट्यूब पर लाइव क्लासेस देख सकते हो, वहां पर आपको स्क्रीनशॉट ले सकते हो। कोई बात नहीं बेटा, हाथ चलाओ फटाफट, हाथ चलाओ भाई हाथ, ठीक है। आप जब तक पढ़ाएंगे तब तक नींद नहीं आएगी। थैंक यू सो मच. बिल्कुल मैं नींद तो आने ही नहीं दूंगी, और वैसे भी मेरी आवाज इतनी बुलंद है कि आपको जगाए देगी और आपको जगाए रखेगी, आपके सपनों को जगाए रखेगी और आपके सपनों को प्राप्त करने के लिए, अपने अपने लाइफ में अपने करियर को पाने के लिए, अपने सक्सेस को पाने के लिए मैं आपके साथ बिल्कुल लगातार बने रहूंगी और बिल्कुल आप लोगों को जगाते रहूंगी, आप लोगों की जिंदगी में क्रांति भी लाती रहूंगी, ठीक है। आपकी इला क्रांति मैम आप लोगों की जिंदगी में क्रांति लाने के लिए काफी है, ठीक है। तो बिल्कुल सभी बच्चों को शुरू से लेकर के आखिरी तक बने रहना है। समतल दर्पण में परावर्तन को डिटेल में पढ़ना है। तो जब यहाँ पर हम लोगों ने समतल दर्पण देखा तो पीछे का हिस्सा जब हम लोगों ने पॉलिश किया, सामने का हिस्सा चमकीला सतह बना। तो यहाँ पर मान लो कि हम लोगों ने कोई वस्तु रखा, इसको हम क्या कहते हैं, बिंब कहते हैं। और जब इसका क्या बनता है, इमेज बनता है, आई फॉर इला क्रांति मैम और आई फॉर इमेज मतलब कि प्रतिबिंब जब इसका बनता है तो यहां पर समतल दर्पण में हम देख सकते हैं कि इसका प्रतिबिंब कैसा बन रहा है, उल्टा बन रहा है, मतलब कि बायां हिस्सा दायां दिखाई देता है, दायां हिस्सा बायां दिखाई देता है, ठीक है। बिल्कुल अगर आप क्या करोगे, दर्पण के सामने अगर अपने हाथ को रखोगे, ठीक है, दर्पण के सामने अपने हाथ को रखोगे तो अगर आपका अंगूठा, अगर आपका अंगूठा यहाँ पर बाएं हिस्से में है तो ये दर्पण में कैसे दिखाई देगा, दाएं दिखाई देगा, ठीक है, कैसे दिखाई देगा, दाएं दिखाई देगा। बिल्कुल वेरी गुड बेटा, क्या बोल रहे हो सिजीज, हमारा success Ninja Z X ten R, वाह वेरी गुड भाई, Ninja Z X ten R. इसी बात पर मुझे याद आ गया कि कल ही मैंने बिल्कुल मोटो जीपी जो है इंटरनेशनल मतलब अंतरराष्ट्रीय जो बाइक का रेसिंग होता है वो अटेंड किया, खूब मजा आया। और मैं समझ सकती हूँ आप लोगों के ड्रीम को, क्योंकि मतलब मेरे को भी इन सब चीजों में इंटरेस्ट है, बहुत ही मजेदार चीज है। उसके बारे में कौन कौन कहानी जानना चाहता है बिल्कुल हैंड रेस करके बताएंगे मुझे। ये टॉपिक खत्म होने के बाद अगर समय बचता है तो मैं आप लोगों को उसके बारे में जरूर बताऊंगी, अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूंगी। बहुत अच्छी चीज है स्पोर्ट्स में एक्टिविटी, स्पोर्ट्स में अपने दिमाग को एक्टिव रखना बहुत जरूरी है। इससे आप लोगों को दिमाग जाग, जागा रहता है आप लोगों को, बिल्कुल आप लोगों का फोकस बहुत ही स्टेब्लिश होता है, मतलब मजबूत होता है आप लोगों का। चलो पहले तो फिलहाल समतल दर्पण कंप्लीट कर लेते हैं, फिर हम आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज बताएंगे, ठीक है। चलो तो यहाँ पर ये प्रतिबिंब बना, दायां बायां बायां दायां दिखाई दिया और पीछे का सतह पॉलिश किया हुआ है, ये परावर्तक सतह है, तो बिल्कुल हम लोगों को पता है कि आगे पीछे का भाग, ये सब चीजें हम लोगों को पता है। तो यहाँ पर मैंने किसको खड़ा कराया था, यहाँ पर मैंने विपिन को खड़े कराया था। तो विपिन जब यहाँ पर खड़ा है, बिल्कुल हीरो बन करके खड़ा है, पीछे का सतह इसका क्या है, पॉलिश किया हुआ, सामने का सतह चिकना चमकीला सतह है। यहाँ पर विपिन से प्रकाश की किरण निकल करके आ रही है और इसका प्रतिबिंब कहाँ पर बन रहा है, यहाँ पर दर्पण के पीछे बन रहा है। और कैसा प्रतिबिंब बन रहा है, आभासी बन रहा है। और कैसा बन रहा है, आभासी के साथ साथ सीधा प्रतिबिंब बन रहा है, ठीक है, सीधा प्रतिबिंब बन रहा है। और कैसा बन रहा है, जितने साइज का हमारा विपिन है उतने ही साइज का यहाँ पर क्या बन रहा है, प्रतिबिंब बन रहा है। और विपिन यहाँ पर दर्पण के सामने जितनी दूरी पर पड़ा है, खड़ा है, उतनी ही दूरी पर क्या है, दर्पण के पीछे, उतनी ही दूरी पर दर्पण के पीछे विपिन का प्रतिबिंब बन रहा है, हमारे मन के राजा का प्रतिबिंब बन रहा है, ठीक है। अब ऐसा ही एक और एग्जाम्पल दो, जैसे कि मान लो यहाँ पर कौन खड़ा है, विपिन जो खड़ा है, बिल्कुल जो है एक कैंडल जला करके रख दिया, एक्सपेरिमेंट्स कर करके देख रहा है विपिन हमारा। और यहाँ पर इसने क्या किया, कैंडल को सामने रखा दर्पण के, ठीक है। तो कैंडल से प्रकाश की किरणें निकल करके क्या हो रही है, यहाँ पर परावर्तित होकर के दूर जा रही है। तो हुआ क्या, इसने देखा कि परावर्तित होकर के दूर जा रही है, तो वास्तव में ये क्या हो रही है, किसी एक बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत हो रही है। यहाँ पर प्रतिबिंब बन रहा है, बिल्कुल आभासी प्रतिबिंब बन रहा है और सीधा प्रतिबिंब बन रहा है, ठीक है। और जितनी वस्तु, मतलब वस्तु जो दर्पण से जितनी दूरी पर है, दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर बन रहा है, जितने साइज का है उतनी ही साइज का बन रहा है। तो मैंने चार पॉइंट्स बोले, कौन कौन से चार पॉइंट्स कौन बताएगा? चार पॉइंट्स बोले मैंने, कौन चार पॉइंट्स बोले, कौन कौन से चार पॉइंट्स? आभासी बन रहा है, सीधा बन रहा है, और जितनी दूरी पर दर्पण के सामने है उतनी ही दूरी पर दर्पण के पीछे बन रहा है, जितनी ऊंचाई का है उतनी ही ऊंचाई का दर्पण के पीछे उसका साइज भी उतना ही है। समतल दर्पण से प्रतिबिंब का बनना हम लोगों ने खत्म कर लिया है। और देखो समतल दर्पण से अभी हम लोगों ने केवल एक ही दर्पण में देखा। मान लो कि आपके पास दर्पण जो है अलग अलग जगह पर हो, जैसे कि यहाँ पर एक दर्पण, ये दूसरा दर्पण, ठीक है। मान लो कि आपके पास दर्पण ऐसे हो, मान लो कि दर्पण ऐसे हो, मतलब बीच का कोण यहाँ पर थीटा है, यहाँ पर बीच का कोण मान लो कि 90 डिग्री पर है, तो इस तरह से जब अलग-अलग कोण पर होंगे, ठीक है। मान लो कि यहाँ पर तीन दर्पण हैं, ठीक है, एक दर्पण, ये दूसरा दर्पण और ये तीसरा दर्पण, एक, दो और तीन, ठीक है। तो ये मुद्दे की बात है आपके कक्षा बारहवीं के लिए और इस तरह के आपको सवालों को हल करना है, ठीक है बेटा। वर्तिका, साक्षी, सबके हैंड रेज हो गए हैं, बिल्कुल सही बात है और बताऊंगी मैं, और समय हो गया है, बिल्कुल समय का ध्यान रखते हुए हमें आगे बढ़ना है। समतल दर्पण से परावर्तन, तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि सामान्य समतल दर्पण है तो अलग बात है, यहाँ पर जो समतल दर्पण है ये कैसा दर्पण है, यहाँ पर समतल दर्पण में कैसा है, ये थीटा कोण बना हुआ है। क्या बना हुआ है यहाँ पर, थीटा कोण बना हुआ है। अगर हम क्या करें, ये देखो थीटा कोण पर है, तो इसको अगर मतलब आधे हिस्से से अगर हम लोग डिवाइड करें, आधे हिस्से से हम लोग यहां पर क्या करें, डिवाइड करें, ठीक है। अब यहां पर इस बिंदु पर क्या रखा हुआ है, कोई वस्तु रखा हुआ है मान लो, तो होगा क्या, इस वस्तु का प्रतिबिंब इस पर बनेगा, फिर इस प्रतिबिंब का प्रतिबिंब इस पर बनेगा, इस प्रतिबिंब का प्रतिबिंब इस पर, इस प्रतिबिंब का प्रतिबिंब इस पर, इस पर, इस तरीके से होता क्या है कि एक बार ना मैं गई थी आ, मतलब कि एक दर्पण का मतलब एक बहुत ही मतलब खूबसूरत सा जगह होता है, उस जगह का नाम एग्जैक्टली क्या बोलते हैं मुझे याद नहीं आ रहा है, ठीक है। तो वहां पर क्या हुआ था कि हाँ भूल भुलैया था, है ना, मिरर का भूल भुलैया बना हुआ था कि होता क्या है, I think ना आ, प्रेम रतन धन पायो, किसी को वो मूवी का कोई सीन याद है जहां पर खूब सारे दर्पण हुआ करते थे। आ, वो जो सलमान खान था उसके मतलब पापा ने कोई सा घर बनवाया था कहीं पर पानी के बीच में दोनों भाई का जहां पर झगड़ा हो रहा था, किसको किसको याद है? बिल्कुल वहां पर चारों तरफ दर्पण ही दर्पण थे। कैसे थे? दर्पण ही दर्पण थे। तो होता क्या था, वो टकरा जाता था, उसके सिर टकरा जाते थे क्योंकि वो प्रतिबिंब को असली समझ लेता था। किसको किसको पता है, किसको किसको याद है? बिल्कुल किसी को याद है क्या? किसी को याद है ये पिक्चर की स्टोरी, ये सीन किसी को याद है? हाँ, भूल भुलैया बोलते हैं। क्या बोलते हैं? भूल भुलैया, बिल्कुल। उसी तरीके से ना यहां पर भी क्या बनेगा, प्रतिबिंब बनेगा। तो इस प्रकाश के प्रतिबिंब में जो है आप लोगों को बहुत सारे प्रतिबिंब बहुत सारे अलग-अलग जगह में दिखाई देंगे। कौन असली है कौन नकली पता ही नहीं चलेगा। क्या अर्जित, कौन असली है कौन नकली पता ही नहीं चलेगा, ठीक है। पर हम लोगों को जब हम फिजिक्स की बात करते हैं तो इस तरह से जब खूब सारे दर्पण रखे होते हैं, फिलहाल तो यहाँ पर दो ही दर्पण है, कोई बहुत बड़ा बात नहीं है। जब बहुत सारे दर्पण होगा तब तो सर चकरा जाएगा और रियल में भी सर चकरा जाएगा। ऐसा भूल भुलैया होता है जहां पे आपको क्या करना पड़ता है, बहुत सारे दर्पणों के बीच से उस कमरे से आपको बाहर निकलना होता है और आपको समझ में ही नहीं आएगा कि किधर से जाना है किधर से नहीं जाना है। पर मैं तो हूं फिजिक्स की टीचर, मैं यूं यूं करके गई थी और यूं यूं करके सटासट से निकल गई थी। जो मेरे फ्रेंड्स गए थे वो बेचारे परेशान कि यार तू कैसे निकल गई। मैं बोली यार इजी है, सिंपल सी बात है, यहाँ पर भी फिजिक्स लगता है। क्या लगता है? यहाँ पर भी फिजिक्स लगता है, तो बहुत ही आसान है बेटा फिजिक्स, ठीक है। कौन रिलेशन बिटवीन फोकल लेंथ क्या है मैम? कोई बात नहीं बेटा, फोकल लेंथ के बारे में कल बताऊंगी दीपक, आज फिलहाल समतल दर्पण से परावर्तन पढ़ लो, समय भी हो रहा है और बिल्कुल हम लोगों को चीजें पूरी करनी है। तो आप लोग देख सकते हो कि यहां से कितना प्रतिबिंब, देखो बहुत सारा प्रतिबिंब बनेगा, ये तो मैंने आप लोगों को बता दिया, पर कितना प्रतिबिंब बनेगा, मान लो कि इसकी संख्या को हम क्या मान लेते हैं, एन संख्या का प्रतिबिंब बनेगा। कितनी संख्या में प्रतिबिंब बनेगा? एन संख्या का। तो इसको निकालने के लिए जो है इस तरह से हम ए और बी जो दो तरीके हैं इसका इस्तेमाल करते हैं। आप लोग देख सकते हो कि कुल कोण जो होता है वो 360 डिग्री का कोण होता है। कुल कोण जो है यहाँ पर हमारा जो दर्पण है, दो दर्पण थीटा कोण पर इस तरह से रखा हुआ है, ठीक है। तो बिल्कुल अगर हम डिवाइड करेंगे और अगर हम लोगों को सम संख्या प्राप्त होती है तो प्रतिबिंब की संख्या क्या होगी, एन माइनस वन। अगर हमको इन दोनों को डिवाइड करने से विषम संख्या प्राप्त होती है, ठीक है, तो दो प्रकार की स्थितियां होगी, ठीक है। जब बिंब समद्विभाजक पर नहीं है, समद्विभाजक पर नहीं है का मतलब यह है कि अगर जो प्रतिबिंब मतलब कि अगर कोई वस्तु जो रखा हुआ है वो इस समद्विभाजक पर ना रखाकर कहीं पर और जगह पर रखा हुआ है, तब क्या होगा, प्रतिबिंबों की संख्या जो है n होगा। और अगर ये समद्विभाजक पर रखा हुआ है, ये कौन सा केस है, सेकंड केस है, ये फर्स्ट केस, अगर समद्विभाजक पर रखा हुआ है तो वहां पर प्रतिबिंबों की संख्या कैसे निकलेगी, n माइनस वन से निकलेगी, ठीक है। इसका कारण क्या है, तो इसके लिए हम न्यूमेरिकल करेंगे, कल की क्लास में हम न्यूमेरिकल कर लेंगे। बिल्कुल आज की क्लास को हम लोगों को यहीं पर समाप्त करना होगा। समतल दर्पण से परावर्तन हम लोगों ने पढ़ा, और क्लास को खत्म करने से पहले मैं आप लोगों को होमवर्क दे करके जा रही हूं, जो भी मैंने समझाया है इस पर आप लोगों को विचार करना है और ये क्वेश्चन आप लोगों को बनाना है कि समतल दर्पण प्रायः आभासी प्रतिबिंब बनाता है, पर क्या कभी ये पॉसिबल है कि ये वास्तविक प्रतिबिंब बनाए, क्या संभव है? हाँ कि ना आप लोगों को बताना है, और अगर हाँ तो कारण देना है, अगर ना तो कारण देना है। तो क्या समतल दर्पण से कभी भी वास्तविक प्रतिबिंब संभव है? तो याद रखना, मैंने आप लोगों को बताया था कि दर्पण से जो प्रतिबिंब बन रहा है तो वस्तु का पोजीशन क्या है इस पर निर्भर करता है। तो कोशिश करेंगे इसका जवाब देने की, अगर नहीं बनेगा तो कल क्लास के शुरुआत में मैं आप लोगों को जो है ये जवाब दूंगी। तो बिल्कुल आप लोगों को शुरू से आ जाना है, टाइम पर आ जाना है। और अगर कल क्लास में आते ही सभी बच्चों को जो है इसके आंसर मेरे को क्लास शुरू होने के पहले आप लोग कमेंट में लिख करके बता देना, ठीक है। क्लास शुरू होने के पहले आप लोगों को कमेंट्स में आंसर करना है। दूसरा सवाल है हमारे पास, सेकंड क्वेश्चन, दो समतल दर्पण M1 और M2, प्रत्येक की लंबाई कितनी है? M1 और M2 हमारे पास दो समतल दर्पण हैं और प्रत्येक की लंबाई क्या है? प्रत्येक की लंबाई 20 सेंटीमीटर की है। क्या है? 20 सेंटीमीटर। और दोनों के बीच का जो गैप है, दोनों के बीच का गैप जो है ये क्या है, d बराबर 10 सेंटीमीटर का गैप है, एक दूसरे के समानांतर रखे हुए हैं। और यहां पर क्या हो रहा है, ये M1 दर्पण है, मान लो ये M2 दर्पण है, मान लो कि यहां पर प्रकाश, मतलब यहां पर प्रकाश की किरण तिरपन डिग्री के कोण पर आ रही है।
M2 पर। ये कोण अभिलंब से कितना बन रहा है, तिरपन डिग्री का बन रहा है। तो परावर्तन के पश्चात जाएगी कहां से, परावर्तन के पश्चात यहां से जाएगी और ये चीजें बार बार क्या होंगी, रिपीट होंगी, ठीक है। तो बिल्कुल यहां पर हर जगह क्या बनेगा, अभिलंब बनेगा और ये एक्स दूरी है, ठीक है। मान लो कि ये दूरी x है। यहां पर प्रकाश किरण की परावर्तन की संख्या आप लोगों को बतानी है। ये संख्या n आप लोगों को क्या करना है, ज्ञात करना है। कोशिश करेंगे सवाल को हल करने का कोशिश करेंगे। तो बेटा बहुत ही आसान सा सवाल है, समतल दर्पण प्रायः आभासी प्रतिबिंब बनाता है, क्या यह वास्तविक प्रतिबिंब बना सकता है? देखो पिछली क्लास में मैंने आप लोगों को समतल दर्पण से प्रतिबिंब कैसे बनता है तो ये मैंने सिखाया था आप लोगों को। विपिन को हम लोगों ने मन के राजा जी को यहाँ पर खड़े कराया था और दर्पण के पीछे जो है, बिल्कुल दर्पण के पीछे यहाँ पर विपिन का प्रतिबिंब बन रहा था, आभासी, सीधा और बिल्कुल वास्तव, मतलब कि जितना विपिन का जो साइज है बिल्कुल उसी हाइट का बन रहा था और उतनी ही दूरी पर बन रहा था जितना दर्पण के सामने जितनी दूरी पर विपिन हमारा मन का राजा जो है खड़ा हुआ था उतनी ही दूरी पर बन रहा था, ठीक है। बट यहां पर हम लोगों को आभासी प्रतिबिंब बन रहा था। सवाल में पूछ रहा है कि क्या संभव है कि वास्तविक प्रतिबिंब, तो हाँ, यस, बिल्कुल संभव है, हाँ संभव है। कैसे, कैसे, हाउ, बताओ कैसे संभव है, कोई बता सकता है क्या? अच्छा एक बात बताओ, अगर देखो सवाल हल करवा रही हूं, सभी को ध्यान से सुनना है, ठीक है। आप लोगों के लिए क्वेश्चंस हल करवा रहे हैं क्योंकि बहुत जरूरी है। तो यहां पर अगर मान लो कि मैं ये जो दर्पण से मेरे को अगर आभासी प्रतिबिंब जो मिल रहा है, ठीक है, इस आभासी प्रतिबिंब को, इस आभासी प्रतिबिंब को जो है अगर मैं जो है वस्तु के रूप में या फिर बिंब जिसको हम कहते हैं, बिंब के रूप में अगर किसी दर्पण के सामने रखूं, ठीक है, मान लो कि यहां पर कोई दर्पण है, मान लो कि आ, कैसे आ, कैसे देखें इसको, यहां पर मान लो कि कोई दर्पण है, कोई दर्पण इधर, ठीक है, कोई दर्पण इधर है, और ये जो प्रतिबिंब बन रहा था पहले वाले दर्पण के कारण, उसको हम यहां पर बिंब के रूप में लेकर के अगर इसका यहां पर हमको प्रतिबिंब प्राप्त हुआ तो ये प्रतिबिंब हम लोगों को कैसे मिलेगा, ये प्रतिबिंब बिल्कुल हम लोगों को मिलेगा वास्तविक प्रतिबिंब के रूप में। कैसे बनेगा, तो बिल्कुल जो पिंक कलर से लाइन मैं ड्रॉ कर रही हूं, इस पिंक कलर की लाइन को आप लोगों को ध्यान से देखना है। जैसे कि मान लो ये दो किरण आई, ठीक है, ये पिंक कलर की लाइन आई, तो ये जो है आपतित किरण हुई और परावर्तन के पश्चात बिल्कुल ये जो है इस तरह से परावर्तित होगी और यहां पर जो है क्या बनेगा, इमेज बनेगा या फिर प्रतिबिंब बनेगा, जो कैसा होगा, वास्तविक प्रतिबिंब होगा, ठीक है। कैसा प्रतिबिंब होगा, ये वास्तविक प्रतिबिंब होगा। बनना कहां चाहिए था, दर्पण के पीछे पर, क्योंकि यहां पर हम लोगों ने क्या भेजा है, यहां पर हम लोगों ने आभासी किरणें, मतलब अभिसारी किरणें, इनको क्या बोलते हैं, इन आभासी किरणों को हम बोलते हैं अभिसारी किरणें जो भेज रहे हैं, इसकी वजह से हम लोगों को यहां पर दर्पण में कैसा प्रतिबिंब मिला, दर्पण में इस वजह से हम लोगों को यहां पर वास्तविक प्रतिबिंब बना। समझ आया कि नहीं? बहुत ही सोचने वाली बात है और बिल्कुल ध्यान से आप सभी बच्चों को सुनना है। समझ आया कि नहीं? अच्छा बताओ, Shweta Kumari, Sakshi, good evening everyone, अदिति, सूजल, रौनक, कृष्ण, वर्षा, समझ आया कि नहीं बेटा आप लोगों को? कहाँ गए भाई, क्या बात है, काफी टफ हो गया का क्वेश्चन। बिल्कुल टफ क्वेश्चन नहीं है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बस समझने वाली बात है। मैंने आप लोगों को बताया था एक से अधिक मिरर के लिए आप लोगों को एक से अधिक दर्पण के लिए सवाल पूछे जाएंगे और बिल्कुल यहां पर उसी तरीके से जो है आप लोगों को ये सवाल आया है। अगले सवाल पर हम जाते हैं तो अगला सवाल भी दो दर्पण से संबंधित सवाल था और ये भी बहुत ही आसान सवाल है, पर अगर आप जो है बेसिक क्लियर रखोगे, अगर आप ध्यान से सुनोगे तो जरूर आ, बिल्कुल आपको समझ में आ गया। बहुत अच्छी बात है, बहुत सारे बच्चों को समझ में आ गया है। गुड, वेरी गुड बेटा। ये क्वेश्चन जो है यहाँ पर, इस क्वेश्चन में जो है दो दर्पण दिए हुए हैं जो एक दूसरे के सामने समानांतर रूप से इस तरह से रखे हुए हैं और ये दर्पण जो है कितने हैं, बीस सेंटीमीटर तक के ये दर्पण हैं और इन दोनों के बीच की दूरी कितनी दूरी है सवाल में, दस सेंटीमीटर। तो मैंने सवाल को आप लोगों को पहले ही समझा दिया था। किसका किसका आंसर आया, सभी के कमेंट्स देख रही हूं मैं, किसका किसका आंसर आया जल्दी से मेरे को बताएंगे सारे बच्चे, जल्दी से बताएंगे सारे बच्चे किसका किसका आंसर आया। वर्तिका बेटा गुड इवनिंग, आंसर आया कि नहीं? बिल्कुल आंसर मैम समझ में नहीं आया। बेटा कौन सा क्वेश्चन समझ में नहीं आया? सबसे पहले तो अपना नाम बताओ। जिन बच्चों को समझ में नहीं आता है फिजिक्स वही मेरे लिए सबसे ज्यादा जरूरी है, क्योंकि उनको समझाना मुझे बहुत ही अति आवश्यक है। आपको फिजिक्स एकदम क्लियर कर दूंगी। फिजिक्स का मतलब इला क्रांति मैम, बस दैट्स ऑल। बहुत ही आसान बन जाएगी फिजिक्स आपके लिए। ब्रजेश मन के राजा, आंसर बताओ, आंसर बेटा ब्रजेश 0.75 आंसर ना इसके बाद वाले क्वेश्चन में आएगा, ठीक है। तो रट्टा मार के आया है तू, मेरे को पता है, है कि नहीं? क्यों ब्रजेश ठीक बोल रही हूँ कि नहीं? मैम ब्रजेश की तबीयत खराब है, बट ब्रजेश यहां पर आया है, हो सकता है कि कोई और ब्रजेश हो, पर कोई बात नहीं। ब्रजेश को बोलना, मैम ने कहा कि ध्यान रखे और बिल्कुल मुझसे बात करे, और बहुत जरूरी है मेरे सभी बच्चों का स्वस्थ रहना, क्योंकि आजकल मैं बहुत ज्यादा हेल्थ इश्यूज जो है सुन रही हूं, क्योंकि मैं बच्चों से बात करती हूँ, पर्सनली गाइड करती हूँ, उनके डाउट सॉल्व करती हूँ, है ना। क्या दिक्कत है, क्या समस्या है, आप सबकी समस्या मेरी समस्या है, तो बिल्कुल आप सभी को लगातार मेरे से जुड़े रहना है। कोई बच्चा पूछ रहा था कि क्लास की पीडीएफ कहां पर मिलेगी, तो बिल्कुल मैम के टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, और टेलीग्राम में जुड़ने के लिए आपको क्लास के लास्ट में मैं अपनी जो है कॉन्टैक्ट डिटेल्स आप लोगों को शेयर करूंगी, तो आप लोगों को मेरे को कॉन्टैक्ट करना है और वहां पे आप लोगों को क्लास की पीडीएफ मिल जाएगी। जल्दी से बताओ किसी ने आंसर यहां पर सॉल्व किया क्या ये क्वेश्चन? यहाँ पे ये हम M1 दर्पण और इसको हम M2 दर्पण ले रहे हैं, और यहां पर एक दर्पण जब किरण आ रही है, मान लो कि यहां पर M2 दर्पण पर किरण आ रही है, तो ये किरण आई यहाँ पर, इसका अभिलंब हम लोगों ने बनाया। तो ये सवाल मैंने आप लोगों को कल बता दिया था, तिरपन डिग्री पर आ रहा है और बिल्कुल टेन तिरपन डिग्री का यहाँ पर मान भी दिया हुआ है, ठीक है। तो ये जो दोनों के बीच की दूरी है इसको हमने माना क्या, डी, और यहाँ पर ये वाली जो दूरी है इसको हम लोगों ने माना क्या, एक्स। सवाल में हम लोगों को क्या पूछ रहा है कि किरण में परावर्तन की संख्या कितनी होगी, इसका मतलब जो है दर्पण के अंदर यहाँ पर किरण में कितनी बार परावर्तन होगा, ये सवाल में पूछा है। तो चित्र जैसे मैंने बनाया ना, वो आप लोगों को दिखाने के लिए थोड़ा जूम करके बनाया। क्या करके बनाया, थोड़ा जूम करके बनाया। पर यहाँ पर आप लोगों को जो है ये संख्या निकालने के लिए करना क्या है, सबसे पहले ये टेन, टेन, टेन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे आधार, यही होता है क्या, जल्दी से बताओ। यहाँ पर आपको लंब बटे आधार कैसे मिलेगा, क्योंकि देखो ये tan 50 डिग्री है, बीच से हम लोगों ने यहाँ पर क्या बनाया, बीच में हम लोगों ने यहाँ पर अभिलंब बनाया, तो भाई आपतन कोण बराबर क्या होगा आप लोगों का, परावर्तन कोण। आपतन कोण बराबर परावर्तन कोण, तो बिल्कुल परावर्तन का नियम लग रहा है, हाँ कि ना, जल्दी से बताएंगे। श्वेता, साक्षी, कुमकुम, वर्तिका, वर्तिका, सुनील कुमार, जल्दी से सूजल बताएंगे हाँ कि ना। बिल्कुल परावर्तन का नियम लागू हो रहा है। ठीक इसी प्रकार से आगे भी सारी जगह में क्या होगा, परावर्तन का नियम जो है बिल्कुल लागू होता रहेगा, चलता जाएगा आगे। इसके बाद अगर यहाँ पर परावर्तन का ये नियम लग रहा है तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि हम लोगों को यहाँ पर एक त्रिभुज मिल रहा है, एक त्रिभुज मिल रहा है जहां पर ये वाला एंगल हम लोगों को मिल रहा है कितना, तिरपन डिग्री का एंगल मिल रहा है। और यहां से हम लोग क्या लगा सकते हैं, टेन तिरपन डिग्री बराबर लंब बटे आधार, मतलब क्या हो जाएगा, इस त्रिभुज का जो लंब है वो क्या हो जाएगा, ये जो डी है और ये वाली दूरी ये क्या हो जाएगी, बिल्कुल बराबर हो जाएगी, क्योंकि समतल दर्पण दोनों ही एक दूसरे के कैसा है, समानांतर है। कैसे है सौरवेश बेटा, जल्दी बताओ कैसा है रतनलाल, समानांतर है कि नहीं, यस या नो। अल्पना, सौरभ कैसा है, समानांतर है। तो बिल्कुल यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये जो लंब है वो हो जाएगा डी। आधार की बात करें तो ये जो x है वो क्या हो जाएगा, इस त्रिभुज का आधार हो जाएगा, तो इसके अनुसार यहाँ पर क्या आ जाएगा, x आ जाएगा। हाँ कि ना, जल्दी से बताओ क्या मैंने सही लिखा है, यस या नो, एक बार कंफर्म कर लेते हैं। तो बिल्कुल एक बार कंफर्म कर लेते हैं, तो नहीं, ये बिल्कुल सही नहीं है। क्यों सही नहीं है, तो इसका कारण ये है, इसका कारण ये है कि जब भी हम लोग इस तरीके से टेन थीटा लगाते हैं, टेन थीटा लगाते हैं, तो ये अगर थीटा कोण है तो इसके सामने वाला क्या कहलाता है, लंब कहलाता है, इसके नीचे वाला क्या कहलाता है, आधार कहलाता है, और ये कहलाता है क्या, कर्ण। ठीक है, ये जो त्रिभुज हम लोगों को मिल रहा है इसको मैं पहले सेपरेट बना देती हूँ क्योंकि ये कंफ्यूजन आप लोगों को भी हो सकता है। ये कोण है हमारा थीटा, तो अगर ये थीटा कोण है तो लंब कौन सा होगा, ये वाला होगा। ठीक है, हमने क्या किया था, डी को हम लोगों ने लंब ले लिया था, तो ये गलती की थी, आपको भी बिल्कुल ये गलती नहीं करना है। और यहाँ पर होगा क्या आधार, जनरली बच्चे एग्जाम में ऐसी छोटी मोटी गलतियां कर देते हैं, तो इसीलिए आप लोगों को इस बात का ध्यान रखना है और उसके अनुसार यहाँ पर जो बड़ा दिखा उसको लंब मत लिख देना, ठीक है। तो ऐसी गलती बिल्कुल मत करना। यहाँ पर हो जाएगा क्या टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार, और यहां से हो जाएगा क्या टेन टेन फिफ्टी थ्री डिग्री बराबर लंब क्या हो जाएगा x और आधार हो जाएगा क्या d। तो ये जो मिला है आप लोगों को बिल्कुल इसी की सहायता से, और ये जो सवाल मैं आपको दिया है इसी की सहायता से आपको क्या करना है, सवाल हल करना है। अब जल्दी से वैल्यू रख दो d की जगह और tan 53 की जगह। गुड इवनिंग बेटा ब्रजेश। मैम तबीयत बेहाल है बट क्लास अटेंड करूंगा। वाह वेरी गुड बेटा, वेरी गुड, मतलब मानना पड़ेगा बच्चे इतने डेडिकेटेड हैं। पर मैं आपको यही सजेस्ट करूंगी बेटा ब्रजेश, अगर तबीयत ठीक नहीं है ना तो शरीर को आराम दो, रेस्ट करो। बॉडी अगर स्वस्थ नहीं रहेगी तो एग्जाम के लिए पढ़ना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। और बिल्कुल आपकी कोशिश को सलाम है, आपकी मेहनत को सलाम है कि तबीयत खराब है पर फिर भी इला क्रांति मैम की क्लास अगर है तो आप अटेंड करने आए हो, इसकी मुझे बहुत खुशी है। बट मैं आपको बस यही कहूंगी कि ज्यादा से ज्यादा रेस्ट करो ताकि जल्दी से ठीक होकर के डट के पढ़ाई कर सको। क्यों भाई गाइस, सही बोल रही हूं कि नहीं? ब्रजेश को रेस्ट करना चाहिए, है कि नहीं? बिल्कुल इंद्रजीत, सुमित, सुनील कुमार, सही बोल रही हूं कि नहीं? बिल्कुल सही बोल रही हूं कि नहीं? जल्दी से बताएंगे सारे बच्चे। ब्रजेश को रेस्ट करना चाहिए। एंड सभी बच्चों को मैं कहना चाहूंगी गाइस प्लीज, हेल्थ इश्यूज बहुत ज्यादा कॉमन हो रही है, बहुत ही बढ़ रही है मेरे बच्चों के बीच में। जितनी भी मैं रह रही हूँ, बातें कर रही हूँ, हर एक बच्चे के बारे में मुझे पता होता है कि कौन कैसा है। बिल्कुल आप सभी से भी मैं जुड़ना चाहूंगी और आप सभी से जुड़ने के लिए आप बच्चों को मुझे कांटेक्ट करना होगा मेरी इंस्टा आईडी पे, जो बिल्कुल क्लास के लास्ट में मैं आप लोगों को शेयर करूंगी। और बिल्कुल आप लोग मेरे से अपनी सारी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हो, सभी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशंस मैं आप लोगों को प्रोवाइड करूंगी। फिजिक्स के रिलेटेड और स्टडी के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो उन सबका सॉल्यूशन है इला क्रांति मैम। कौन है? उन सबका सॉल्यूशन है इला क्रांति मैम, जो बिल्कुल आप लोगों को हर चीज के लिए गाइड करेगी, आप लोगों के साथ बिल्कुल खड़े रहेगी और आप लोगों को जो है बहुत ही आसानी से फिजिक्स यहाँ पर पढ़ाती रहेगी। यहाँ पे हम वापस से अपने सवाल पर आ जाते हैं कि जब आप लोग इसको सॉल्व करोगे तो ये कैसे हो जाएगा, 1053 की जगह में आपको रखना है क्या, चार बटे तीन, और यहाँ पर x आप लोगों को ज्ञात करना है और d की जगह में आपको 10 सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो इस 10 सेंटीमीटर को आपको क्या करना है, मीटर में बदलना है। क्या करना है, मीटर में बदलना है। सिंपल है, यहाँ पर सिंपल है, यहाँ पर x का मान आप लोगों को ज्ञात करना है, बहुत ही आसान है, इसके आगे आप लोग खुद कर सकते हो। x का मान आप ज्ञात कर सकते हो, यहाँ से क्या आ जाएगा, x का मान दो बटे पंद्रह, क्या आ जाएगा यहाँ से x का मान दो बटे पंद्रह मीटर में आएगा, क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पर सेंटीमीटर को क्या किया था, मीटर में कन्वर्ट कर दिया था। ठीक है, सेंटीमीटर को हम लोगों ने मीटर में कन्वर्ट कर दिया था। इसके आगे हमको ज्ञात करना है कि परावर्तन की संख्या कितनी है, तो बिल्कुल परावर्तन की संख्या ज्ञात करने के लिए ये जो है सम विषम एन की संख्या, ये सारी चीज हम लोगों को जो है निकालनी है। तो एन की संख्या कैसे निकलेगी, तो बिल्कुल एन की संख्या निकाल सकते हो और यहां से ही आप लोग जो है इसी कॉन्सेप्ट के जरिए आप लोगों को परावर्तन की संख्या ज्ञात करनी है, ठीक है। तो यहां पर हम परावर्तन की संख्या ज्ञात करने के लिए क्या कर सकते हैं, देखो 20 सेंटीमीटर लंबाई का हमारे पास दर्पण है, ठीक है, क्या है, 20 सेंटीमीटर लंबाई का हमारे पास दर्पण है और यहां से हम लोगों को x की वैल्यू पता चल रही है क्या, दो बटे पंद्रह, दो बटे पंद्रह हम लोगों को x की वैल्यू पता चल रही है, ठीक है। अब ये जो दो बटे पंद्रह है वो यहाँ पर कितनी बार रिपीट होगी, तो सामान्य गणित लगाना है, कितनी बार रिपीट होगी, तो उसको हम लोग कैसे निकाल सकते हैं। अगर 20 में हम लोग क्या करेंगे, दो बटे पंद्रह का भाग देंगे, क्या करेंगे हम 20 में दो बटे पंद्रह का भाग देंगे, दो भाई भाग दो बटे पंद्रह का भाग दो, दो बटे पंद्रह का भाग दो, और यहां पर ये जो 20 सेंटीमीटर में है इसको आपको करना क्या है, मीटर में कन्वर्ट करना है, मीटर में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो यहां पर आप लोगों को संख्या निकल जाएगी n कि कितने बार यहां पर परावर्तन होगा, मतलब कितने बार ये x यहां पर आएगा, x कितनी बार आएगा, समझ में आ रहा है ना। देखो जैसे कि ये वाला x हुआ, फिर ये x, फिर ये x, फिर ये x, फिर ये x, ये जो है सिलसिला चलता रहेगा, आगे चलता जाएगा, बढ़ता जाएगा। कितनी बार x आ रहा है उसको हम क्या करेंगे, जो टोटल 20 सेंटीमीटर है उसमें से अगर हम दो बटे पंद्रह को घटा दे, भाग देंगे तो हम लोगों को कुल संख्या यहाँ पर ज्ञात हो जाएगी। तो यहां से आपका n का मान आएगा क्या, 150। बिल्कुल आप इसको हल कर लेना, यहां से आपकी संख्या आएगी 150। पर परावर्तन के किरण की संख्या जब हम लोगों को इस तरह से निकालनी होती है तो यहां पर हम क्या करते हैं, 150 जो मतलब यहां पर जो कुल संख्या हमारी आई है इसमें हम क्या करेंगे, 150 प्लस एक यहां पर जोड़ देंगे तो टोटल हो जाएगा एक सौ इक्यावन। कारण मैं आप लोगों को बता देती हूं कि क्यों हम लोगों ने एक यहां पर जोड़ा है, क्या क्यों हम लोगों ने एक यहां पर जोड़ा है, तो इसका कारण ये है, क्या है इसका कारण, इसका कारण ये है कि जैसे यहां से आ रही है, ठीक है, जैसे यहां से आ रही है और ये जा रही है, तो इसको हम लोगों ने एक परावर्तन यहां पर गिन लिया है, ठीक है। जाते समय भी मान लो कि ये यहां से मिरर से ऐसे होकर के जाएगी, ठीक है, तो आखिरी वाला जो परावर्तन है, आखिरी वाला जो ये परावर्तन है, इसको भी हम लोगों को यहां पर काउंट करना है, ठीक है, काउंट करना है, उसको भी हम लोगों को गिनना है, जो कि 20 सेंटीमीटर में शामिल नहीं है। इसीलिए यहां पर मैंने क्या करा, एक परावर्तन को यहां पर जोड़ दिया और कुल परावर्तन की संख्या कितनी आ गई, एक सौ इक्यावन। कारण समझ में आया सभी को क्यों किया हमने ऐसा? देखो हर चीज का कारण होता है, बिना कारण के यहां पर कोई बात नहीं होता है। हर एक चीज का कारण होता है, बिना कारण के फिजिक्स में कोई बात नहीं होता है। तो समझ में अगर आ गया तो जल्दी से थम्स अप दिखा के सभी बच्चे बताएंगे मुझे, समझ आ गया तो जल्दी से बिल्कुल थम्स अप दिखा देंगे, बड़ी वाली स्माइली दिखा देंगे, बड़ी वाली स्माइली, क्योंकि देखो जो कॉन्सेप्ट आप पढ़ रहे हो ना वो तो दसवीं में भी पढ़ा है, पर कोई बात नहीं, मैं फिर भी जीरो से पढ़ा रही हूँ, साइड हो जाती हूँ। अगर आप लोगों को जो है स्क्रीनशॉट लेना हो तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। तो जो थ्योरी कॉन्सेप्ट दसवीं में पढ़ा हुआ है, आसान है, जीरो से मिलेगा आपको, पर जल्दी जल्दी आप लोगों को थोड़ा सा उसको ग्रहण करना है, आपको समझना है, सीखना है। ज्यादा ध्यान कहां पर देना है आप लोगों को, न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करने में ध्यान देना है, क्योंकि किरण प्रकाशिकी से संबंधित जब आप सवाल हल करोगे ना तो बनेगा नहीं, सवाल हल करोगे तो बनेगा नहीं, इसलिए लगातार आप लोगों को बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। लगातार करेंगे सभी बच्चे, हाँ कि ना? प्रॉमिस, प्रॉमिस, पक्का वाला प्रॉमिस, यस और नो जल्दी बताओगे, पक्का वाला promise? Okay okay, great great, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। एंड आज बच्चे कम दिखाई दे रहे हैं, क्यों भाई, क्या बात है, कहाँ चले गए? सबको बुला लो यार फटाफट से। मन के राजा जी क्या हाल चाल? कृष्ण, दीपक सिंह, बेटा समझ आ रहा है कि नहीं? आपने पिछली पिछली बार कमेंट में लिखा था कि मैम मुझे फिजिक्स कम समझ में आती है, और मैं बिल्कुल ठान के बैठी हूं कि दीपक सिंह और उसके जैसे सभी बच्चों को मैं लगातार फिजिक्स जो है बहुत ही अच्छे से समझाती रहूंगी। कहाँ है सभी बच्चे? मैम आप पढ़ाएं और समझ ना आए, ऐसा कभी हो सकता है क्या? हाँ हाँ भाई, बिल्कुल नहीं हो सकता आदित्य, बिल्कुल नहीं हो सकता। और ये क्वेश्चन हो सकता है कि आपकी जान ले ले, बिल्कुल जान तो नहीं जाने देंगी आपकी इला मैम है, बिल्कुल जान नहीं जाने देगी, पर आपके ना पसीने जरूर छूट जाएंगे। जरा सवाल तो पढ़ो, सवाल तो पढ़ो। ये सवाल जो हल कर लिया ना वो डेफिनेटली NEET का एग्जाम तो जरूर निकाल लिया, पर जो नहीं हल कर पाया ना उसको भी उसको भी हम उस रास्ते में दौड़ा देंगे कि वो ये सवाल हल करने के लायक बन जाएगा। ठीक है भाई, तो जल्दी से सवाल पढ़ोगे कि एक दशमलव पांच मीटर की, की लंबाई का कोई लड़का, अब ये लड़का कौन है, ये लड़का कौन है, कौन है ये लड़का, किसका नाम ले, किस, इंद्रजीत, इंद्रजीत राजा, चलो राजा का नाम लेते हैं। तो ये एक एक दशमलव पांच मीटर लंबाई का हमारा राजा बेटा है। कौन है हमारा राजा बेटा है, ठीक है। तो राजा बेटा जी, जब लड़का यहाँ पर खड़ा हुआ है, राजा हमारा नहीं, लड़का नहीं भाई, राजा, कौन, राजा, राजा यहाँ पर खड़ा हुआ है, जिसके नेत्रों का स्तर एक दशमलव तीन आठ मीटर की ऊंचाई पर है, मतलब कि इसके नेत्र यहां कहीं पर है, जो ऊंचाई क्या है एक दशमलव तीन आठ मीटर, तो यहां पर इसकी आंखें बना देती हूं, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल आंखें बना दी, ठीक है, आंखों पे मत जाना, आंखों के डिजाइन पर मत जाना, बिल्कुल क्वेश्चन में ध्यान देना, और बहुत ही सोचने वाला क्वेश्चन है तो भाग के नहीं जाना, अगर क्वेश्चन से भागे मतलब गड़बड़ है। तो बिल्कुल अगर आप चाहते हो कि अच्छे से एग्जाम में आप अच्छे रैंक्स लेकर के आओ, तो इस तरह के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने के लिए अपने दिमाग को आपको जो है बिल्कुल ब्रेन एक्सरसाइज करवाना होगा। होता है ना, जब हम एक्सरसाइज शुरू करते हैं तो शुरू में हमारे पसीने छूट जाते हैं, दो दिन के लिए हम जिम जाते हैं, तीसरे दिन से गायब हो जाते हैं। तो वैसे नहीं करना है आपको, बिल्कुल आप लोगों को दिमाग डटे रहना है, बने रहना है, लग करके आप लोगों को रहना है कि नेत्रों का स्तर एक दशमलव तीन आठ ऊंचाई पर है, दीवार से जड़े दर्पण के सम्मुख खड़ा है, ठीक है। बिल्कुल यहां पर मान लो कि यहां पर दर्पण है, यहां पर खड़ा हुआ है, दीवार से चिपका हुआ है दर्पण, और यहाँ पर प्रकाश किरण आरेख खींचकर दर्शाइए कि दर्पण को दीवार पर कैसे समायोजित करे कि वह लड़का अपने आप को पूरा प्रतिबिंब दर्पण में देख सके। मतलब कि ये बोल रहा है कि अगर यहाँ पर राजा खड़ा है जिसकी ऊंचाई दी हुई है, आंख की ऊंचाई उसकी दी हुई है, तो सामने जो दीवार पे दर्पण चिपकी हुई है उसको कैसे पोजीशन में हम रखें कि राजा अपने आप को इस दर्पण में पूरा पूरा देख पाए। कोई बता सकता है इसका हल कैसे कर सकते हैं? दर्पण की न्यूनतम लंबाई क्या होनी चाहिए कि आ, दर्पण की न्यूनतम लंबाई, मतलब कि इस दर्पण की न्यूनतम लंबाई पूछ रहा है, तो मान लो कि इसकी हाइट h है, तो ये h हाइट दर्पण की हम लोगों को ज्ञात करना है। दूसरा सवाल पूछ रहा है कि क्या नेत्रों के स्तर पर निर्भर करता है, मतलब कि इसका जो दर्पण का हाइट है क्या इस राजा के नेत्रों के स्तर पर निर्भर करता है, मतलब कि इसकी आंख ऊपर है या नीचे है, क्या इस बात पर निर्भर करता है कि नहीं? तो बताएंगे बताएंगे, पर पहले हम यहां पर देख लेते हैं कि इसकी हाइट कितनी होनी चाहिए। तो बिल्कुल ये यहां पर देखो, देखो इस सवाल का हल क्या होगा, इस सवाल का हल क्या होगा कि यहां पर यहां पर जैसे कि मान लो कि ये खड़ा हुआ है तो यहां से अगर किरण आ रही है, ठीक है, किरण अगर यहां से आ रही है तो बिल्कुल जो है आ, मतलब कि परावर्तन के पश्चात क्या होनी चाहिए, इसके आंखों पर पड़नी चाहिए। मतलब ये इसका सर है, किसका, राजा का सर है, और यहां से किरण आ रही है तो परावर्तन के पश्चात कहां पड़नी चाहिए, बिल्कुल इसकी आंखों पर पड़नी चाहिए। कहां पे पड़नी चाहिए, इसकी आंखों पर पड़नी चाहिए। और अगर मान लो कि पूरा देखना है इसको अपने आप को मिरर पे, दर्पण में पूरा देखना है, तो पांव से जो किरण आपतित होगी परावर्तन के पश्चात बिल्कुल इस तरह से आनी चाहिए, तब जाकर के क्या होगा, ये जो है अपने आप को पूरा मिरर पर देख पाएगा, दर्पण में राजा अपने आप को पूरा देख पाएगा। ठीक है, तो ये देख पाए इसके लिए क्या चाहिए हम लोगों को, ये देख पाए इसके लिए क्या चाहिए हम लोगों को, जैसे कि इसकी आंख अगर यहां पर है, देखो इसकी आंख कहीं पर भी है, इसकी आंख कहीं पर भी है, पर यहां पर जब यहां पर परावर्तन होगा तो सबसे पहली बात, सबसे पहली बात यहां पर परावर्तन के बाद ये अगर परा अभिलंब यहां पर अगर हम बनाएंगे, ठीक है, अभिलंब अगर हम लोग यहां पर बनाएंगे तो दोनों ही कोण क्या होगा, अल्फा और अल्फा, क्योंकि आपतन कोण बराबर होता है परावर्तन कोण के, आपतन कोण बराबर होता है परावर्तन कोण के, तो इसकी वजह से ये वाली जो इसकी हाइट है, ये वाली हाइट, मतलब कि ये वाली हाइट और ये वाली हाइट, ये दोनों कितनी होगी, ये दोनों कितनी होगी, ठीक है, तो बिल्कुल ये जो दोनों निकलेगा आप लोगों का यहां पर, ये कैसे निकल सकता है, तो सवाल में आप लोग देखो, सवाल में क्या देखो, सवाल में आप लोगों को दिया हुआ है एक दशमलव पांच मीटर जो है राजा की हाइट दी हुई है। क्या दी हुई है यहां पर हमको, राजा की हाइट दी हुई है। फिर आंखों की हाइट हम लोगों को दी हुई है कितनी, एक दशमलव तीन आठ मीटर हम लोगों को दी हुई है आईज, मतलब कि राजा की, किसकी आईज, आईज राजा की, ठीक है, तो यहां पर आपतन और परावर्तन कोण जो बन रहा है और ये वाली जो हाइट होगी इसकी, ये वाली जो हाइट होगी इसकी, ठीक है, वो कैसे आएगी? तो बिल्कुल अगर हम क्या करेंगे, इसको अगर हम लोग क्या करेंगे, इसकी जो कुल हाइट है, किसकी, राजा की जो कुल हाइट है, उससे अगर हम क्या करेंगे, घटा देंगे उसकी आंखों की हाइट को, तो यहां पर हम लोगों को क्या मिल जाएगा, दशमलव एक दो मीटर मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? दशमलव एक दो मीटर मिल जाएगा। अगर चित्र को मैं थोड़ा और अच्छे से आप लोगों को बना करके दिखाऊं तो शायद अच्छे से समझ में आएगा, तो इसलिए मैं आप लोगों के लिए एक बार और अच्छे से बना देती हूँ। ये हो गया राजा और ये हो गई राजा की आंखें, ठीक है, शायद ये थोड़ा ऊपर ही हो गया तो इसको थोड़ा ऐसे करके बना देते हैं। और यहां पर ये देखो, ये है राजा की आंखें, ठीक है, क्योंकि आंखों पर ही आ रहा है। और ये अब जाकर के थोड़ा प्रॉपर बना है तो शायद आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। ये वाली हाइट है एक दशमलव पांच मीटर की और ये वाली हाइट है एक दशमलव तीन आठ मीटर की। और मैंने अभी क्या निकाला, ये बीच की हाइट मैंने निकाली तो मुझे क्या आया, दशमलव एक दो मीटर। क्या आया, दशमलव एक दो मीटर। अब जब आपतन कोण और परावर्तन कोण बराबर है तो इन दोनों को अगर मैं निकालूंगी तो करना क्या पड़ेगा मेरे को, इस दशमलव एक दो को क्या करना पड़ेगा, आधा आधा करना पड़ेगा, हाँ कि ना? बात समझ में आ रही है कि नहीं? करना पड़ेगा आधा, हाँ करना पड़ेगा मैम, बिल्कुल करना पड़ेगा। आधा करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, दशमलव शून्य छह मीटर। क्या हो जाएगा, दशमलव शून्य छह मीटर, शून्य छह मीटर, दशमलव शून्य छह मीटर हो जाएगा। दशमलव एक दो को मैंने यहां पर आधा कर दिया, ठीक है। अब मेरे को निकालना क्या है, मेरे को इस दर्पण की हाइट निकालनी है। तो कैसे निकालूंगी, तो सबसे पहली बात, यहां पर अगर परावर्तन हो रहा है तो दर्पण की जो ऊंचाई है यहां तक के होनी चाहिए, ठीक है, यहां तक के होनी चाहिए, मतलब कि ये वाला हिस्सा दशमलव शून्य छह मीटर, ठीक है, ये वाला हिस्सा दशमलव शून्य छह मीटर। और ये नीचे का हाइट हम लोग कैसे निकाल सकते हैं, कोई बता सकता है क्या? अच्छा, ब्रजेश ने आंसर किया था दशमलव सात पांच, तो वो बिल्कुल इसी सवाल का आंसर दे रहा था दशमलव सात पांच। हाँ बिल्कुल दशमलव सात पांच ही आंसर होगा। विकास का आंसर बिल्कुल सही है, आ, सुमित का आंसर भी बिल्कुल सही है। और कौन बच्चा आंसर दे रहा है गाइस, जल्दी से। हेलो एवरीवन, हेलो, न्यूनतम दशमलव सात पांच बिल्कुल सही जवाब है। साक्षी, हाँ बिल्कुल बेटा साक्षी, तुमने तो आंसर बता ही दिया है। अरजीत पाल बेटा, सोनम शर्मा, कोई आंसर बता सकता है? नीरज, सुनील कुमार, वेरी गुड, सभी बच्चों के आंसर सही आ रहे हैं, बिल्कुल दशमलव सात पांच ही आएगा। दशमलव सात पांच आपका आएगा कि ये जो है एक दशमलव तीन आठ बटे आप अगर दो करोगे तो यहाँ से आप लोगों का दशमलव छह नौ आएगा। ये हम लोगों ने आधा क्यों किया? क्योंकि ये जो आंखों की हाइट है इसको हम लोगों ने हाफ कर दिया, जैसे हम लोगों ने यहाँ पर हाफ किया, क्योंकि यहाँ से मान लो कि परावर्तन होगा, यहाँ से मान लो कि इस तरीके से परावर्तन होगा तो समझ जाओ कि ये परावर्तन हुआ। तो जैसे हम लोगों ने ऊपर वाले को हाफ किया वैसे ही हम लोगों ने यहाँ पर क्या किया, नीचे वाले को भी हाफ कर दिया। और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, दशमलव शून्य छह को जोड़ देंगे किससे, दशमलव छह नौ से, तो यहाँ से हम लोगों को आ जाएगा दशमलव सात पांच मीटर। और यही क्या होगी, न्यूनतम लंबाई होगी दर्पण की, न्यूनतम लंबाई होगी। एंड I hope, उम्मीद करती हूं कि सभी को समझ में आ गया। और अगर समझ में आ गया तो जल्दी से स्माइल कर देंगे सभी बच्चे, कमेंट्स में स्माइल कर देंगे, स्माइल, बिल्कुल, ओके, ग्रेट ग्रेट, बहुत अच्छी बात। जल्दी से सबकी स्माइलीज आ जानी चाहिए, बिल्कुल हंसता हुआ चेहरा बनना चाहिए। फिजिक्स पढ़ते समय बिल्कुल भी रोता हुआ चेहरा मत बनाना, ठीक है। होता है ना, लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम करता है, हम जैसी चीजों को अपनी तरफ आकर्षित करते हैं वैसी ही चीजें हमारी तरफ आती है। तो अगर आप बोलोगे कि फिजिक्स टफ है, टफ है, टफ है, तो बिल्कुल वो टफ ही हो जाएगी। पर फिर टफ ही मतलब कि आ, मैं किसी आ, मतलब डॉगी की बात नहीं कर रही थी, किसी का नाम नहीं है बिल्कुल, और मुझे ऐसा लगा कि इस टाइप का कुछ नाम मैंने ले दिया क्या, नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो मैं बिल्कुल बात कर रही हूँ अपने प्यारे प्यारे बच्चों की। तो प्यारी प्यारी स्माइलीज मैं सभी बच्चों के कमेंट्स में देखना चाहूंगी। Arjeet, Sonam, Vartika, very good, great, बहुत अच्छा, मजा आ गया मेरे को। देखो होता क्या है ना, मैं आपके चेहरे नहीं देख पाती, तो मुझे एटलीस्ट इमोजीज में अपने चेहरे दिखा दो यार, दिखाओगे कि नहीं? यस या नो? मन के राजा विपिन कुमार, वाओ, बिल्कुल हार्ट के साथ स्माइलीज बना करके भेजा, वाओ ग्रेट। तो बिल्कुल अब देखो होता क्या कि अगर आप लोग मेरे सामने होते, काश कि आप लोग मेरे सामने होते, और अगर आप लोग मेरे सामने होते तो मैं बिल्कुल आप लोगों का हंसता खेलता चेहरा मुस्कुराता हुआ देखती। बीच बीच में आप लोग कभी कभी बदमाशियां करते, कभी कभी मैं आपको डांटती, कभी मस्ती करती, आप लोगों के साथ एंजॉय करती, सेलिब्रेट करती। तो बिल्कुल यही सेलिब्रेशन हम लोगों को, यही खुशी, यही चीजें, सारी चीजें हम लोगों को हमारे इस ऑनलाइन क्लास में भी बरकरार रखनी है। तो हंसता हुआ चेहरा दिखाते रहना, ठीक है। आप लोगों के सामने अगर मैं रोता हुआ चेहरा बनाऊंगी तो अच्छा लगेगा क्या? हाँ हाँ कि ना, जल्दी से बताओ। अगर मैं आपके कमेंट्स का, आपकी बातों का रिप्लाई नहीं करूंगी तो अच्छा लगेगा क्या? हाँ कि ना, जल्दी से बताओ। नहीं लगेगा ना। तो उसी तरीके से आपकी इला मैम भी आप लोगों का हंसता खेलता चेहरा देखना चाहती है और बिल्कुल देखते रहना चाहती है आप लोगों के कमेंट्स की आप लोग अच्छे से पढ़ाई कर रहे हो कि नहीं, आपको चीजें समझ में आ रही है कि नहीं, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। और ज्यादा से ज्यादा बच्चों का क्लास में आना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि बिल्कुल आपके लिए ही हम इतनी मेहनत करके आपके लिए बेहतरीन से बेहतरीन क्लासेस लेकर के आ रहे हैं और सारे कॉन्सेप्ट्स को आपके लिए आसान बना रहे हैं। और अभी अभी हम लोगों ने टेंथ हिंदी मीडियम का जो चैनल है शुरू किया है, बिल्कुल आपको जो है इस चीज की जरूर जानकारी होगी। अगर जानकारी नहीं है तो प्लीज आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और अपने सभी छोटे भाई बहनों को उस चैनल के बारे में बताइए, जहां पर आपकी इला क्रांति मैम कक्षा दसवीं की फिजिक्स की क्लासेस वहां पर ले रही है, One Shot ले रही है। तो ज्यादा से ज्यादा बच्चों को आप लोगों को जो है वो वीडियो की लिंक आप लोगों को शेयर करनी है और इस वीडियो की लिंक भी आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा बच्चों को शेयर करनी है। और इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं गोलीय दर्पण के टॉपिक में। तो गोलीय दर्पण का टॉपिक जो है बिल्कुल मजेदार, एकदम इमेजिन करके आप लोगों को पढ़ना है। ये बॉल देख रहे हो, देख रहे हो ये बॉल देख रहे हो अदिति, देख रहे हो? हाँ बिल्कुल बिल्कुल बोलो ना डियर, हाँ बिल्कुल बोलो भाई बोलो। देख रहे हो हमने क्या किया, इस बॉल को एक साइड से कट लगा दिया, कट करके हाफ करके अलग कर दिया। ये क्या बिल्कुल एक कटोरे जैसा हो गया, बिल्कुल एक बाउल की तरह हो गया। हो गया कि नहीं? बाउल की तरह हो गया कि नहीं? अब बिल्कुल पहले तो ये गोला था, एक स्क्वायर था, अब इसको हम लोगों ने एक साइड से कट कर दिया। अब इससे मैं क्या कर सकती हूँ, गोलीय दर्पण बना सकती हूँ। क्या बना सकती हूँ? गोलीय दर्पण। कैसे बना सकती हूँ? तो अगर मैं इसके अंदर के हिस्से को कलर कर दूं, अगर इसके अंदर के हिस्से को पॉलिश कर दूं तो ये क्या बन जाएगा, पेटू। पेटू बन जाएगा, मतलब बाहर का हिस्सा चमकीला बन जाएगा और उत्तल दर्पण। कल ही मैंने बताया था आप लोगों को, दर्पण के प्रकार मैंने बताए थे, तो बिल्कुल उसी चीज को हम लोगों को और डिटेल में पढ़ना है। अगर मैं बाहर, मतलब कि इसके बाहर के हिस्से को अगर मैं पॉलिश कर दूं तो अंदर का हिस्सा चमकीला, मतलब कि पतलू, तो बिल्कुल मोटू और पतलू की जोड़ी हमारे यहाँ पर बन जाती है। और उत्तल और अवतल लेंस में ना बिल्कुल भी आप लोगों को कभी भी गलतफहमी नहीं होगी, कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगा, क्योंकि मोटू और पतलू में तो अंतर करना बहुत ही आसान है। कैसा है? मोटू और पतलू में अंतर करना बहुत ही आसान है। मोटू तो मोटू है, अलग से दिख रहा है, पेटू और मोटू, और पतलू तो पतलू है, ठीक है। तो बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। और ये जो आप लोग राइट साइड में जो पिक्चर्स आप लोग देख रहे हो, ये डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग प्रकार की पिक्चर्स आप लोगों को यहाँ पर मिल रही है कि जो गोलीय दर्पण होता है उसका रियल लाइफ में यूज कहां पर होता है। क्या आपने कभी सोचा है कि जो कार के साइड में इस तरह के दर्पण लगे होते हैं, जिनको रियर व्यू मिरर भी कहा जाता है, पीछे देखने के लिए जो इस्तेमाल किए जाते हैं, यहां पर जो है इस छोटे से दर्पण में पीछे बड़ा से बड़ा ट्रक भी आसानी से दिखाई दे देता है। क्यों, कैसे, ऐसा क्या दर्पण? बिल्कुल यहां पर आप लोगों को यह दर्पण दिखेगा कि समतल है, पर यह असल में समतल नहीं होता। क्या समतल नहीं होता? सुनील कुमार, अल्पना, अदिति, जैनी, उज्ज्वला, बिल्कुल भी ये सीधा नहीं होता, ये गोलीय दर्पण होता है उज्ज्वल, ठीक है। क्या होता है सुमित? गोलीय दर्पण होता है, अंदर में बिल्कुल गोलीय दर्पण बना होता है, उसको एडजस्ट करते हैं तो बिल्कुल हम लोगों को दूर की वस्तु भी छोटे से प्रतिबिंब के रूप में इस दर्पण में दिखाई देती है। ठीक उसी तरह से यहां पर भी आप लोग इस चित्र में देख पा रहे हो, छोटा सा यहां पर प्रतिबिंब दिखाई दे रहा है किसी दरवाजे का जो कि कहीं दूर पर लगा हुआ होगा। और बिल्कुल ऐसे कमरे जहां पर बिल्कुल मतलब आ, मतलब गोल घुमावदार कमरे होते हैं जहां पर टकराने के चांसेस होते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से यहां पर भी सड़क में इस तरह के दर्पण लगे होते हैं जहां पर एकदम तीक्ष्ण मोड़ अगर होता है तो टकराने के चांसेस वहां पर होते हैं। तो दूर से आती हुई गाड़ियों को पहले ही जो है अगले साइड का जो ड्राइवर है वो देख पाए, इसलिए वहां पर इस तरह के दर्पणों का इस्तेमाल करा जाता है।
ऊपर में आप जो देख रहे हो ये बिल्कुल आपका टाटा स्काई है, तो बिल्कुल यहाँ पर भी क्या करा जाता है, इसी तरीके से जो है सारे सिग्नल्स को एक जगह इकट्ठा करने के लिए सोलर कुकर में भी बिल्कुल इसी तरीके से पतीले में यहाँ पर अगर पतीला रख दे तो सोलर कुकर बन जाएगा, बड़ा सा होता है, ठीक है। तो वहाँ पर इस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। और ये सारी चीजें आप लोगों का दसवीं का पढ़ा हुआ है, तो हम इसको बहुत ही क्विकली आगे बढ़ेंगे, ठीक है। बिल्कुल सोनम, अच्छा कोई नया स्टूडेंट आया है, प्लीज अपना नाम बताएँगे। सारे नए बच्चों का स्वागत करती हूँ मैं। सभी नए बच्चों को जो है हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकॉन हिट करना है, ऑल पे बेल आइकॉन हिट करना है, ताकि आप लोगों को सारी क्लासेस की नोटिफिकेशन टाइमली मिल जाए, ठीक है बेटा। सोनम, कैलाश चंद, पवन कुमार, अंशुल, ठीक है। तो ये तो पढ़ा हुआ है, पर फिर भी आपको देखना है एक बार जल्दी जल्दी हम इसको देख लेते हैं। बिल्कुल यहाँ पर मैंने इस इस पत, ये क्या है हमारा पतलू है, तो इस पतलू के हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पर इधर वाले हिस्से में हम लोगों ने जो है पॉलिश कर दिया। तो केव मतलब गुफा, तो मतलब इसका पेट का गुफा, पेट जो है इतना अंदर घुस गया है कि गुफा बन गई है बिल्कुल। तो ये अवतल दर्पण का कार्य कर रहा है। और इस अवतल दर्पण के लिए हम लोगों को एक्सप्लेन क्या करना होगा यहाँ पर, इस अवतल दर्पण के लिए पतलू के लिए, किसके लिए, पतलू के लिए हम लोगों को यहाँ पर ये बिंदु समझना होगा। ये जो बिंदु है ये क्या कहलाता है, ध्रुव कहलाता है। ये जो है बिल्कुल इन दोनों के बीच का जो है मध्य बिंदु होता है जो ध्रुव कहला रहा है यहाँ पर। और यहाँ पर ये जो है दर्पण किसी एक गोले का हिस्सा है, ठीक है। तो इस गोले का जो केंद्र है वही केंद्र इस दर्पण का वक्रता केंद्र कहलाएगा। और वक्रता केंद्र और ध्रुव को जो मिलाने वाली रेखा है ये आपकी मुख्य अक्ष कहलाएगी, ठीक है। क्या कहलाएगी, मुख्य अक्ष कहलाएगी। और वक्रता केंद्र से ये ध्रुव की जो दूरी है ये क्या कहलाती है, वक्रता त्रिज्या कहलाती है। और वक्रता केंद्र और ध्रुव के बीच में एक बिंदु होगा, ये बिंदु आपका कहलाएगा क्या, मुख्य फोकस कहलाएगा। तो आप लोग जब बुक पढ़ोगे तो वहाँ पर ये सारी चीजें आप लोगों को थ्योरी में लिखी होगी, है कि नहीं। आप लोगों ने ऑलरेडी दसवीं में पढ़ा हुआ है, तो वो थ्योरी को आपको बिल्कुल न्यूज़पेपर पढ़ने की तरह एक बार जल्दी से पढ़ करके आगे बढ़ना है। क्लास में हम भी यहाँ पर आगे बढ़ रहे हैं। ठीक इसी प्रकार से सेम उत्तल दर्पण में होगा, अंतर बस इतना होगा कि यहाँ पर हम जो है इसके अंदर वाले हिस्से पर पॉलिश करेंगे। और ये हमारा कौन है, मोटू है। कौन है, मोटू है। तो इस मोटू का केंद्र बिल्कुल गोले का जो केंद्र है वही वक्रता केंद्र मोटू के लिए भी होगा यहाँ पर, और वक्रता त्रिज्या भी वही होगी मोटू के लिए। और यहाँ पर जो है मुख्य फोकस वक्रता केंद्र, वक्रता केंद्र और ध्रुव के बीच में जो बिंदु होगा ये मुख्य फोकस कहलाएगा। और आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि ये जो मुख्य फोकस है ये क्या है, बिल्कुल त्रिज्या का आधा है, या तो कह सकते हैं कि ये जो फोकस दूरी है वो दो, उसकी उसका जो दो गुना है वो वक्रता त्रिज्या के बराबर है। तो ये रिलेशन आगे भी आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। इसके बाद अगर इस चीज को अगर आप रियल लाइफ के एग्जाम्पल में देखो तो बिल्कुल चम्मच इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है, अच्छा सस्ता सुंदर टिकाऊ एग्जाम्पल है। जिस हिस्से से आप खाते हो ना वो कौन है? पतलू। वो पतलू क्या करता है? अवतल दर्पण की तरह बर्ताव करता है। उसके पीछे का हिस्सा क्या है? मोटू। वो मोटू जो है बिल्कुल ये जो निकला हुआ हिस्सा है ये क्या है? मोटू। और ये मोटू उत्तल दर्पण की तरह कार्य करता है। किसकी तरह कार्य करता है? उत्तल दर्पण की तरह। और आप लोग देख पा रहे हो कि दोनों हिस्से में जो है ना सीधी और उल्टी प्रतिबिंब बन रही है। यहाँ पे सीधा प्रतिबिंब, यहाँ पे उल्टा। तो उल्टा मतलब वास्तविक, उल्टा मतलब वास्तविक, ठीक है। ठंडा मतलब कोको कोला, उल्टा मतलब वास्तविक, सीधा मतलब आभासी। और फिजिक्स आप लोगों के लिए सरल बना देगी, इसका मतलब आपकी इला क्रांति मैम। फिजिक्स की हर समस्या का समाधान मतलब इला मैम, ठीक है। ओके गाइस, चलो बिल्कुल आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पर गोलीय दर्पण द्वारा परावर्तन के लिए चिन्ह परिपाटी हम जल्दी से देख लेते हैं। देखो गाइस, आप लोगों ने जो है दर्पण सूत्र, लेंस सूत्र सब कुछ दसवीं में पढ़ा है, पर उसका डेरिवेशन आप लोगों ने नहीं पढ़ा है, तो उसका डेरिवेशन आप लोगों को जो है बारहवीं कक्षा में पढ़ना है, ठीक है। अंशुल, पूजा, अदिति, कुशल, मन के राजा, सोनम शर्मा, विपिन बेटा, ठीक है बेटा, पूजा, सुनील कुमारी, साक्षी पाठक, ठीक है कृष्ण, ओके, ठीक है बेटा, ओके, आगे बढ़े। चलो तो यहाँ पर हम लोग जैसे कि पहले अवतल दर्पण के लिए देख रहे हैं, तो इसका वक्रता केंद्र इधर है, ये बायां हिस्सा है, ये दायां हिस्सा है, ठीक है। तो उत्तल दर्पण हो चाहे अवतल, दोनों के लिए ही मैं आप लोगों को बता रही हूं कि जो भी दर्पण का बायां हिस्सा होता है, बायां हिस्सा जो होता है, यहाँ पर ये जितनी भी दूरियां होती है, जैसे कि मान लो ये क्या है, फोकस दूरी है, जो ध्रुव से लेकर के मुख्य फोकस तक की दूरी जो फोकस दूरी कहलाती है। अगर इधर बाएं साइड है तो इसको हम कैसे लेंगे, माइनस में लेंगे। अगर जैसे कि यहां पर वस्तु रखा हुआ है, ये वस्तु की जो यहाँ पर आ, ध्रुव से जो दूरी है इसको हम u मानते हैं, क्योंकि ये बाएं साइड रखी हुई है इसलिए हम लोग इसको क्या लेंगे, माइनस लेंगे। और यहाँ पर जैसे प्रतिबिंब जो बनेगा, बिल्कुल प्रतिबिंब जो बनेगा, अगर प्रतिबिंब दाएं साइड बनता है, ठीक है, अगर प्रतिबिंब दाएं साइड बनता है तो क्या होगा, धनात्मक। परंतु अगर प्रतिबिंब किधर बनता है, अगर प्रतिबिंब इधर बाएं साइड बनता है तो वो कैसा होगा, ऋणात्मक होगा। तो बिल्कुल दाहिने साइड सारी चीजें धनात्मक, बाएं साइड सारी चीजें ऋणात्मक, और इसी तरह से ऊपर की जो सारी चीजें हैं वो क्या है, धनात्मक, और नीचे की जो सारी चीजें हैं वो क्या होगी, ऋणात्मक। और यही सेम चीज आप लोगों के लिए उत्तल दर्पण के लिए भी लागू होगी, दायां बायां सब कुछ वही होगा, धनात्मक ऋणात्मक धनात्मक ऋणात्मक, ठीक है। बस इतना ही है चिन्ह परिपाटी, और इस चिन्ह परिपाटी का ध्यान आप लोगों को बहुत अच्छे से रखना है। दर्पण सूत्र जब अभी हम हल करेंगे, अभी जब हम लोगों को प्रतिबिंब मिलेगा तो बिल्कुल वो सारी चीजों को हम लोगों को टेबल में लिखना होगा। और बिल्कुल जो गोलीय दर्पण से प्रतिबिंब बनता है, इसको समझ, इसको बनाने के कुछ नियम होते हैं। गाइस हेलो हेलो, कैसे हो सब? सब ठीक ठाक? ठीक ठाक सब?
किसी को कोई दिक्कत, कोई समस्या? अच्छा लग रहा है, मजा आ रहा है आप लोगों को? हाँ कि ना, जल्दी से बताओ। देखो देखो एक काम करते हैं, इसको और भी इंटरेस्टिंग बनाने के लिए मैं एक आप लोगों को बढ़िया सी वीडियो दिखाती हूँ, ठीक है? रेडी हो सभी बच्चे बढ़िया सी वीडियो देखने के लिए? क्या सभी बच्चे रेडी हो? यस या नो, जल्दी बताओ। रेडी हो सभी बच्चे? यस या नो? वेरी गुड। सबकी स्माइलीज मुझे दिखनी चाहिए, हंसता हुआ खिलखिलाता हुआ चेहरा मुझे देखना है और बिल्कुल इसीलिए मैं भी आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छे से हंसते खिलखिलाते रहती हूँ, बिल्कुल आपके, आपके सामने हूँ। और यहाँ पर मैं आप लोगों को वीडियो के माध्यम से दिखाऊंगी जो गोलीय दर्पण हम लोगों ने देखा, उत्तल और अवतल दर्पण, उसमें प्रतिबिंब बनेगा तो कैसे बनेगा। तो लंबा चौड़ा आपको एक्सप्लेनेशन देने से अच्छा है कि एक थर्टी सेकेंड के वीडियो में मैं आप लोगों को पूरा एक्सप्लेन कर दूंगी, देन हम लोग थ्योरी उसकी देख लेंगे तो हम उसको जल्दी समझ पाएंगे, राइट? हाँ कि ना, जल्दी समझ पाएंगे। Vartika, Sonam Sharma, yes, okay, Aditi, Aditi, Vikesh, Sunil Kumar, okay. चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो जब मैं वीडियो स्टार्ट करूंगी तो देखना आप लोगों को पहले जो है अवतल दर्पण दिखाई देगा, फिर उत्तल दर्पण, ठीक है। उसके बाद जो है आपको एक इंसान दिखाई देगा जो बिल्कुल मुख्य फोकस और जो वक्रता केंद्र जितने भी बिंदु हम लोगों ने पढ़े हैं उन सभी बिंदु पर एक एक करके रहेगा, ठीक है। तो प्रतिबिंब बड़ा छोटा कैसे बनेगा इसको ध्यान से आप लोग देखना। Ready everyone? Okay, one two three. यहां पर ये देखो, ये मान लो राजा है, राजा बिल्कुल यहां से खिसकता हुआ वक्रता केंद्र, फिर फोकस, फिर ध्रुव के पास चला गया, ठीक है। तो जब ये यहां पर वक्रता केंद्र के पास था, जब ये यहां पर वक्रता केंद्र, बिल्कुल अब ये जो है उत्तल दर्पण के लिए यहां पर दिखा रहा है, तो वापस से ये वीडियो शुरू होगी तो हम एक्सप्लेनेशन देखते हैं, इसको एक बार रिपीट देखेंगे, ठीक है, एक बार रिपीट देखेंगे। यहां पर ये हुआ, हाँ आ जाओ भाई, हाँ ये बिल्कुल वक्रता केंद्र, इमेज जो है छोटी से बड़ी होती गई, जैसे जैसे पास जाती जा रही है वैसे वैसे यहाँ पर प्रतिबिंब जो है बड़ी होती जा रही है, ठीक है, बिल्कुल जैसे जैसे पास जाती जा रही है प्रतिबिंब बड़ी होती जा रही है। अब हम उत्तल लेंस के लिए देख रहे हैं, दूर थी तो प्रतिबिंब छोटी थी, पास आ रही है तो बड़ी होती जा रही है। बिल्कुल यही चीज आप लोग जो है गाड़ी के साइड से देखने वाले दर्पण में देखते होंगे, दूर रहती है तो प्रतिबिंब छोटा रहता है, जैसे जैसे जो है पास आते जाती है बाजू वाली गाड़ी, किसकी बाजू वाली गाड़ी जैसे जैसे पास आती जाती है बड़ा होता जाता है प्रतिबिंब। बिल्कुल ये चीज आपको अगर दिमाग में बैठी होगी तो हम जब उत्तल लेंस अवतल लेंस से गोलीय दर्पण में जो बनने वाले प्रतिबिंब है उनके नियम और उन प्रतिबिंबों का एक्सप्लेनेशन पढ़ेंगे तो बहुत जल्दी आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। यस, ओके। वर्तिका, श्वेता कुमारी, बिल्कुल समझ में आ रहा है। चलो अब हम वापस से आ जाते हैं यहाँ पर। तो बिल्कुल जैसे वहां पर प्रतिबिंब बन रहा था ना, वैसे ही यहां पर यहां पर भी वैसा ही बनेगा। सबसे पहले हमारा प्रतिबिंब बहुत ही ज्यादा दूर है, तो इन दोनों ही केस में जैसे कि ये हमारा उत्तल है पेटू, उत्तल है पेटू, और ये है हमारा अवतल, ठीक है, ये कौन है? पतलू, पतलू। तो यहाँ पर जो है अनंत से आ रही हैं किरणें, तो जब अनंत से किरणें आ रही होंगी तो यहाँ पर बहुत ही दूर से आती हुई किरणें कैसी आएंगी? समानांतर आएगी, बिल्कुल किसके समानांतर? तो मुख्य अक्ष के समानांतर आएंगी। मुख्य अक्ष के जब समानांतर आएगी तो परावर्तन के पश्चात, परावर्तन के पश्चात आप लोग देख सकते हो कि अवतल दर्पण के केस में यहाँ पर क्या हो रहा है, अवतल दर्पण के केस में इस बिंदु पर इकट्ठी हो रही है और यही बिंदु क्या कहलाता है, इस दर्पण का फोकस बिंदु कहलाता है। क्या कहलाता है इस दर्पण का फोकस बिंदु? और यहां पर ये जो ध्रुव से दूरी है वो क्या कहलाएगी? फोकस दूरी कहलाएगी। दर्पण के बाएं साइड है तो बिल्कुल ये माइनस होगा। और यहां पर देख पा रहे हो कि यहां पर जो है परावर्तित हो रही है, पर परावर्तन के नियम का पालन कर रही है, तो ये कैसी हो रही है? बिल्कुल जो है आ, मतलब बिखरती हुई जा रही है। कैसी जा रही है? बिखर रही है। यहां पर एक जगह पर इकट्ठी हो रही है, यहां पर क्या हो रही है? बिखर रही है। पर अगर हम इन लाइंस को पीछे की तरफ बढ़ाएंगे तो एक जगह मिलती हुई प्रतीत होती है। ये क्या कहलाता है? फोकस बिंदु। और इसका फोकस बिंदु दर्पण के दाहिने तरफ है, मतलब कि यहां पर ये दाहिने तरफ है तो धनात्मक हो जाएगा। बिल्कुल इसी तरीके से अवतल दर्पण में हमने बाएं तरफ देखा तो ऋणात्मक हुआ। दोनों में अंतर क्या है? यहां पर किरणें बिखर रही है वास्तव में और आभासी रूप में हम लोगों को मिलती हुई प्रतीत हो रही है। आभासी रूप में यहां पर प्रतिबिंब बन रहा है, दर्पण के पीछे प्रतिबिंब बन रहा है, ठीक है, आभासी प्रतिबिंब बन रहा है, दर्पण के पीछे बन रहा है, बिंदु रूप में बन रहा है। जबकि यहां पर आप देख सकते हो अवतल दर्पण का ये केस, यहां पर वास्तविक प्रतिबिंब बन रहा है, दर्पण के सामने बन रहा है। क्योंकि देखो वास्तविक और आभासी किसको बोलते हैं, कल ही मैंने आप लोगों को बताया है, जो मिलता हुआ प्रतीत होता है वो आभासी होता है और आभासी हमेशा सीधा होता है, ठीक है। आभासी हमेशा वही बोलते हैं ना कि जो सीधा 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 साधा दिखता है वो एक्चुअल में सीधा होता नहीं है, हमको आभास होता है कि वो सीधा साधा है, ठीक है। बट यहां पर जो वास्तविक है वो कैसा दिख रहा है? उल्टा दिख रहा है, है ना। तो वास्तविक है वो कैसा दिखेगा यहाँ पर? उल्टा, पर बिंदु रूप में है तो उतना ज्यादा पता ही नहीं चलेगा, वो एक जगह इकट्ठा हो जा रहा है, इसीलिए ये फोकस बिंदु कहला रहा है क्योंकि एक जगह इकट्ठा हो रहा है, ठीक है। अब ये जो प्रतिबिंब बनेंगे, है ना, मुख्य फोकस तो हम लोगों ने समझ लिया और इनके लिए जो प्रतिबिंब अभी हम लोगों ने अनंत से आती हुई देख लिया, पर इसके नियम है, इनके नियम है, तो इन चार नियम को आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इसको हम जो है चित्र के माध्यम से समझेंगे तो ज्यादा आसानी होगी। जैसे कि पहला यहां पर बोल रहा है कि मुख्य अक्ष के समानांतर आने वाली सभी प्रकाश किरणें फोकस से होकर के जाएंगी। तो इसको अगर हम उत्तल और अवतल लेंस के लिए देखेंगे तो ये मुख्य अक्ष के समानांतर आई और ये कहां से होकर के गई? बिल्कुल यहां पर फोकस बिंदु से होकर के गई। उसी तरीके से यहां पर मुख्य अक्ष के समानांतर आई तो ये बिल्कुल परावर्तन के पश्चात गई और यहां पर फोकस से होकर के जाती हुई प्रतीत होगी, क्योंकि वास्तव में नहीं जाएगी तो वास्तव में जाती हुई वास्तव में नहीं जाएगी तो प्रतीत होगी, हमको आभास होगा, ठीक है। क्या होगा? हमको आभास होगा, ठीक है। तो ये हो गया पहला नियम। और बिल्कुल दूसरे नियम की अगर हम बात करें तो फोकस से होकर जाने वाली अथवा फोकस की ओर आने वाली सभी प्रकाश किरणें मुख्य अक्ष के समानांतर प्रवाह परावर्तित होती है। जस्ट उल्टा केस है। पहले क्या हो रहा था, देखो एक काम करते हैं ना, हम चित्र के माध्यम से समझते हैं, ज्यादा आसान हो जाएगा। पहले क्या हो रहा था, पहले आप लोग देख रहे थे कि जो किरण आ रही थी वो आ रही थी मुख्य अक्ष के समानांतर और जा रही थी कहां से, फोकस से। अब यहां पर क्या हो रहा है, दूसरे केस में फोकस से आएगा और मुख्य अक्ष के समानांतर जाएगा, फोकस से आएगा मुख्य अक्ष के समानांतर जाएगा। सेम चीज उत्तल दर्पण के लिए भी होगा, फोकस से आता हुआ प्रतीत होगा और मुख्य अक्ष के समानांतर जाएगा। क्लियर है सभी को? यस की नो? जल्दी से बताएंगे। साक्षी, नितिन, सुनील, अंशुल, पूजा कुमारी, अल्पना, अदिति, विकेश, वर्तिका, श्वेता कुमारी, सोनम, सभी को समझ में आया? वेरी गुड। अब सबके स्माइली फेस चाहिए मेरे को, हर बार हंसता खेलता चेहरा चाहिए, ज्यादा से ज्यादा बच्चे बिल्कुल हंसते खिलखिलाते हुए देखने चाहिए। किसी की परेशानी मैं नहीं देख सकती हूँ, बिल्कुल आपकी हर परेशानी का हल करना मेरा ही काम है। बिल्कुल फिजिक्स के समस-, संबंधित समस्याएं, परीक्षा के संबंधित समस्याएं, तो इसके लिए बिल्कुल आप लोगों को बने रहना है। पीडीएफ मिलेगा आपको टेलीग्राम चैनल पे, रेगुलर मैं भेज रही हूँ टेलीग्राम चैनल पे, और साथ ही साथ पीडीएफ मैं आप लोगों को शेयर कर रही हूँ। आ, मेरे अपने जो Doubtnut का, Doubtnut में आप लोगों को इला क्रांति मैम मिलेगा टीचर सेक्शन में, तो वहां पर जो मेरा स्टडी ग्रुप है तो वहां पर भी शेयर करती हूँ, तो वहां पर भी आप लोग मेरे को जो है सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप लोगों को क्लास की नोटिफिकेशन और क्लास की पीडीएफ वहां पर मिल जाएगी, ठीक है। अब तीसरे नियम की बात करें तो बिल्कुल केंद्र से होकर जब आती है तो वापस भी कहां से जाएगी, केंद्र से होकर के ही जाएगी। सेम चीज यहां पर उत्तल दर्पण के केस में भी होगा, केंद्र से होकर के आएगी तो केंद्र से होकर के वापस जाएगी। और इसी तरीके से जो है ये तो हो गया तीसरा नियम, ठीक है, ये हो गया तीसरा नियम। और यहाँ पर चौथा नियम क्या कहता है कि यहाँ पर अगर आ, क्या आ, ये जो है ध्रुव पर अगर आए, बिल्कुल ध्रुव पर आपतित होगी तो परावर्तन के नियम का पालन करते हुए आ, आपतन कोण और परावर्तन कोण यहाँ पर बराबर होगा और जैसे आएगी वैसे ही उतने ही कोण के साथ वापस चली जाएगी। सेम चीज यहाँ पर आपके उत्तल दर्पण के लिए भी होगा, ठीक है। तो बहुत ही चार आसान नियम है, सारा कुछ टेंथ का सिलेबस पढ़ा हुआ है तो हम इसको बहुत ही आसानी ढंग से समझ जाएंगे, बिल्कुल लोड लेने की बात नहीं है। और ये जो नियम है इन्हीं के नियम के आधार पर हम लोगों का अवतल और उत्तल का जो किरण आरेख है वो बिल्कुल बनेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो, ये चीज तो हम लोगों ने वैसे देख लिया है, ये मेजरमेंट इसलिए जरूरी है क्योंकि हम लोगों को आगे चीजें समझनी है, ठीक है। ध्रुव, मुख्य फोकस, और वक्रता केंद्र, बिल्कुल इसी पर आधारित है सारा कुछ, ठीक है। तो पहला हम जो है यहाँ पर अवतल दर्पण के लिए ले रहे हैं, पहला अवतल दर्पण का केस फोकस बिंदु से अगर ध्रुव के बीच। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को वो एक रील दिखाया था, राइट, एक रील दिखाया था जहां पर बहुत ही आसानी से आप लोगों को समझ में आ गया होगा। पहले जो है यहां पर था, यहां से पास आता हुआ वो यहां पर गया था, ठीक है, बिल्कुल। तो हम शुरू करते हैं यहां पर, ये फोकस और ध्रुव के बीच में अगर हम यहां पर किसको खड़ा करा देते हैं, किसको खड़ा कराएं, यहां पर हम किसको खड़ा कराएं, कृष्ण को। चलो कृष्ण को खड़ा कराते हैं। तो यहां पर हमारा कृष्ण खड़ा हुआ है। कौन खड़ा हुआ है? कृष्ण खड़ा हुआ है यहां पर। और कृष्ण जब यहां पर बिल्कुल दर्पण के नजदीक खड़ा हुआ था तो इसका प्रतिबिंब बड़ा सा बन रहा था कृष्ण का। कैसा बन रहा है? सीधा, और सीधा बन रहा है मतलब जो सीधा दिखता है वो सीधा होता नहीं, आभास होता है, ठीक है। तो ये कैसा प्रतिबिंब है? आभासी। और ये तो क्लियर है कि दर्पण के पीछे बन रहा है और वस्तु से बड़ा बन रहा है। क्या? दर्पण के पीछे और वस्तु से बड़ा। तो लिख सकते हो दर्पण के पीछे और वस्तु से बड़ा। तो बिल्कुल यही सारी चीजें आप लोगों को एक टेबल में लिख करके मैं दूंगी आखिरी में कि प्रतिबिंब का आकार क्या है, प्रतिबिंब की स्थिति कहाँ है, दर्पण के पीछे है कि सामने है, छोटा है कि बड़ा है, सीधा है कि उल्टा है, वास्तविक है कि आभासी। ये चार चीजें आप लोगों को लिखनी होगी। क्लियर है सभी को? ये चार चीजें आप लोगों को लिखनी होगी और बिल्कुल इसी तरीके से आगे हम लोग देखते जाएंगे। और इसका सबसे सही उदाहरण भी मैंने आप लोगों को प्रैक्टिकल एग्जाम्पल यहां पर दिखाया है कि जो दांत के डॉक्टर है ना, हमारे छोटे छोटे दांतों को बड़ी करके देखने के लिए बिल्कुल जो है इसी तरह से इस्तेमाल करते हैं। दांत के बहुत पास, मतलब ये समझ जाओ कि आपका दांत है और ये जो है बिल्कुल अवतल दर्पण, इसी अवतल दर्पण का इस्तेमाल होता है। तो क्या किसी ने कभी सोचा था कि दांत का डॉक्टर अवतल दर्पण कौन से दर्पण का इस्तेमाल करता है? सोचा था क्या कभी किसी ने? नहीं सोचा था तो कोई बात नहीं, वैसे तो दसवीं का है, पर बिल्कुल आप लोगों को यहां पर क्लियर हो गया होगा। क्लियर है कि नहीं? सभी को समझ में आ रहा है कि नहीं? सारा कुछ पढ़ा हुआ है, बहुत ही आसान है बिल्कुल। अभी हम ध्रुव और फोकस के बीच में थे, अब हम जो है फर्स्ट पोजीशन से यहाँ पर सेकंड पोजीशन पे आ गए। फोकस पर जब अब यहाँ पर आए तो परावर्तन के पश्चात यहाँ पर जो किरणें हैं बिल्कुल समानांतर जा रही है, तो ये कहीं पर भी जाकर के नहीं मिलेगी और अपना प्रतिबिंब कहां पर बनाएंगी? अनंत पर प्रतिबिंब बनाएगी। तो जो गाड़ी का हेडलाइट होता है, गाड़ी का हेडलाइट इसका बहुत ही सही एग्जाम्पल है। यहां पर जो है अवतल दर्पण का इस्तेमाल किया जाता है और बिल्कुल किरणें निकलती है, प्रकाश की किरणें सीधी सीधी आगे बढ़ती है और आगे बढ़ करके ये बिल्कुल जो है अनंत तक जाती है, दूर तक, ठीक है। तो ये हमारा सेकंड केस हो गया। थर्ड केस देखो, पहला केस था यहां पर, दूसरा केस फोकस पर, अब आ गए हम तीसरे केस में, तो थोड़ा आगे बढ़ गए और यहां पर जो प्रतिबिंब है अनंत पर ना जाकर के कैसा बन रहा है, यहां पर प्रतिबिंब आप लोग देख पा रहे हो, उल्टा उल्टा, उल्टा मतलब कि वास्तविक, ठीक है, उल्टा और वास्तविक जोड़ीदार है, ये दोनों हमेशा एक साथ रहेंगे। जो सीधा दिखता है वो आभासी होता है, जो उल्टा दिखता है वो वास्तविक होता है, ठीक है। और यहाँ पर वस्तु से बड़ा बन रहा है, कैसा बन रहा है? वस्तु से बड़ा, वस्तु से बड़ा और दर्पण के सामने बन रहा है। कहां पर बन रहा है? चौथा पॉइंट, दर्पण के सामने बन रहा है। अब अगले पोजीशन में हम लोगों को क्या, ए वन टू थ्री और फोर, अगला पोजीशन हमारा होगा वक्रता केंद्र पर। तो हम अपने अगले पोजीशन पे आ जाते हैं कि जब हम यहाँ पर कृष्ण को, जब हम यहाँ पर कृष्ण को वक्रता केंद्र पर जब हम खड़े करा रहे हैं तो यहाँ पर अवतल दर्पण के लिए इसका प्रतिबिंब वस्तु के बराबर, उल्टा मतलब कि वास्तविक और बिल्कुल दर्पण के सामने बन रहा है प्रतिबिंब। क्लियर है सभी को? चार चीजें हम लोगों को लिखनी है, बहुत ही आसान है। और इस तरीके से जितनी भी किरण आरेख बना रहे हैं तो उसके लिए हमारे पास केवल दो किरणें काफी है, बिल्कुल केवल दो किरणें काफी है। देखो सिर्फ प्रकाश की दो किरण होता है ना, बिल्कुल हम कहते हैं कभी कि भाई इन शब्दों पर प्रकाश डालिए, मैम बिल्कुल बताइए, अगर हम किसी टॉपिक की बात करें तो प्रत्यावर्ती धारा पर जरा प्रकाश डालिए, तो बिल्कुल मैं यहाँ पर किरण प्रकाशिकी पर ही प्रकाश डाल रही हूं और इस तरह से आप लोगों को यहां पर अवतल दर्पण से प्रतिबिंब आप लोगों को दिखाई दे रहा है। पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा पोजीशन को क्रॉस करते हुए हम आ गए हैं पांचवें पोजीशन पर, जो वक्रता केंद्र के बिल्कुल आगे है। देखो अनंत वाला पोजीशन तो हम लोगों ने पहले ही पढ़ लिया था, ठीक है, तो वो हमारा छठा पोजीशन होगा जो बिल्कुल अनंत से यहाँ पर आएगा। तो फिलहाल हम पांचवें पोजीशन की बात कर लेते हैं यहाँ पर। तो जब पांचवें पोजीशन पे है तो वे भी बिल्कुल कैसे, देखो देख करके बता सकते हो आप बिल्कुल, अगर आप देख नहीं रहे हो ना तो अगर आपको परीक्षा में सवाल आता है तो वहां पर आप बना सकते हो बहुत ही आसानी से। उल्टा बन रहा है, छोटा बन रहा है, दर्पण के सामने बन रहा है, उल्टा मतलब कि वास्तविक बन रहा है। उसी तरीके से छठा केस हमारा हो जाएगा जो सबसे पहले हम लोगों ने मुख्य फोकस को समझने के लिए पढ़ा था, और उसका उदाहरण हो जाएगा ये आप लोगों का कि इस तरीके से जो आप लोगों के घरों में टाटा स्काई या फिर डिश टीवी जो लगा होता है वहां पर दूर से सिग्नल्स आते हैं और यहाँ पर फोकस पर इकट्ठे होते हैं। और ये तो बचपन की कहानी है कि फोकस को ठीक करने के लिए बिल्कुल नीचे से जो है आवाज लगाई जाती है कि गाइज आया कि नहीं, मतलब नीचे से जो है बिल्कुल बता बताया जाता है कि भाई सिग्नल नहीं आया, नहीं आया, ऊपर वाला पूछता है आया कि नहीं, आया कि नहीं। बिल्कुल वही कहानी, हर घर की कहानी, घर घर की कहानी, ये कहानी तो सबके घर में घटित होती ही होगी। तो छह केसेस हम लोगों ने पढ़ा और इन छह केसेस का आप लोगों को देखो बिल्कुल इस तरीके से ये चार्ट, क्या इस चार्ट को आप लोगों को याद करने की जरूरत है, यस या नो? इंद्रजीत जल्दी से बताओ, विपिन कोई दिक्कत है बताओ जल्दी से अगर कोई दिक्कत है तो। साक्षी, अल्पना, अदिति मैम एग्जाम में कृष्ण को भी बनाना है, हाँ बना देना, क्या दिक्कत है, कृष्ण को खड़े करा देना है कि नहीं। आ, मैम मेरा नेम क्यों छोड़ देती हो, कोई बात नहीं इंद्रजीत, अगली बार तुमको खड़े करा देंगे उत्तल लेंस जब हम पढ़ेंगे तो इस बार इंद्रजीत को, ठीक है। चलो हाँ बना दो भाई अदिति, कृष्ण को ही बना दो। स्माइलीज बिल्कुल अगर क्लियर है तो टेबल याद करने की जरूरत है क्या? याद नहीं करना पड़ना चाहिए, याद करने की जरूरत नहीं होनी चाहिए बिल्कुल। ये बहुत ही आसान सा टेबल है, ये बिल्कुल आप लोगों को बनना चाहिए। ये सारे एग्जाम्पल्स मैंने आप लोगों को ऑलरेडी दे दिया है, बिल्कुल हर एक एग्जाम्पल रियल लाइफ में क्या यूज है ये आप लोगों को बहुत ही अच्छे से क्लियर होना चाहिए। और इसी के रिलेटेड एक छोटा सा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम यहाँ पर कर लेते हैं। सवाल कैसे पूछा जाता है, देखो वैसे तो लेंस से ज्यादा सवाल आते हैं आप लोगों को, दर्पण से कम सवाल आते हैं, पर फिर भी हम लोगों को एक बार एटलीस्ट रिविजन तो करना ही होगा, राइट? यस या नो? एक बार रिविजन तो करना ही होगा जो हम लोगों ने दसवीं में पढ़ा है उसको, ठीक है। तो यहाँ पर किसी बिंब मतलब की वस्तु की बात हो रही है, किसी बिंब का अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब आभासी सीधा और बिंब से बड़ा पाया जाता है, ठीक है। आभासी सीधा मतलब कि वस्तु की सारी स्थिति, वस्तु की स्थिति कहां पर होगी, तो अवतल दर्पण, ठीक है भाई, अवतल दर्पण के लिए बोल रहा है। तो छह केसेस हम लोगों ने पढ़े हैं अवतल दर्पण के। तो आभासी सीधा और वस्तु से बड़ा कब बनेगा, तो हम लोगों ने देखा था कि जब यहां पर पास में था, पास में था आभासी और सीधा, तो दांत का डॉक्टर कौन सा दर्पण का इस्तेमाल कर रहा था, अवतल दर्पण का इस्तेमाल कर रहा था, वस्तु काफी ज्यादा पास में था और इसी केस में जो है यहां पर जब बन रहा था तो बिल्कुल इस तरह से आभासी और सीधा और बड़ा प्रतिबिंब बन रहा था। याद रखने की जरूरत नहीं है, सीधी सी बात है। यहां पर जब पास में था तो बड़ा प्रतिबिंब जैसे जैसे दूर जा रहा था तो वक्रता केंद्र पर आया तो सेम साइज का बना, और वक्रता केंद्र से बाहर आया तो क्या हो गया, वस्तु से छोटा बना। नहीं तो हर बार क्या बन रहा था, वस्तु से बड़ा ही बन रहा था, फिर वस्तु मतलब कि उसके बाद क्या बना, वस्तु से छोटा। तो बिल्कुल जो आप लोगों को रील मैंने दिखाया उस रील को आप लोगों को दिमाग में ध्यान में रखना है। और यहाँ पर जो वस्तु की पोजीशन हम लोगों को पूछा है तो ये वस्तु की पोजीशन कहां पर होगी, तो दर्पण के ध्रुव और मुख्य फोकस के बीच में। कहां पर, बिल्कुल यहां पर ध्रुव और ये फोकस बिंदु है और ये है हमारा ध्रुव, और ध्रुव और फोकस के बीच में जब यहाँ पर रखा होगा तब जाकर के हम लोगों को यहाँ पर प्रतिबिंब कैसा दिखाई देगा, बिल्कुल वस्तु से बड़ा। तो ये अगर आप लोग जो है उपयोग इसके याद रखोगे तो वहां पर भी इसको आप आसानी से समझ सकते हो। दांत का डॉक्टर इस्तेमाल करता है, कौन, दांत का डॉक्टर, ठीक है, छोटी चीज को बड़ा करके देखने के लिए। और बिल्कुल आप लोग जो है इसका इस्तेमाल दांत के डॉक्टर के मतलब कभी भी आप लोगों ने जरूर चेक कराने के लिए गए होंगे, बिल्कुल सही आंसर है। और आगे जब उत्तल दर्पण की बात करें तो उत्तल दर्पण के दो ही केस है, पर यहां पर इस बार कौन खड़ा है, हमारा इंद्रजीत खड़ा है। भाई इंद्रजीत नाम का मतलब क्या होता है, कोई बता सकता है क्या? इंद्रजीत का मतलब होता है जिसने इंद्र को भी जीत लिया हो, और इंद्र को जीता हुआ इंद्रजीत हमारा यहाँ पर अवतल दर्पण उत्तल दर्पण के सामने इसको हम लोगों ने खड़े कराया। और उत्तल दर्पण के सामने जब हमने इसको खड़े कराया तो हुआ क्या, बिल्कुल दर्पण के पीछे सीधा और बिल्कुल बहुत ही छोटा सा प्रतिबिंब बना। ये इसका बहुत ही आसान सा उपयोग है। गाड़ी में पीछे देखने के लिए जिस दर्पण का हम इस्तेमाल कर रहे थे वो बिल्कुल यही दर्पण था, उत्तल दर्पण, क्योंकि दूर की वस्तु हमको छोटी सी होकर दिखाई देती। ये सारी चीजें ना कॉमन सेंस है, इसमें कहीं पर भी कोई बहुत जो है लॉजिक नहीं है, बहुत ही आसान है। अगर थोड़ा सा भी आप विजुअलाइज करोगे, वो रील को अगर आप याद करोगे तो आपको आसानी से याद हो जाएगा। क्यों वर्तिका, ठीक बोल रही हूं कि नहीं? सोनम ठीक बोल रही हूं कि नहीं? और बिल्कुल ये केस दूर से आती हुई वस्तु के लिए तो आप लोगों ने पढ़ ही लिया है, और इसका सबसे सही शॉर्ट एग्जाम्पल दोनों का ही समझ सकते हो आप, क्योंकि दूर से अनंत से आता है, धीरे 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 पास आता है। जैसे कि यहां पर मान लो कि बाजू से कोई कार आ रही हो या फिर इस तरीके से कोई तीक्ष्ण मोड़ हो, ठीक है। तो वैसे तो गाड़ी तो सबने चलाई होगी, राइट, गाड़ी तो सबने चलाई होगी, दूर से आती हुई ट्रक को आपने बाजू से देखा होगा, बिल्कुल उसी तरीके से आप जो है left right left right side हट गए होगे, है कि नहीं? बिल्कुल। तो उसी तरीके से जो है आप दूर की वस्तु जैसे जैसे पास आती जाएगी वैसी वैसे हम लोगों को क्या दिखाई देती जाएगी। पहले तो छोटी सी बिंदु रूप में दिखाई दे रही थी, फिर उसके बाद जैसे ही पास आई तो यहाँ पर इस तरीके से दिखाई दी। तो ये याद करने वाली चीज नहीं है, ये सिर्फ समझने वाली चीज है। एंड I hope कि आप लोगों को सारी चीजें समझ में आ गई होगी। और ये उत्तल दर्पण का केस ऐसा है, उत्तल दर्पण का केस ऐसा है कि इसके दोनों ही केस में आप लोगों को आभासी और सीधा मिल रहा है। क्या मिल रहा है? इसके दोनों ही केस में आप लोगों को आभासी और सीधा प्रतिबिंब मिल रहा है, ठीक है, ओके, चलो वेरी गुड। तो आप लोग देख सकते हो ये सारे उपयोग आप लोगों को दिखाए गए हैं, सभी को पहचानना है और कमेंट में लिख करके आप लोगों को सभी को बताना है। नीचे कमेंट पूरा भर जाना चाहिए। यहां पर जो चित्र है, चलो मैं इसको नंबरिंग कर देती हूं, वन टू थ्री फोर फाइव और ये सिक्स एंड सेवन। तो ये जो सेवन पिक्चर्स मैंने आप लोगों के लिए यहां पर लेकर के आई है, सभी बच्चे कमेंट बॉक्स में इस वीडियो लिंक के नीचे जो कमेंट बॉक्स है वहां पर सभी बच्चे इन सातों सवाल का आंसर देंगे। सबके कमेंट्स मैं चेक करूंगी। क्वेश्चन पे फोकस करो। क्वेश्चन, एक सुदूर लंबी ऊंची मीनार, मीनार है एक बड़ी लंबी, मान लो कि लंबी कुतुब मीनार है, मान लेते हैं कि कुतुब मीनार है, बिल्कुल दिल्ली का कुतुब मीनार ही हमने यहाँ पर बना दिया। इसकी संपूर्ण लंबाई का हमको क्या करना है, अवलोकन करना है। तो इसके लिए हम लोगों को क्या कर, किस, कौन से दर्पण का हम उपयोग कर सकते हैं, कौन से दर्पण का उपयोग कर सकते हैं, उत्तल, अवतल, समतल, उत्तल लेंस, ठीक है। तो लेंस तो आएगा नहीं, तीन दर्पण है तो तीन दर्पण में से कोई एक ही आंसर आएगा। कौन बताएगा इसका आंसर? सबसे पहले विकास का आंसर आया है बी, लक्ष्मी का आंसर आया है सी। तो भाई नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, अभी तक के किसी ने भी सही आंसर नहीं दिया। तो बिल्कुल विकास और लक्ष्मी ने सबसे पहले आंसर किया जरूर है।
प्रिंसी तिवारी, बेटा आपका भी आंसर गलत है। और यहाँ पर आप लोग खुद देखो ना, आ, मतलब कि जैसे कि हम लोग गाड़ी के साइड में रियर व्यू मिरर देखने के लिए, मान लो कि मीनार समझो बहुत ही बड़ा है, बहुत ही बड़ा है, तो हम लोग अवतल दर्पण का इस्तेमाल कब करते हैं? अवतल दर्पण का इस्तेमाल जैसे कि दांत का डॉक्टर करता है तो छोटी चीज को बड़ा करके देखने के लिए, ठीक है, पर बड़ी सी चीज है उसको छोटे रूप में देखने के लिए हम हमेशा किसका इस्तेमाल कर रहे थे? अभी तक किसी का भी आंसर नहीं आया बेटा। हाँ, लक्ष्मी प्रजापति, अब बेटा आपका आंसर सही आया है। आंचल दीपक, आंचल दीपक, सं, आ, संजीव, संजीव की सर्वजीत, बेटा आपका नाम थोड़ा कंफ्यूजन है बट कोई बात नहीं, संजीव भी बोल लेती हूँ मैं, संजीव का आंसर सही है बिल्कुल। अब सही आंसर आ रहे हैं, first option is the correct option बेटा। रोहित कुमार बिल्कुल सही आंसर बताया, बिल्कुल सही, first option is the correct option, सभी एग्री करते हो? हेलो बेटा ब्रजेश कैसे हो? बिल्कुल श्वेता कुमारी आपका भी आंसर सही है। शगुन गुर्जर गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग, हाँ वेरी गुड। अब बहुत सारे बच्चों के आंसर लगातार आ रहे हैं, कमेंट्स आगे बढ़ते जा रहे हैं और मैं बिल्कुल सबके आंसर देख पा रही हूँ। शिवम और बहुत सारे बच्चे, गाइस अगर नाम ना ले पाऊँ तो बिल्कुल गुस्सा मत होना क्योंकि आप लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं, मुझे बहुत खुशी हो रही है, लगातार कमेंट्स आ रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। और बिल्कुल ये जो है उत्तल दर्पण आएगा, कैसे आएगा ये मैं आप लोगों को थोड़ा समझा देती हूँ। जैसे कि यहाँ पर जैसे बड़ी सी वस्तु है तो हम लोग क्या कर रहे थे, साइड के जो पीछे के बहुत बड़ी बड़ी चीजें जैसे ट्रक वगैरह को देखने के लिए हम क्या कर रहे थे, उत्तल दर्पण का इस्तेमाल कर रहे थे रियर व्यू मिरर की तरह। इसके अलावा कल ही मैंने आप लोगों को एक पिक्चर दिखाई थी जहां पर एक घर जो है दरवाजे का मतलब कि पिक्चर दिखाई दे रहा था आप लोगों को, बड़ी चीजें जो है छोटी होकर के दिखाई दे रही थी। तो इस तरीके से बड़ी चीजों को बिल्कुल जो है छोटे से देखने के लिए हम क्या करते हैं, उत्तल दर्पण का इस्तेमाल करते हैं। तो मेरे ख्याल से अगर आ, समझ में आ गया तो बहुत अच्छी बात है, बट नहीं आया तो आप लोगों को सेल्फ स्टडी की बहुत ज्यादा जरूरत है क्योंकि सारी चीज मैंने इसके पहले वाले लेक्चर में बता दिया है। चलो सेकंड क्वेश्चन पे हम आते हैं। सेकंड एमसीक्यू में क्या पूछ रहा है कि किसी वस्तु को अवतल दर्पण के सामने उसकी वक्रता, अवतल दर्पण के सामने उसकी वक्रता और फोकस के बीच एक बिंदु पर रखा जाता है तो इसकी छवि कहां पर बनेगी? वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में यहां पर कहीं पर रखा जा रहा है तो इसकी छवि कहां पर बनेगी आपको बताना है। फोकस और वक्रता केंद्र के बीच एक बिंदु पर, सेकंड ऑप्शन है वक्रता केंद्र पर, थर्ड ऑप्शन है वक्रता के केंद्र से परे एक बिंदु पर, फोर्थ ऑप्शन है फोकस पर। तो जल्दी से आंसर बताएंगे। एंड आई होप सुनैना बेटा, ओम प्रकाश, इस बार आप आंसर गलत नहीं बताओगे। लक्ष्मी मैम अभी टेंथ का ही टॉपिक चल रहा है क्या? बिल्कुल टेंथ के टॉपिक से हम आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि आज हम पढ़ेंगे ना तो हम दर्पण सूत्र के बारे में पढ़ने वाले हैं जिसका डेरिवेशन हम लोगों को करना है जो कि टेंथ में नहीं है। आवर्धन का भी डेरिवेशन टेंथ में नहीं है और इसके रिलेटेड आप लोगों के एग्जाम में न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आते ही आते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल आंसर कहाँ आएगा? वक्रता यहाँ, बिल्कुल यहाँ कहीं बनेगा, आई थिंक यहाँ कहीं बनेगा। तो ये क्या होगा? वक्रता केंद्र से परे एक बिंदु पर। क्या थर्ड ऑप्शन करेक्ट है? क्या थर्ड ऑप्शन करेक्ट है? If I am not wrong third option is correct answer.
ऑब्वियस ही बात है, क्योंकि देखो जब हम यहां बना रहे होते हैं तो बिल्कुल इधर बनता है, है कि नहीं? जब ये अंदर, जब यहां पर था तो इधर बन रहा था, तो बिल्कुल इस तरह से बनेगा। I think, I hope कि ये करेक्ट आंसर हो, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या क्या पूछ रहा है कि अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या 30 सेंटीमीटर है। क्या है? अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या 3 सेंटीमीटर है और 30 सेंटीमीटर है, सॉरी। कार्टेशियन चिन्ह प्रथा के अनुसार, मतलब कि जो हम लोगों ने चिन्ह परिपाटी देखा था, इसके अनुसार अगर हम लोगों को फोकस दूरी के रूप में इसको व्यक्त करना हुआ तो इसकी फोकस दूरी के रूप में हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं? ये तो बहुत ही आसान है, इसमें तो कोई कंफ्यूजन ही नहीं है, ये तो बहुत ही आसान है। क्यों भाई? आ, रतनलाल, दीपक, अलका, गुड इवनिंग बेटा, अदिति, ओहो घूम रही हो अदिति, कोई बात नहीं, अच्छा अच्छा लग रहा है आपको क्लास में फिर भी देख करके। इंद्रजीत, शिवानी, श्वेता, जल्दी से बताएंगे आंसर। तो बहुत सारे बच्चों के आंसर आने शुरू हो गए हैं। तो सबसे पहले किसका आंसर आया है? रॉबिन का, यश, अंजलि कुमारी, सूर्या, इंद्रजीत, क्या आएगा आंसर? ऑब्वियसली यार ये क्या आएगा? ये आएगा आप लोगों का माइनस पंद्रह सेंटीमीटर। माइनस पंद्रह सेंटीमीटर क्यों आएगा? क्योंकि आप लोगों को यहाँ पर प्रश्न में बोला है चिन्ह परिपाटी के अनुसार आप लोगों को बताना है। कैसे बताना है आप लोगों को? चिन्ह परिपाटी के अनुसार बताना है, ठीक है। तो चिन्ह परिपाटी के अनुसार अगर हम किसकी बात करें, अवतल दर्पण की बात करें, तो अवतल दर्पण का जो फोकस दूरी है, ये वक्रता केंद्र, ये फोकस दूरी, तो ये बाएं साइड हो जाएगा, बाएं साइड हो जाएगा, तो ये तीस बटे दो, तीस बटे दो, ये फोकस दूरी पंद्रह तो हो जाएगी, पर ये होगी क्या, माइनस पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है। तो I think D option तो बहुत ही कम बच्चों का आया था, मोस्टली बच्चों ने जो है सेकंड ऑप्शन बताया था मुझे, ठीक है। तो यहां पर भी आप लोगों का आंसर गलत है। अब जाकर के अन्नपूर्णा, आकांक्षा, लक्ष्मी, ओम प्रकाश, अब बच्चों का आंसर डी आना शुरू हुआ है। तो बिल्कुल इसी तरीके से ध्यान रखेंगे और काफी ज्यादा मजा आया, उम्मीद करती हूँ आप सभी बच्चों को मजा आया होगा। अगर अगर मजा आया तो जल्दी से सब सब थम्स अप दिखा देंगे, बहुत ही बड़ी सी स्माइलीज के साथ कमेंट्स को भर डालेंगे अगर आप लोगों को मजा आया तो। और एटलीस्ट आप लोगों को यह भी समझ में आ गया होगा कि सेल्फ स्टडी करना बहुत ज्यादा जरूरी है। क्या सेल्फ स्टडी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्लास के बाद हमको खुद से बहुत ज्यादा पढ़ने की बहुत ही ज्यादा जरूरत है, और माइनस के कारण गलत हो गया तो क्या हुआ, पर ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो बिल्कुल ध्यान रखेंगे इन सभी बातों का। और आज का टॉपिक हम शुरू करते हैं, जिसमें आज हम पढ़ने वाले हैं गोलीय दर्पण में वक्रता त्रिज्या और फोकस दूरी के बीच में संबंध। इसका मतलब जो न्यूमेरिकल अभी अभी हम लोगों ने किया है, इसको हम लोगों को क्या करना है, डेरिवेशन के माध्यम से प्रूफ करना है। ये डेरिवेशन बहुत ज्यादा पूछता नहीं है, इसीलिए जो है हम इसको क्विकली आगे बढ़ाएंगे, बहुत ही क्विकली आगे बढ़ाएंगे। आप लोग यहाँ पर डायग्राम में देख पा रहे हो, जब इस डेरिवेशन को हमको प्रूफ करना है तो यहाँ पर प्रकाश की एक किरण ए बी यहाँ पर आ रही है, ठीक है, ए बी किरण यहाँ पर आ रही है, जो कहां से होकर के जा रही है, बिल्कुल फोकस से होकर के, बिल्कुल नियमों का पालन करते हुए जा रही है। साक्षी गुज्जर, गुड इवनिंग बेटा।
बिल्कुल, और यहाँ पे जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ए बी है, ए बी है वो क्या है, बिल्कुल समानांतर है। किसके समानांतर है? यहाँ पर सीपी के समानांतर है। और यहाँ पर ये जो बीसी है वो बिल्कुल इन समानांतर रेखाओं को मिलाने वाली रेखा है, ठीक है। ये बीसी जो है वो कैसी है, इन समानांतर रेखाओं को मिलाने वाली रेखा है, ठीक है। अब इसके बाद आप लोग ये भी देख रहे हो कि यहाँ पर ये जो कोण है, आपतन कोण और परावर्तन कोण आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पर जो आपतन कोण है आई और ये जो है परावर्तन कोण, ठीक है, आपतन कोण आई और ये परावर्तन कोण, ठीक। तो ये आपस में तो दोनों बराबर ही होंगे, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पर जो है ये वाला कोण भी बिल्कुल आपतन कोण के बराबर होगा, क्योंकि एकांतर कोण के माध्यम से, ठीक है, और ये एकांतर कोण के माध्यम से बराबर होगा। तो जब हम लोगों को डेरिवेशन करना होगा यहाँ पर, ठीक, तो हम लोगों को आगे क्या करना होगा, क्या करना होगा, कोई बता सकता है क्या? हाँ बिल्कुल बेटा ब्रजेश, एफ बराबर एफ बराबर वक्रता त्रिज्या बटे दो हम लोगों को क्या करना है, प्रूफ करना है, ठीक है। वक्रता त्रिज्या बटे दो हम लोगों को प्रूफ करना है। तो यहाँ पर, यहाँ पर हम लोगों को देखना है कि जो बी एफ और एफ सी है, बी एफ कहां पर है हमारा, बी एफ और ये एफ सी, ठीक है, बी एफ और एफ सी, क्या ये बराबर होंगे, क्या ये बराबर होंगे, कोई बता सकता है क्या ये बराबर होंगे बी एफ और एफ सी? देखो मैंने क्या क्या बताया, मैंने आप लोगों को ये बताया आपतन कोण जो है परावर्तन कोण के बराबर होगा, मतलब कि यहाँ पर एंगल ए बी सी बराबर होगा किसके, एंगल कोण सी बी डी के, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ पर क्या होगा, कोण कोण ए बी सी बराबर होंगे किसके, कोण बी सी पी के। देखो बी सी पी के, ऐसा अगर मैं आप लोगों को लिख करके बताऊंगी ना तो बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजन होगा, तो बेहतर है कि इसको जो है हम लोग थोड़ा नॉर्मल तरीके से समझते हैं। क्या करते हैं, थोड़ा नॉर्मल तरीके से समझते हैं। इस तरीके से आप लोगों को बुक में भी लिखा हुआ मिलेगा, पर ये बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लेक्सिटी आपके दिमाग में क्रिएट करेगा। एग्री करते हो कि नहीं मेरी बात से? सभी बच्चे कमेंट करके बताएंगे। अगर इस तरीके से हम लोग लिख के पढ़ेंगे ना तो बिल्कुल बहुत ही दिमाग जो है ना घूम जाएगा। तो बेहतर है कि मैं यहाँ पर आप लोगों को बहुत ही आसान तरीके से इस कॉन्सेप्ट को समझाऊंगी, तो आप लोगों को सिर्फ मैं क्या बोल रही हूं और कहां पर मैं आप लोगों को दिखा रही हूं उस चीज को आप लोगों को फोकस करना है, ठीक है। शुरुआत से मैं आप लोगों को बता रही हूं कि यहां पर जो प्रकाश की किरण आ रही है वो मुख्य अक्ष के समानांतर आ रही है, तो ये दोनों लाइंस कैसी हो गई, समानांतर हो गई, ए बी और ये सी और ये पी। अब इन दो समानांतर जो लाइन है उसको कौन मिला रहा है, यहाँ पर बी सी जो लाइन है ये जो है इन दोनों समानांतर रेखाओं को मिला रही है, ठीक है। अब यहाँ पर आपतन कोण और परावर्तन कोण, जाहिर सी बात है परावर्तन के नियम का पालन करेगा ही, और यहाँ पर ये जो आपतन कोण है ये बिल्कुल एकांतर कोण के कारण यहाँ पर भी ये दोनों कोण क्या होंगे, बराबर होंगे, ठीक है। तो क्योंकि ये सारे कोण यहाँ पर बराबर है, इस वजह से इस वजह से जो ये वाली दूरी है बी एफ और सी एफ, ठीक है, ये वाली जो दूरी है बी एफ और सी एफ, ये दोनों दूरी भी क्या होंगे, आपस में बराबर होंगे। तो ये हो जाएगा क्या, बी एफ बराबर सी एफ हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बी एफ बराबर सी एफ हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद क्या कुछ और भी बराबर हो पा रहा है? हाँ बिल्कुल हो रहा है। यहाँ पर क्या पी एफ, ये जो पी एफ है ये वाला, ठीक है, ये यहाँ पर ये जो पी एफ है और ये जो सी एफ है, ये बिल्कुल ये भी एक दूसरे को क्या कर रहा है, समद्विभाजित कर रहा है, दो बराबर भागों में बांट रहा है। इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, पी एफ बराबर सी एफ हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा? होगा। देखो डेरिवेशन थोड़ा सा बोरिंग फील कराता है, बट इला मैम है आपके साथ, आपको बोरिंग फील कराने नहीं देगी। बहुत ही आसान तरीके से एकदम चुटकियों में ये डेरिवेशन खत्म हो जाएगा। बुक में पढ़ोगे तो एकदम क्लियरली समझ में आ जाएगा, ठीक है। स्कूल में भी मन नहीं लगता, बिल्कुल कोई बात नहीं, स्कूल में मन नहीं लगता तो इला मैम की क्लास में तो मन लगता है ना, बिल्कुल मन लगा कर रखो और बिल्कुल लगा रहेगा आप लोगों का मन, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोगों को करना क्या है, यहाँ पर अगर आप जो है यहाँ पर क्या करोगे, जोड़ना है आपको, किसको किसको जोड़ोगे, जैसे कि ये आप लोगों का एक समीकरण है मान लो, ये आप लोगों का क्या है, दूसरा समीकरण, एक समीकरण और ये यहाँ पे दूसरा समीकरण, ठीक है। तो यहाँ पर, यहाँ पर क्या कर सकते हो आप लोग, यहाँ पर आप लोग जो है इस पीएफ को और इस सीएफ को जोड़ सकते हो, पीएफ प्लस सीएफ जोड़ सकते हो, पीएफ प्लस सीएफ आप जोड़ सकते हो। और आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो क्योंकि पीएफ और सीएफ आपस में बराबर भी हैं, ठीक है, क्योंकि एक को दो, मतलब यहाँ पर ये वाली जो लाइन है बिल्कुल दो बराबर भागों में बट रही है। तो यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं, इस सीएफ की जगह पीएफ भी लिख सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, पीएफ प्लस पीएफ, ये हो जाएगा क्या, टू पीएफ हो जाएगा। क्या हो जाएगा ये, बिल्कुल टू पीएफ हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा, सभी बच्चे एग्री करते हैं, होगा, यस और नो, वेरी गुड, ठीक है। अब यहां पर ये देखो, जैसे कि ये जो, ये दोनों दो, इन दोनों को जब हम लोग जोड़ रहे हैं, ठीक है, तो इन दोनों को जब हम जोड़ रहे हैं, ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा, तो इन दोनों को मिला के क्या होगा, पीसी होगा, होगा इन दोनों को मिला के पीसी। तो मैं इन, इनके जगह में क्या कर रही हूँ, पीसी रख रही हूँ, इनके जगह में क्या कर रही हूँ, पीसी रख रही हूँ। और यहां से जो है इस दो को पक्षांतर करूंगी तो पीएफ बराबर क्या हो जाएगा, पीसी बटे दो, पीसी बटे दो। और ये पीसी कुछ नहीं है, ये पीसी कुछ नहीं है बल्कि आर है, तो ये क्या हो जाएगा, आर बटे दो। और यहाँ पर ये पीएफ क्या है, ये जो है बिल्कुल फोकस दूरी है। तो यहाँ से जो है हमारा बिल्कुल प्रूफ हो जाता है कि जो वक्रता त्रिज्या है वो क्या होती है, फोकस दूरी की दो गुनी होती है। तो बिल्कुल बहुत ही आसान सा है, कुछ भी नहीं रखा है, थोड़ा सा बुक पढ़ लेना क्लास खत्म होने के बाद। जल्दी से हम दर्पण सूत्र की तरफ आगे बढ़ते हैं क्योंकि दर्पण सूत्र हमारा ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चाहो तो स्क्रीनशॉट लो, जल्दी से हम दर्पण सूत्र की तरफ आगे बढ़ेंगे, ठीक है। बिल्कुल सुमित बेटा क्लियर है, क्या दिक्कत है बताओ कमेंट करके अगर कोई दिक्कत है तो, क्योंकि बहुत ही आसान है, मैं दो बार तीन बार बोल के सुनाई हूं, है ना, बोल के बताई हूं आप लोगों को। लक्ष्मी प्रजापत बेटा क्लियर है, अंशुल, सबीरा, हाँ बिल्कुल, ब्रजेश को क्लियर है, भूमि को भी क्लियर है, वेरी गुड बेटा, लक्ष्मी को भी क्लियर है, अदिति को भी क्लियर है, बहुत अच्छी बात है। देखो बिल्कुल हम लोगों को ना इस चैप्टर को बहुत आसान बनाना है, हम मिलकर के बनाएंगे आसान। ये डेरिवेशन अगर आपको मैं बहुत ही बोरिंग तरीके से बताऊंगी तो आपके लिए बहुत ही डिफिकल्ट हो जाएगा, पर एक बार आप यहाँ पर बिल्कुल एकदम आसान भाषा में सुनो और फिर जाकर के बुक, अ, सेल्फ स्टडी करो तो डेफिनेटली आप लोगों को जो है बहुत ही ज्यादा आसान लगेगा, ठीक है। ये तो हो गया हमारा। इसके बाद हम दर्पण सूत्र पे यहां पर फोकस करेंगे, ठीक है। तो दर्पण सूत्र का जो हम लोगों को डेरिवेशन करना है तो हमको ये चीज प्रूफ करना है दर्पण सूत्र के लिए। कक्षा दसवीं में आप लोगों को सीधा सीधा दर्पण सूत्र बता दिया गया था, डेरिवेशन करोगे आप बारहवीं में। अब भाई बारहवीं पहुंच गए हो तो कुछ तो महंगा पड़ेगा ना आपको, कुछ तो करना पड़ेगा, है कि नहीं उज्जवल, दीपक, अंशुल, आ, पायल, सही बोल रही हूँ कि नहीं? बिल्कुल। तो डेरिवेशन आपको करना है। तो ये जो इमेज है आप लोग देख पा रहे हो, यहां पर अवतल दर्पण का, अवतल दर्पण का ये केस लिया गया है जहां पर वक्रता केंद्र के पहले कोई वस्तु रखी हुई है, ठीक है। वक्रता केंद्र के पहले वस्तु रखी हुई है और जब यहाँ पर वस्तु इस तरीके से रखी है तो ये, अ, जो किरण आरेख है ये तो आप लोग बना ही सकते हो। अगर चाहो तो मैं आप लोगों को एकदम क्विकली बना करके भी दिखा देती हूँ, बिल्कुल। और ये तो टेंथ की बात है, बहुत ही आसान है, आप लोगों को एकदम क्लियर हो जाएगा। वक्रता केंद्र पर वस्तु रखी हुई है, ये किरण यहाँ से आ रही है, एक किरण, और एक किरण आ रही है, तो ये जो मुख्य अक्ष के समानांतर आ रही है ये कहाँ से होकर के जाएगी, बिल्कुल फोकस से होकर के जाएगी, ठीक है। और जो यहाँ पर जो यहाँ इधर आ रही है, यहाँ पर ध्रुव में आ रही है, कहाँ पे आ रही है, ध्रुव पर आ रही है, तो बिल्कुल ये जो है आपतन कोण बराबर परावर्तन कोण के साथ क्या हो जाएगी, आई बराबर आर के साथ यहाँ पर परावर्तित हो जाएगी। तो यहाँ कहीं पर जो है आप लोगों को क्या बनेगा, प्रतिबिंब बनेगा, ए डैश बी डैश यहाँ पर प्रतिबिंब बनेगा। और ये प्रतिबिंब किसके बीच में बन रहा है, वक्रता केंद्र और फोकस दूरी के बीच में, फोकस बिंदु के बीच में, वक्रता केंद्र और मुख्य फोकस के बीच में बन रहा है, ठीक है। पूजा, पंकज, ज्योति, उज्जवल, सभी बच्चे गाइस आप लोगों को बिल्कुल शुरू से लेकर के आखिरी तक बने रहना है। अच्छा एक बात बताओ, क्या आप लोग इस टॉपिक को खुद से पढ़ोगे तो समझ में आएगा? यस या नो, जल्दी से बताओ। नहीं आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा, बिल्कुल आप लोगों को कुछ समझ में ही नहीं आएगा। इसके लिए आप लोगों को क्लास में बने रहना है शुरू से लेकर आखिरी तक, बहुत ही ध्यान से आप लोगों को सुनना है। सुनेंगे सभी बच्चे? यस या नो, जल्दी से बताएंगे। सुनेंगे सभी बच्चे? मैम इतना अच्छा तो स्कूल में भी नहीं पढ़ाते। बिल्कुल यही बोल रही हूँ बेटा, इतना अच्छा तो आपको स्कूल में भी नहीं पढ़ाते। हम पूरी जान लगा देते हैं अपने बच्चों को आगे बढ़ाने के लिए, क्या पूरी जान लगा देते हैं अपने बच्चों को आगे बढ़ाने के लिए। तो बस मैं भी आप लोगों से इतना ही कहना चाहूंगी कि जितना मेहनत हम आपको आगे बढ़ाने के लिए कर रहे हैं, उतना ही लगन आपको मैम क्या बता रही है इस बात को सुनने में अगर आपकी लगन होगी ना, मैं गारंटी दे रही हूं आपको कोई 95% से ऊपर मार्क्स लाने से नहीं रोक सकता, कोई नहीं रोक सकता आपको। बिल्कुल हम आपके साथ खड़े हुए हैं। आपको क्या करना है, ध्यान से शुरू से लेकर आखिरी तक लेक्चर को सुनना है, कहीं नहीं जाना है।
कंसिस्टेंटली बने रहना है, नोट करते जाना है लगातार, प्रॉपर अच्छे से आप लोगों को नोट करते जाना है। डायग्राम मैंने आप लोगों को बना के बिल्कुल दिखा दिया। इस चीज को अगर हमको प्रूफ करना है तो इस चीज को प्रूफ करने के लिए हमको क्या करना होगा, तो इसके लिए आगे मैं आप लोगों को बताती हूँ। ध्यान से देखना, ध्यान से देखना। आप लोगों को एक यहाँ पर जो है ये जो है हमारा वस्तु है, ये हमारा वस्तु और ये हमारा क्या है, प्रतिबिंब। इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में आप लोगों को दो त्रिभुज दिखाई दे रहे हैं। कौन कौन सा त्रिभुज? एक त्रिभुज है ए बी सी और दूसरा त्रिभुज क्या है, दूसरा त्रिभुज है A dash B dash C. एकदम आसान से बताऊंगी तो इसके लिए आपको सुनना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? सुनना पड़ेगा बहुत आसान तरीके से। अब यहां पर देखो दूसरा त्रिभुज कहां पर बन रहा है, जैसे कि यहां पर बन रहा था, ठीक वैसे ही एक त्रिभुज जो है इधर बन रहा है, ठीक है, दो त्रिभुज इधर बन रहे हैं। तो कौन कौन सा त्रिभुज बन रहा है यहां पर आप लोग देखो, आसानी से अगर देखोगे तो एक है त्रिभुज एम पी एफ और दूसरा त्रिभुज कौन सा है, दूसरा त्रिभुज है A dash B dash F, ठीक है। तो इन दो, इन चार त्रिभुज में ही आपको खेलना है और आपको दर्पण सूत्र एकदम क्लियर हो जाएगा। इन चार त्रिभुज में ही आप लोगों को खेलना है। पहले जो दो त्रिभुज है, पहले हम इन दो त्रिभुज की बात करेंगे, फिर हम इन दो त्रिभुज की बात करेंगे। क्लियर है? पहले हम इन दो त्रिभुज की, फिर अगेन हम इन दो त्रिभुज की। बिल्कुल यस बेटा, यस पंकज, उज्जवल, बिल्कुल ध्यान से सुनो, आपको ट्वेंटी, नाइन्टी फाइव परसेंट से ऊपर नंबर लाना है, ध्यान से सुनना है। और ये दर्पण सूत्र का जो डेरिवेशन है सब बच्चों को टफ लगता है, और आप अगर ये पांच मिनट सुन लिए ना ध्यान से इस डेरिवेशन को, तो बिल्कुल ये हमेशा के लिए आपको आसान हो जाएगा। भूल के दिखा दो, मैं चैलेंज करती हूं आपको, भूल के बताओ मेरे को, आप भूल नहीं पाओगे कभी, ठीक है, बिल्कुल आप भूल नहीं पाओगे, ठीक। अब इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद यहां पर हम लोग जो है ये दो त्रिभुज पहले लेंगे, ठीक है। इन दो त्रिभुज में हम लोगों को क्या देखना है, देखो ध्यान से, यहां पर ये जो ए बी है वस्तु, और बटे में क्या लिखेंगे, वस्तु का प्रतिबिंब, इसको और इसको लिए हम लोगों ने, ठीक है, ये इसको और इसको। फिर उसके बाद हम यहाँ पर क्षैतिज वाली लाइन का लेंगे। क्षैतिज वाली लाइन में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर ये जो बी सी है बटे में हम क्या लिखेंगे, बी डैश सी, ठीक है, बी सी बटे बी डैश सी। तो ध्यान से देखना, पहले मैंने जो है वस्तु, मतलब ये वाला त्रिभुज लिया, तो इस वाले त्रिभुज में पहले मैंने वस्तु वाले के बारे में लिखा, नीचे नीचे जो हर का भाग है यहां पर मैंने प्रतिबिंब वाले का लिया। ठीक उसी तरीके से मैंने वहां पर भी एक अनुपात लिया जिसमें मैंने जो है किसका लिया, पहले ये वाला पहले लिया, ये वाला पहले लिया, फिर हम मैंने क्या किया, प्रतिबिंब वाला लिया। समझ में आया सभी को? वर्षा, उज्जवल, राहु, कुशल, रतनलाल, सभी को लक्ष्मी, अभी, साक्षी, मुकेश, ब्रजेश, श्वेता, साक्षी, सभी बच्चे क्लियर है? वेरी गुड, बहुत अच्छी बात। अगर सब बच्चे क्लियर है तो हम आगे बढ़ते हैं। ठीक इसी प्रकार से दूसरे वाले में भी हम लोगों को यही चीज करना है। दूसरे वाले में भी हम क्या करेंगे, एम पी, ठीक है, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन और उसके बाद A dash B dash, M P बटे ए डैश बी डैश बराबर क्या करेंगे, क्षैतिज वाली लाइन को लेंगे तो इसमें क्या हो जाएगा, पी एफ बटे बी डैश एफ, ठीक है। तो हम लोगों को दो त्रिभुज का जो सेट मैंने आपको दिखाया है, दो सेट, ठीक है, तो उन दो सेट में हम लोगों ने ये समीकरण यहां पर निकाल लिया है, ठीक है, ये समीकरण हम लोगों ने यहाँ पे निकाल लिया है। अब ये निकाल लिए तो जल्दी से नोट कर लो और इसके आगे मैं आप लोगों को बताती हूं आगे क्या करना है आप लोगों को। नोट कर लो जल्दी से। यहां पर, यहां पर आप लोग देख सकते हो कि ये जो एमपी है, ठीक है, और ये जो ए बी है आपस में बराबर है। यस या नो जल्दी से बताएंगे, क्या ये दोनों आपस में बराबर है? यस, ऑफ कोर्स यस, दोनों बराबर है। तो यहां पर क्या हो जाएगा, हमारा जो ए बी है वो हमारे बराबर है किसके, एम पी के, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ये जो जगह है एम पी की, यहां पर हम इसको रिप्लेस करके क्या लिख देंगे, ए बी लिख देंगे, ठीक है। तो जब हम यहाँ पे ए बी लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ए बी बटे ए डैश बी डैश हो जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, पी एफ बटे हो जाएगा B dash F, P F बटे बी डैश एफ हो जाएगा। अब आप लोग अगर इन दो समीकरणों में देखोगे, जैसे कि मान लो ये पहला समीकरण, ये दूसरा समीकरण, तो इसका जो लेफ्ट वाला हिस्सा है और इसका जो लेफ्ट वाला हिस्सा है वो कॉमन है, ठीक है, दोनों का लेफ्ट वाला हिस्सा कॉमन है, तो दोनों के जो राइट वाले हिस्से हैं, दोनों के जो राइट वाले हिस्से हैं उनको हम क्या करेंगे, बराबर कर देंगे। क्या करेंगे बेटा, बराबर कर देंगे। विक्की, लक्ष्मी, अंकित, आ-, अंशिका, सभी बच्चे क्लियर हो? ब्रजेश, बिल्कुल, अंकित पाल, श्वेता कुमारी, सभी बच्चों के कमेंट्स पूछ रही हूं, समझ में आया? समझ में आया? महादेव, भोलेनाथ, ओहो गजब, क्या बात है, क्या बात है, वेरी गुड। अब कॉमन इक्वेट करो जल्दी से, इसको और इसको एक दूसरे के बराबर में लिखो, लिखो, लिखो जल्दी फटाफट से, जल्दी जल्दी फटाफट से लिखेंगे सभी बच्चे।
हाँ yes ma'am, okay ma'am, yes ma'am, वाह चंदन टेक्नोलॉजी, इतने सारे यस मैम, वेरी गुड, अच्छा है, आपके रिस्पॉन्स देख करके मेरे को संतुष्टि मिलती है कि मैंने जो बताया वो आपको समझ आया। तो यही खुशी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है हमारे लिए जब हम आपको इस तरह से पढ़ा रहे होते हैं। बिल्कुल जब आप इक्वेट करोगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा यहाँ पर बी सी बटे बी डैश सी और पी एफ बटे B dash F, B C बटे बी डैश सी और पी एफ बटे क्या है, पी एफ बटे बी डैश एफ, ठीक है, इक्वेट हो गया। अब जहां पे ध्यान से देखना, ये जो बी सी आप लोगों का यहां पर है, ठीक है, ये जो बी सी आप लोगों का है, अगर मैं इस पी बी में से, मतलब इस पूरी दूरी में से क्या करूंगी, इसको माइनस करूंगी, ठीक है, इसको माइनस, सॉरी, इस पूरी दूरी में से क्या करूंगी मैं, इस पूरी दूरी में से अगर ये वाली दूरी को मैं घटाऊंगी तो क्या मेरे को ये वाली दूरी मिलेगी? हाँ कि ना? समझ में आया कि नहीं क्या बोल रही हूं मैं? अगर मान लो कि मेरे को बीसी चाहिए, ठीक है, क्या चाहिए, अगर मेरे को बीसी चाहिए तो मैं क्या करूंगी, जो पूरी दूरी है पीबी, पूरी दूरी है उसमें से अगर मैं क्या घटाऊंगी, पीसी को अगर मैं घटाऊंगी तो क्या मेरे को मिलेगा, क्या मिलेगा मेरे को? उसी तरीके से ये जो बी डैश सी हम लोगों ने निकाला है, ठीक है, उसी तरीके से ये जो बी डैश सी हम लोगों ने निकाला है उसके लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, उसके लिए पीसी में से हम लोगों को घटाना पड़ेगा किसको, इस, इस बी डैश पी को, ठीक है, बिल्कुल घटाना पड़ेगा, हाँ कि ना? तो घटा दो, जल्दी से कर दो। ठीक इसी तरीके से इस पीएफ को बस रहन दो, इस पीएफ को बस रहन दो, क्योंकि ये जो पीएफ है वो क्या है, ये पीएफ जो है हमारे पास ये है फोकस दूरी, ये हम लोगों ने ऑलरेडी फोकस दूरी हम लोगों ने निकाल लिया है, ठीक है। और पीसी हमारे पास क्या है, पीसी हमारे पास क्या है, वक्रता त्रिज्या। तो हम लोगों को क्या करना है, इनके फॉर्म में इन सारी चीजों को बदलना है, तो इसीलिए हम लोग यहाँ पर ये सारी चीजें कर रहे हैं। तो बीसी को तो मैंने लिख दिया, बीसी को मैंने लिख दिया, तो बीसी को मैं क्या लिख सकती हूँ, बीसी जो निकलेगा वो कैसे निकलेगा हमारा, ये निकलेगा पीबी माइनस पीसी, ठीक है, पीबी माइनस पीसी, और इसके बाद वाला क्या है, बी डैश सी, इसको भी लिख लेते हैं। बी डैश सी कैसे निकल जाएगा, PC minus P B dash. Clear है, समझ में आ रहा है कि नहीं? बहुत ही आसान है। देखो हम लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं इसका कारण मैं आप लोगों को बता देती हूं, क्योंकि फोकस दूरी एफ हमको पता है, वक्रता केंद्र से जो है ध्रुव की दूरी वक्रता त्रिज्या हमको पता है, ठीक है, और हमको क्या पता है, हमको ये प्रतिबिंब से इस ध्रुव की दूरी हमको पता है, ठीक है, और वस्तु से इस ध्रुव की दूरी हम लोगों को पता है, ठीक है, क्योंकि इस u और v के बारे में भी मैं आप लोगों को यहाँ पर बता देती हूँ कि यहाँ पर ये जो u आप लोगों को दिया हुआ है, ये जो है आप लोगों का, ये P बिंदु से ध्रुव से प्रतिबिंब, सॉरी ध्रुव से वस्तु की दूरी आपको u दिया हुआ है। और यहाँ पर जब प्रतिबिंब की हम बात कर रहे हैं, जैसे ब्लू कलर का लाइन मैं यहाँ पर बना रही हूं, ये जो ध्रुव से प्रतिबिंब की जो दूरी है इसको हम किससे प्रदर्शित करते हैं, v से प्रदर्शित करते हैं। तो हम लोगों को यहाँ पर तीन चीजें चाहिए होगी, एक फोकस दूरी, एक ध्रुव से प्रतिबिंब की दूरी v और एक ध्रुव से वस्तु की दूरी u। तो ये तीन चीज से ही हम लोगों को दर्पण सूत्र मिलना है। तो ये जितना तामझाम हम यहाँ पर कर रहे हैं गाइस, ये जितना तामझाम हम यहाँ पर कर रहे हैं, तो बिल्कुल इन्हीं के रूप में लाने के लिए हम ये सारा तामझाम कर रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर, यहां पर देखो आगे क्या कर सकते हैं, ये जो बी डैश एफ है, ठीक है, ये जो बी डैश एफ है इसको मैं क्या लिख सकती हूं, P F। B dash F कैसे निकलेगा, बिल्कुल P B dash minus, P B dash minus, B dash F को मैं लिख लेती हूं, बी डैश एफ को P, P B, P B dash minus क्या हो जाएगा, पी एफ हो जाएगा, क्या हो जाएगा, पी एफ, ठीक है। तो बिल्कुल हम लोगों को पी एफ के जगह में सब जगह फोकस दूरी रखना होगा और ये तीनों वैल्यूज को हम लोगों को क्या करना होगा, ये तीनों वैल्यूज को हमारे को ये समीकरण में यहां पर रखना है। लिखो जल्दी से, लिखो फटाफट, लिखो लिखो फटाफट से अपने कॉपी में लिखो, नोट करो, करो भाई नोट। मैम बायोलॉजी का क्लास कितने बजे होता है? तो बायोलॉजी की क्लास तो छह बजे होती है। नेहा गुड इवनिंग बेटा, बहुत लेट आई। शिवम गंगवार हेलो बेटा, क्या बात है गंगवार जी, पढ़ाई लिखाई कैसी चल रही है? ठीक ठाक? मजे लेने आए हो कि क्लास करने आए हो? तो ध्यान दो भाई। मैम अंकित पाल समझ आ रहा है? शिवानी मौर्य, साक्षी वेरी गुड, समझ आ रहा है? हाँ वेरी गुड, बहुत अच्छी बात, सबके यस देख करके बहुत ही अच्छा लग रहा है। बिल्कुल बेटा, लाइव क्लासेस आपकी मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे को चलती है रात आठ बजे। मैं आप लोगों के लिए हाजिर रहती हूँ यहाँ पर। बिल्कुल रुद्र प्रताप गुड इवनिंग बेटा, बताओ क्या बात है, क्या समस्या? देखो भाई, आप लोग को जो भी पढ़ाई के रिलेटेड प्रॉब्लम है आप लोग बिंदास होकर के कमेंट में पूछ सकते हो, ठीक है। अगर मान लो कि कभी ऐसा हो जाता है कि आपके कमेंट्स आगे बढ़ जाते हैं तो बिल्कुल आप वापस कमेंट करो। आपकी जो भी पढ़ाई से रिलेटेड समस्या है वो मेरी समस्या है।
आपकी हर पढ़ाई से रिलेटेड समस्या का समाधान मैं बिल्कुल आप लोगों को दूंगी और बिल्कुल इसीलिए हम लोग आपके लिए पढ़ना आसान बनाते हैं। इसीलिए तो Doubtnut कहता है कि अगर Doubtnut है तो पढ़ना हुआ आसान, और आप लोगों के लिए हर टॉपिक को आसान बनाना ही हमारा काम है यहाँ पे, ठीक है। अब सारी वैल्यूज जैसे ही रख दोगे तो सारी वैल्यूज रखने के बाद आप लोगों का क्या हो जाएगा, यहाँ पे सारी वैल्यूज यहाँ पर रख लेने के बाद मैं जैसे कि यहाँ पर ही लिख देती हूँ, क्योंकि अगर हम नेक्स्ट स्लाइड में लिखेंगे तो कंफ्यूजन हो जाएगा। तो बीसी की जगह अगर मैं यहाँ पे लिख दूंगी क्या, PB माइनस पीसी, ठीक है, बटे में मैं क्या लिख दूंगी यहाँ पर PC minus PB dash, ठीक है, पीबी डैश, और इसके बाद मैं लिख दूंगी क्या, पीएफ बटे क्या लिखूंगी, PB dash minus PF, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे को पीएफ के जगह में फोकस दूरी लिखना है, ठीक है, पीएफ के जगह में फोकस दूरी लिखना है। और क्या पता है मेरे को, यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं, पीबी बराबर हमको पता है, पीबी बराबर जो है ध्रुव से प्रतिबिंब, ध्रुव से वस्तु की दूरी यू, और प्रतिबिंब की दूरी क्या है, प्रतिबिंब की दूरी है पीबी डैश, प्रतिबिंब की दूरी हम लोगों को क्या लिखनी है, वी लिखनी है। तो इन सब की जगह हम लोग क्या करेंगे, इन सब की जगह में हम लोग सारी वैल्यूज रखेंगे, पर जब हम वैल्यूज रखेंगे तो हमको चिन्ह परिपाटी का ध्यान रखना होगा, चिन्ह परिपाटी का ध्यान रखना होगा। अगर बाएं साइड है तो माइनस, अगर दाएं साइड है तो प्लस, और यहां पर सारी चीजें बाएं साइड है तो सारी चीजें यहां पर माइनस में आएंगी, ठीक है बेटा, सारी चीजें माइनस में आएंगी, सभी को क्लियर है। और इसी के साथ मैं यहां पर वैल्यूज अगर रख दूं यहां पर तो क्या हो जाएगा, पीबी रख लोगे, वैल्यूज रख लोगे बिल्कुल। मैम क्लास किस टाइम तक चलेगी, तो बेटा नौ नौ बजे तक के चलेगी, बिल्कुल आपको ध्यान रखना है और बने रहना है क्लास में। आ, मैम आप मुझे बिल्कुल बेटा रुद्र प्रताप आप क्या कहना चाहते हो आप पूछो तो सही, मैं आपके कमेंट्स देख रही हूँ बार बार। मैम पीडीएफ कहाँ मिलेगा, तो बिल्कुल पीडीएफ मिलता है टेलीग्राम चैनल पर, आप मेरे को कांटेक्ट कर सकते हो। क्लास के लास्ट में मैं आपको अपना कांटेक्ट डिटेल शेयर कर दूंगी, जहां पर आप जुड़ जाओ हमारे साथ टेलीग्राम में, WhatsApp में मेरे को कनेक्ट कर लो, वहां पर मैं टेलीग्राम की लिंक आपको शेयर कर दूंगी और कंटिन्यू रेगुलर आप लोगों को जो है नेक्स्ट डे मैं लिंक भेजती रहती हूँ, ठीक है। बिल्कुल आकांक्षा बेटा ध्यान रखना है, कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारा ध्यान पढ़ाई में नहीं लगता है, तो हमको क्या करना है, याद करना है कि हम क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि हर किसी की चीज के पीछे कारण होता है, ठीक है। अगर आप उस क्यों को याद रखोगे, आपका गोल क्लियर होगा, लक्ष्य क्लियर क्लियर होगा, तो बिल्कुल वो चीज आपको धक्का लगाएगा, बिल्कुल पुश लगाएगा। जड़त्व का जो नियम आप लोगों ने कक्षा ग्यारहवीं में पढ़ा रहा होगा, तो उसी वजह से हमारा दिमाग कभी कभी जो है बिल्कुल जो है काम करना बंद कर देता है, मजा नहीं आता। बट उसके लिए आप लोगों को जस्ट रिफ्रेश करो माइंड को, थोड़ी देर के लिए आप इधर उधर जाओ, घूमने जाओ, कुछ भी करो, फिर उसके बाद आप वापस से जो है पढ़ाई पे लग जाओ, ठीक है। और बिल्कुल thank you बेटा, प्रीति रानी बोल रही है कि मैम आप बहुत ही अच्छा पढ़ाती हो, हमको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है, तो थैंक यू सो मच बेटा। बिल्कुल मेरी कोशिश यही रहती है कि आप लोगों के लिए फिजिक्स को इतना आसान बनाऊं, इतना आसान बनाऊं कि कभी आप भूल के दिखा दो। चैलेंज करती हूं मैं, आप लोग भूल के नहीं दिखा सकते। ये वाला जो डेरिवेशन है आंख मूंद के कर लोगे आप, ये डेरिवेशन आप बिल्कुल आंख मूंद के कर लोगे, ठीक है, तो हो ही जाएगा, डोंट वरी, बिल्कुल एकदम आसानी से। बस एक बार जा करके एक न्यूज़पेपर रीडिंग की तरह अपनी पुस्तक पे झांक लेना। गाइस झांक लेना थोड़ा पुस्तक को, क्या बोल रही हूँ, पुस्तक की तरफ थोड़ा निहार लेना। जस्ट वैल्यूज पुट करनी है आप लोगों को, सारी चीजों को माइनस में रखना है। यहाँ पर पीबी के जगह में माइनस यू रखना है, पीसी के जगह में आप लोगों को क्या रखना है, पीसी के जगह में बिल्कुल आप लोगों को यहाँ पर जो है माइनस आर रखना है और बटे में क्या आ जाएगा, बिल्कुल यहाँ पर जो है फिर से पीसी के जगह में माइनस आर और पीबी डैश की जगह में क्या रखना है आपको, माइनस we रखना है। और यहाँ पर पीएफ की जगह में आप फोकस दूरी का वैल्यू रखेंगे और पीबी डैश की जगह में क्या रखेंगे, माइनस we और माइनस माइनस यहाँ पर पीएफ की जगह में माइनस एफ रखेंगे। ये सारी वैल्यूज आप लोगों ने रख दी है, सारा चीज सॉल्व कर लो। आर बराबर टू पी एफ आप लोगों को रख देना है, आर की जगह आप लोगों को क्या करना है, फोकस दूरी से रिप्लेस कर देना है, तो आर के जगह में आप लोग पुट कर दोगे। इक्वेशन को सॉल्व करो जल्दी से, जब भी आप इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो आपको दर्पण सूत्र मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, दर्पण सूत्र मिल जाएगा। आ, शिवानी मौर्य कह रही है मैं मन से बोली कि आज से पढ़ ले चल नहीं पढ़ूंगा और फिर कल पढ़ी तो अच्छा आज पढ़ लो करनी पढ़ा मैं। आ, तो बिल्कुल आप एक कविता बोलने की कोशिश की हो, बहुत ही आ, मतलब अच्छा है। सही बात है कि हम मन से बोलते हैं कि हम आज पढ़ ले तो मन बोलता है कि कल पढ़ लेना, फिर तुम मन को बोलती हो कि नहीं आज ही पढ़ना है, और अगर आज ही पढ़ोगे तो ही तुम पढ़ सकते हो, कल कभी नहीं आता है। तो बिल्कुल बहुत अच्छी बात है। एंड राघवेंद्र बोल रहा है कि बहुत अच्छा पढ़ाती हो ma'am, thank you so much बेटा। आप लोग जब इस तरीके से तारीफ करते हो ना, दिल गार्डन गार्डन हो जाता है, एकदम गदगद हो जाए कि बिल्कुल अगर मेरे बच्चों को मेरी वजह से अगर फिजिक्स आसान लग रही है बिल्कुल तो बहुत ही अच्छा होगा। ठीक है, बिल्कुल हाँ। और इसके आगे, इसके आगे क्या करना है, इसके आगे जब आप लोग इस चीज को सॉल्व करोगे तो बिल्कुल सॉल्व करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर दर्पण सूत्र मिल जाएगा। ये दर्पण सूत्र जब आप लोगों को मिलेगा तो कैसे सॉल्व करोगे, सबसे पहले तो आप लोगों को इन चिन्हों को हल करना है। क्या करना है, इन सारे चिन्हों को हल करना है और इस आर की जगह आप लोगों को रिप्लेस करना है। तो ये चीज मैं आप लोगों के लिए छोड़ रही हूँ, ये चीज आप लोगों को करना है बिल्कुल, है ना। और यहाँ पर जब आप इस चीज को करोगे तो आपको फाइनली जो है दर्पण सूत्र यहाँ पर मिलेगा। ये दर्पण सूत्र आप लोगों को क्या मिलेगा, एक बटे एफ बराबर एक बटे you plus एक बटे वी. ये आप लोगों को फाइनल डेरिवेशन मिलेगा। तो कुछ भी नहीं है आगे, सिंपली आप लोगों को क्या करना है, सारे चिन्ह को हल करना है। चिन्ह को हल करने के बाद आपको क्या करना है, तिर्यक गुणा करना है, ठीक है, तिर्यक गुणा करना है। और ये चीज आप करके मेरे को टेलीग्राम में जो है बिल्कुल आप आगे का करके मेरे को भेजोगे, सबके नोट्स मैं चेक करूंगी बेटा, सबके नोट्स मैं चेक करूंगी, ठीक है, ओके, चेक करके भेजेंगे सभी बच्चे। साक्षी, शिवानी, देखो अब तो आप बड़े हो गए हो, बिल्कुल ट्वेल्थ में भी बड़े हो गए हो। शुरू में मैंने आपको हर चीज पूरा करके दिखाया, ठीक है, और ये तो बहुत ही आसान है, इसके आगे का आपको सबको करना होगा। करना होगा कि नहीं, बिल्कुल सबसे पहले बात बताओ मेरे को कमेंट करके, करोगे कि नहीं, यस या नो? बहुत ही आसान है, कर लोगे, आगे बढ़े, चलो।
एंड गाइस आप लोगों को इस दर्पण सूत्र के रिलेटेड क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करने हैं, ठीक है। क्या करने हैं आप लोगों को? क्वेश्चन बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करने हैं, ठीक है। वेरी गुड, वेरी गुड। हाँ बिल्कुल, मैं अपने बच्चों से मेहनत भी करवाती हूँ, क्योंकि आपको जब तक आप खुद से मेहनत नहीं करोगे आगे बढ़ना बहुत ही मुश्किल होगा। हम आपको रास्ता दिखाते हैं पर चलना खुद को है, चल रहे हो कि नहीं इस बात का बिल्कुल मैं आप लोगों का ऑब्जर्वेशन लेते रहूंगी, आप लोगों से पूरी चीज जानकारी लेते रहूंगी कि आप लोग पढ़ रहे हो कि नहीं, आगे बढ़ रहे हो कि नहीं। तो बिल्कुल इस चीज पे आप लोगों को एकदम अच्छे से बने रहना है। और बिल्कुल आप लोगों की जो भी समस्या है पढ़ाई के रिलेटेड आप कमेंट में लिख करके भेजो। एंड बहुत देर से कोई एक बच्चा कमेंट कर रहा था कि मैम आप मेरा कमेंट इग्नोर कर रही हो, बेटा आपकी प्रॉब्लम क्या है आप प्लीज, अ, मुझे बताओ। और अंशिका बेटा बिल्कुल आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं शेयर कर दूंगी, लास्ट में कॉन्टैक्ट डिटेल मिल जाएगी आपको मेरी, लास्ट में आपको मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल मिल जाएगी, तो वहां पे मैं आपको शेयर कर दूंगी, ठीक है गाइस। तो ये होमवर्क है आपका, करके आपको भेजना है मेरे को, इसके रिलेटेड न्यूमेरिकल्स भी हमको सॉल्व करना है बिल्कुल। तो अभी फिलहाल हम आवर्धन की बात कर लेते हैं। जब हम आवर्धन की यहाँ पर बात कर रहे हैं तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर आवर्धन का मतलब समझ लेते हैं, ठीक है। तो आवर्धन का मतलब क्या होता है? आवर्धन का मतलब होता है विस्तार। क्या होता है आवर्धन का मतलब? विस्तार। जैसे कि हमारे पास जो प्रकाश की किरण है, ठीक है, प्रकाश की किरण है वो हमारे पास कब आई, कब आई हमारे पास प्रकाश की किरण? जब हमारे पास वस्तु यहाँ पर था दर्पण के सामने, तो वहां से हम लोगों को प्रकाश की किरण निकल के आ रही है। इस डायग्राम में हम देखते हैं वस्तु हमारे पास है तो हमारे पास प्रकाश की किरण दर्पण पर आ रही है और परावर्तन के पश्चात यहाँ पे क्या मिल रहा है हम लोगों को? वस्तु का प्रतिबिंब मिल रहा है। तो आ, यहाँ पर दर्पण से इसका कैसा विस्तार हुआ, बड़ा प्रतिबिंब बना, छोटा प्रतिबिंब बना, कैसा बना, क्या बना, तो बिल्कुल इस चीज को डिस्क्राइब करता है आवर्धन, ठीक है। तो अब जब इसको डिस्क्राइब करना है तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं कि यहां पर, यहां पर ये जो प्रतिबिंब की लंबाई है, ये जो प्रतिबिंब यहां पर ये जो प्रतिबिंब की लंबाई है ए वन बी वन और ये जो वस्तु की लंबाई है, इनका अनुपात क्या कहलाता है? आवर्धन कहलाता है। तो इसको हम लिख सकते हैं आवर्धन को सबसे पहली बात हम प्रदर्शित करते हैं एम से, और यहां पर एम का मतलब ये होता है कि जो प्रतिबिंब की लंबाई है, प्रतिबिंब की ऊंचाई या लंबाई बोल सकते हो, ऊंचाई कह लेते हैं यहां पर, प्रतिबिंब की ऊंचाई बटे वस्तु की ऊंचाई, ठीक है। तो जो प्रतिबिंब की ऊंचाई होती है, प्रतिबिंब की जो ऊंचाई होती है उसको हम प्रदर्शित करते हैं एच डैश से, वस्तु की ऊंचाई प्रदर्शित करते हैं एच से, और ये बिल्कुल इसके जगह में हम लोग क्या लिख सकते हैं, प्रतिबिंब की ध्रुव से दूरी बटे वस्तु से ध्रुव की दूरी। तो बिल्कुल इसको हम v बटे यू भी लिख सकते हैं, पर जब हम इसको v बटे यू लिखेंगे तो यहाँ पर हम लोगों को क्या लेना होगा, माइनस का चिन्ह लेना होगा। क्या लेना होगा हम लोगों को यहाँ पर, माइनस का चिन्ह लेना होगा। इसी चीज को हम लोगों को डेरिवेशन से प्रूफ करना है। तो डेरिवेशन से प्रूफ करने के लिए यहाँ पर भी हम वही करेंगे। ये जो यहाँ पर हमारे पास त्रिभुज है और ये जो यहाँ पर हमारे पास क्या बन रहा है, जो त्रिभुज बन रहा है, बिल्कुल इन्हीं की सहायता से हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, इस प्रूफ को करेंगे। ठीक है, तो इस प्रूफ को करने के लिए जैसे इसके पहले आप लोगों ने दर्पण सूत्र का जो डेरिवेशन किया था वहां पर आप लोगों ने लिखा था ना, इस प्रतिबिंब की ऊंचाई बटे इस वस्तु की ऊंचाई। तो लिख डालो जल्दी से, लिख डालो इसका डेरिवेशन अगर हम लोगों को करना है तो यहाँ पे हम लोगों को लिखना है प्रतिबिंब की ऊंचाई क्या है, ए वन बी वन बटे वस्तु की ऊंचाई क्या है, ए बी। ठीक है, वस्तु की ऊंचाई है ए बी। तो ये कौन से त्रिभुज में हो गया, पहले तो त्रिभुज लिख लेते हैं हम लोग। क्या कर रहे हैं, त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज ए वन बी वन और सी में। ठीक है, ए वन बी वन और सी, ये दो त्रिभुज ले रहे हैं सेम एज it is जैसे हम लोगों ने इसके पहले किया था। ठीक है, जैसे हम लोगों ने इसके पहले किया था वैसे ही आप लोगों को करना है। ठीक है, इसके बाद, इसके बाद या फिर आप ये भी कर सकते हो कि यहाँ पर ये जो त्रिभुज बन रहा है, ठीक है, और यहाँ पर ये जो त्रिभुज बन रहा है इसको भी ले सकते हो। ठीक है, तो एक काम करते हैं, हम वो सेकंड वाला त्रिभुज ले लेते हैं, क्योंकि अगर हम ये त्रिभुज लेंगे तो डेरिवेशन थोड़ा सा लंबा हो जाएगा। डेरिवेशन थोड़ा लंबा हो जाएगा, कैसे लंबा हो जाएगा, तो जैसे हम लोगों ने पिछली बार क्या किया था, लेफ्ट हैंड साइड जैसे एक जैसा मिला था, फिर राइट हैंड साइड को हम लोगों ने इक्वेट किया था, ठीक वैसे ही लंबा हो जाएगा। तो डायरेक्टली हम जो है थोड़ा छोटा कर लेते हैं डेरिवेशन को, यहाँ पे हम लिख लेते हैं क्या, पी बी वन और ए वन। ठीक है, अब इसके लिए अगर हम लोगों को लिखना है तो क्या करेंगे, ए वन बटे बी वन तो हम लोगों ने लिख लिया, और बटे में क्या लिखेंगे यहाँ पे, P B one, P B one बटे बी सी। ठीक है, पी बी वन बटे बी सी। अब यहाँ पर, यहाँ पर जैसे कि इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा था, इसको हम लोग क्या प्रदर्शित कर रहे हैं, एच से प्रदर्शित कर रहे हैं, और ए वन बी वन को हम एच डैश से प्रदर्शित कर रहे हैं। ठीक है, और ये वाली जो दूरी है, वस्तु की दूरी ध्रुव से, और ये वाली जो दूरी है ये, ये क्या हो गई, यू हो गई। ठीक है, ये क्या हो गई, यू हो गई। ठीक, तो you, sorry we हो गई, वी हो गई, ये प्रतिबिंब की दूरी है तो यू कैसे हो सकती है भाई, वी होगी ना, है कि नहीं। चलो हाँ, तो इसके आगे हम लोग जैसे ए वन और बी वन का अगर मान रखेंगे तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास, एच डैश बटे एच आएगा, एच डैश बटे एच। और पी बी वन की अगर हम बात करें तो ये क्या हो जाएगा, प्रतिबिंब की दूरी ये हो जाएगा माइनस we, इसको लिख लेते हैं। और यहां पर बी सी, बी सी को कैसे लिखेंगे हम, पूजा, हमें नहीं पता, कोई बात नहीं, ठीक है, ऐसे ही अच्छी लगती हूँ, थैंक यू। रोशनी लिख रही हो? काजल देवी आप लिख रही हो कि नहीं, जल्दी से बताओ। राम मुरारी, राम मुरारी, अलका, गाइस, ठीक है। तो देखो अब यहाँ पर एक चीज और, ए, ये चीज यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देना, ठीक है, यहाँ पर ये थोड़ा ध्यान देना कि जब आप लोग जैसे कि यहाँ पर त्रिभुज ले रहे हो, ठीक है, यहाँ पर जो त्रिभुज ले रहे हो, ठीक है, तो हम लोगों को जैसे कि मैं आप लोगों को थोड़ा सा ऐसे तरीके से अगर बताऊंगी ना तो आप लोगों को थोड़ा क्लियर नहीं होगा, ठीक है। तो एक काम करते हैं, इसको हम थोड़ा सा जो है ना और अच्छा बेटर कर लेते हैं, ठीक है। जैसे कि अगर हम लोगों को आवर्धन जानना है, ठीक है, आवर्धन जानना है, एम से प्रदर्शित करते हैं, ये तो हम लोगों को पता है। प्रतिबिंब की ऊंचाई और वस्तु की ऊंचाई ये चाहिए हम लोगों को पता है, ठीक है। तो एक काम करते हैं, जैसे कि त्रिभुज में हम लोगों को जो चाहिए, क्या चाहिए हम लोगों को यहाँ पर, जैसे कि ये ये वाला हिस्सा चाहिए और ये वाला हिस्सा, ये हमारे पास u है और ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास v है। तो मान लो कि एग्जाम में आपको क्लियर नहीं हुआ कि यहाँ पर हम लोगों को कौन सा त्रिभुज लेना है, क्योंकि यहाँ पर सबसे बड़ा कंफ्यूजन ये है कि त्रिभुज कौन सा होगा। क्या कंफ्यूजन है कि त्रिभुज कौन सा होगा, कैसे कैसे पता चलेगा कि हम कौन सा त्रिभुज लेंगे। एग्री करते हो कि नहीं? क्या सबके दिमाग में यही सवाल चल रहा है? बिल्कुल हाँ, मैं भी यही सोच रही थी कि बच्चों के दिमाग में अगर मैं इस तरीके से बता रही हूं तो बिल्कुल क्या सवाल आ रहा होगा, ठीक है, बिल्कुल क्या सवाल आ रहा होगा। मैम ए डैश और बी डैश मान सकते हैं? अल्पना बेटा किस चीज को पूछ रही हूँ, ए डैश या बी डैश? हम प्रतिबिंब की ऊंचाई मानते हैं। क्या मानते हैं? बिल्कुल ए डैश, हाँ बिल्कुल मान सकते हैं। ए वन बी वन के जगह में हम ए डैश बी डैश भी मान सकते हैं। बस, बस हम लोगों को सिंपली क्या करना है, वस्तु और प्रतिबिंब में डिफरेंशिएट क्रिएट करना है, कुछ अंतर दिखाना है कैसे अलग है, ठीक है। तो बस उतना ही दिखाना है और कुछ नहीं करना है हम लोगों को, ठीक है, उतना ही दिखाना है। तो यहाँ पर जैसे कि अब ये हो गया, तो यहाँ पे हम लोग जो है ना त्रिभुज के लिए हम लोग क्या करेंगे कि वो मतलब कि यहाँ पे जैसे ये जो त्रिभुज है तो यहाँ पर ये वाली जो दूरी है इससे मतलब है हमको और ये वाली दूरी से मतलब है, ठीक है। तो सबसे पहले ये जो प्रतिबिंब बन रहा है तो हो सकता है कि कोई भी दर्पण का किसी भी पोजीशन का केस हो, जैसे फिलहाल हम लोगों ने भले ही यहाँ पर वक्रता केंद्र से पहले हम लोगों ने वस्तु को रख करके लिया है, पर हम लोगों ने उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण के बहुत सारे किरण आरेख देखे, ठीक है। तो उसमें से मतलब हो सकता है कि किसी बुक में आप लोगों को कुछ और डेरिवेशन दिया हो और किसी बुक में आप लोगों को कुछ और डेरिवेशन, मतलब कुछ और डेरिवेशन दिया हो, क्योंकि हो सकता है कि इमेज अलग अलग हो। तो बिल्कुल आपको ना सोचना यह है कि हमको चाहिए क्या, ठीक है। तो हम लोगों को आवर्धन चाहिए, मतलब कि वस्तु का विस्तार जो है प्रतिबिंब के रूप में कितना बड़ा हो रहा है, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग देखेंगे कि किस त्रिभुज से यहाँ पर किरण आपतित हो रही है और किस त्रिभुज पर जा रही है, ठीक है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देखोगे तो रेड कलर से जब मैं यहाँ पर बना रही हूँ, ठीक है, ये मैंने बनाया, ठीक है, ये मैंने बनाया। तो यहाँ पर किरण आपतित हो रही है ध्रुव पर, और बिल्कुल अगर मैं ब्लू कलर से अब बनाऊं तो यहाँ पर जो है ये वाला त्रिभुज, ये वाला त्रिभुज, ये दो त्रिभुज, ठीक है। तो त्रिभुज की वजह से हो सकता है कि आप लोगों को यहाँ पर कंफ्यूजन हो, ठीक है, बट ये कंफ्यूजन आप लोगों को होने नहीं देना है। और यहाँ पर क्या करोगे, यहाँ पर ए पी बी, ठीक है, ए पी बी ये वाला त्रिभुज हो गया, त्रिभुज ए पी बी, ठीक है, और दूसरा वाला त्रिभुज क्या हो गया, ए वन बी वन और पी, ठीक है। तो गाइज यहां पर आप लोगों को त्रिभुज के लिए कंफ्यूजन होगा ही होगा, जैसे कि अभी मैं आप लोगों को इसके पहले जो त्रिभुज लेकर के बता रही थी तो वहां से चीजें कॉम्प्लेक्स हो जा रही थी, तो ये चीजें आपके साथ ना हो तो बिल्कुल इस चीज के लिए आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है, इस चीज के लिए आप ध्यान रखोगे। तो यहाँ पर ये दो त्रिभुज ज्यादा बेहतर है क्योंकि हम लोगों को यू और वी पता है और प्रतिबिंब की ऊंचाई और वस्तु की ऊंचाई पता है, और बस करना यही है A one A one B one बटे ए बी बराबर ये क्या हो जाएगा, पी बी बटे क्या हो जाएगा, पी बी वन हो जाएगा, पी बी बटे पी वन हो जाएगा। और यहां से ये जो है ये प्रतिबिंब बिल्कुल नीचे की तरफ है और बिल्कुल बाएं साइड है, ठीक है, किधर है, बाएं साइड है, नीचे की तरफ है। तो यहां से आप लोग इसको क्या कर सकते हो, इसको क्या लिख सकते हो आप, इसको क्या लिख सकते हो आप, माइनस आई, और ये हो गया ऑब्जेक्ट, और यहां पे क्या हो जाएगा ये पी बी बटे P B one, P B क्या होगा, ये होगा यू, और यहां पे क्या हो जाएगा ये माइनस यू और माइनस we, यही होगा क्या, पी बी, नहीं यहां पे जरा उल्टा लिखा गया है, इसको प्लीज करेक्ट कर लेना, ये होगा पी बी वन और पी बी। गाइस मैं एक बार फिर से शुरू से एक्सप्लेन कर रही हूँ, ठीक है, कमेंट्स देख रही हूँ अंकित पाल, एक बार शुरू से एक्सप्लेन कर रही हूँ, कहीं पर भी कंफ्यूजन नहीं होने देना है, ठीक है। आ, यहां पर ध्यान से देखो, हम लोग जो त्रिभुज यहाँ पर ले रहे हैं, ठीक है, बार बार इसमें हमारे पास यहाँ पर क्या हुआ, ये क्लियरिटी नहीं हुई कि हम कौन सा त्रिभुज ले सकते हैं। मैंने आप लोगों को दो तीन बार अलग अलग त्रिभुज लेकर के बताया, पर हर बार यहाँ पर क्या हो रहा था, रॉन्ग हो रहा था। क्यों रॉन्ग हो रहा था, क्योंकि जैसे कि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो या तो हम इस त्रिभुज का सेट ले सकते हैं, ठीक है, और इसके पहले मैंने एक बार ये त्रिभुज लेकर के आप लोगों को बताया, बट ये रॉन्ग होगा। क्यों रॉन्ग होगा, इसलिए रॉन्ग होगा क्योंकि यहां पर जो है आप लोग देख सकते हो कि ये किसी तरीके से ये त्रिभुज और ये त्रिभुज आपस में कनेक्टेड नहीं है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, ये त्रिभुज भी नहीं लेंगे, ठीक है। इसके बाद हम लोगों ने क्या किया, ये वाला त्रिभुज लिया और हमने ये वाला त्रिभुज लिया। तो मैं कारण आप लोगों को बता देती हूँ कि ये सेट ऑफ त्रिभुज लेने का कारण क्या है हम लोगों को, कि ये आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर ये एक दूसरे से रिलेट कर रहा है, एक दूसरे से कैसे रिलेट कर रहा है, क्योंकि दोनों ही त्रिभुज यहाँ पर ध्रुव से बन रहे हैं, ठीक है। तो या तो पहला वाला सेट सही था या तो ये थर्ड वाला सेट सही है, पर सेकंड वाला सेट जो है वो रॉन्ग हो जाएगा। तो जब हम लोगों ने यहाँ पर थर्ड वाला सेट लिया तो थर्ड वाला सेट लेने पर हम लोगों को ये वाला इक्वेशन मिला, ठीक है। तो इस इक्वेशन में हम लोगों ने क्या किया, जो प्रतिबिंब की ऊंचाई है उसको पहले लिखा, बटे हमने क्या किया, वस्तु की ऊंचाई लिखा। तो उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसके बाद हम लोग ये पीबी को पहले नहीं लिख सकते हैं, नहीं तो गलत हो जाएगा। तो इसके लिए हम लोगों को पहले, जैसे कि हम लोगों ने पहले वाले में हम लोगों ने प्रतिबिंब को पहले ऊपर लिया फिर वस्तु को नीचे लिया, उसी तरीके से यहाँ पर भी हम लोगों को प्रतिबिंब वाले को ऊपर लेना पड़ेगा, फिर हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर वस्तु की दूरी को ध्रुव से कितनी दूरी है उसको हम लोगों को यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, लेना पड़ेगा, ठीक है। अब ये तो एटलीस्ट क्लियर हो ही गया होगा। अब इसके आगे जैसे कि फिलहाल मान लो कि आपको पता नहीं है, इतना पता है कि ये I for क्या है, image, I for image, I for Ila Kranti ma'am और I for image है यहाँ पर, है ना। और ये जो इमेज बन रहा है तो फिलहाल के लिए इसको आप आई लिख लो, ठीक है। और यहाँ पर ये क्या है, ऑब्जेक्ट मतलब कि वस्तु, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ, बेटर रहेगा, प्रतिबिंब लिख देती हूँ, ज्यादा आप लोगों को समझ में आएगा। प्रतिबिंब और बटे में क्या लिख देती हूँ, वस्तु, ठीक है। और जब पी बी वन की बात करें, पी बी वन की बात करें तो ये क्या है, ध्रुव से प्रतिबिंब की दूरी। ध्रुव से प्रतिबिंब की दूरी क्या होती है, v होती है। और ध्रुव से वस्तु की दूरी क्या होती है, u होती है। पर क्योंकि चिन्ह परिपाटी हम लोगों ने पढ़ लिया है तो चिन्ह परिपाटी के अनुसार यहाँ पर क्या आएगा, माइनस चिन्ह आएगा। क्या आएगा, माइनस चिन्ह आएगा, ठीक है। अब इसके बाद, इसके बाद हम लोग ये देखेंगे कि प्रतिबिंब और वस्तु में हमारा माइनस चिन्ह कहाँ पर आएगा, ठीक है। तो देखो वस्तु में तो हमारा माइनस चिन्ह होगा नहीं, पर जो प्रतिबिंब है यहाँ पर हमारा माइनस चिन्ह होगा, क्योंकि वस्तु के लिए हम लोग चिन्ह परिपाटी को कंसिडर नहीं कर रहे हैं, बट इसके अलावा जितनी भी यहाँ पर राशियां हैं, ठीक है, उन सब के लिए हम लोग यहाँ पर माइनस चिन्ह कंसिडर करेंगे। तो यहाँ पर भी क्या होगा, बिल्कुल माइनस का चिन्ह होगा। तो यहाँ पर इसको जो है मैं मॉडिफाई करके लिख रही हूं, ये जो प्रतिबिंब है इसको मैंने आई लिख दिया, I for image या प्रतिबिंब, और ये बिल्कुल इस तरीके से मैंने लिख दिया, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ये जो दो माइनस है ये क्या हो जाएंगे, कैंसल आउट हो जाएंगे। ये दो माइनस है वो क्या हो जाएंगे, कैंसल आउट हो जाएंगे। और यहां पर हम लोग क्या लिख सकते हैं, आई बटे ओ बराबर माइनस we बटे you, minus we बटे यू, ठीक है। तो ये हम लोगों को आवर्धन के लिए मिल गया कि जो प्रतिबिंब बन रहा है वो ध्रुव से कितनी दूरी पर बन रहा है, ध्रुव से कितनी दूरी पर बन रहा है और वस्तु की दूरी कितनी थी, तो बड़ा बन रहा है या छोटा बन रहा है, ठीक है। तो बड़ा बन रहा है या छोटा बन रहा है, इसके लिए, इसके लिए जैसे ये जो आई और ओ है, ठीक है, आई और ओ है, ये क्या है, इमेज और की ऊंचाई, मतलब कि ये प्रतिबिंब की ऊंचाई है और ये क्या है, वस्तु की ऊंचाई, ठीक है, बिल्कुल। तो आई और ओ के जगह में आप क्या लिख सकते हो, एच डैश और एच डैश और एच भी लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो आप लोगों को मिला है फाइनली, ये आप लोगों का आवर्धन का फाइनली जो आप लोगों को चाहिए वो है, ठीक है। डेरिवेशन आप लोगों को फाइनली जो चाहिए, जिसको हम लोग क्या कर सकते हैं, एम से प्रदर्शित कर सकते हैं। तो इस हिसाब से यहाँ पर एम बराबर क्या हो जाएगा, प्रतिबिंब की ऊंचाई बटे वस्तु की ऊंचाई बराबर प्रतिबिंब की ध्रुव से दूरी और वस्तु की ध्रुव से दूरी, और ये माइनस चिन्ह, ठीक है। तो ये डेरिवेशन से ही माइनस चिन्ह आएगा। वैसे इसका डेरिवेशन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, तो जस्ट आप लोग एक बार रीड कर सकते हो या एक बार दो बार लिख करके प्रैक्टिस कर सकते हो। पर दर्पण सूत्र का जो डेरिवेशन है, दर्पण सूत्र का डेरिवेशन है, ये डेरिवेशन आप लोग एटलीस्ट तीन बार लिख करके जरूर प्रैक्टिस करना, तीन बार लिख करके जरूर प्रैक्टिस करना, क्योंकि दर्पण सूत्र का या आगे चल के जो लेंस पढ़ोगे, ठीक है, तो लेंस सूत्र का डेरिवेशन एग्जाम में पूछता है, ठीक है। बट यहां पर ये फॉर्मूला सिर्फ आप लोगों को याद रहना चाहिए, क्योंकि इसके रिलेटेड आप लोगों को क्या आएंगे, न्यूमेरिकल्स आएंगे, ठीक है, न्यूमेरिकल्स आएंगे। तो आगे जो आने वाला लेक्चर है तो वहां पर इसके रिलेटेड क्वेश्चंस मैं आप लोगों के लिए लेकर के आऊंगी। एंड क्वेश्चन के बाद क्वेश्चन के बाद मैं आप लोगों के लिए शुरू करूंगी हमारा अगला टॉपिक, जिसमें हम लोग किसके बारे में पढ़ेंगे, प्रकाश के अपवर्तन के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज की क्लास को हम यहीं पे खत्म करें, ठीक है। इतना ही था सारा डेरिवेशन, थोड़ा सा डिफिकल्ट है पर मैंने कोशिश किया कि मैं आप लोगों के लिए आसान बनाऊं। और जब हम लोगों ने आवर्धन का डेरिवेशन किया तो मैंने आप लोगों को तीन तरह से डेरिवेशन बताया, जिसमें पहले दो तरह रॉन्ग थे, थर्ड वाला टाइप हमारा सही था, क्योंकि वहां पर फुल गलती होने के चांसेस है, क्योंकि थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है वहां पर त्रिभुज कैसे कहां पर होगा, ठीक है।